Hello friends, Shanu here. दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगी थ्रिलर मिस्ट्री सस्पेंस से भरपूर कहानी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें सो that जैसे ही चैनल पर न्यू स्टोरी अपलोड हो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि मैं आपके लिए लाती हूँ एक ही बार में कंप्लीट स्टोरी, ताकि आप इंजॉय कर सके without interruption, seamless listening experience. चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी।
कीर्ति बेडरूम की खिड़की में खड़ी बाहर झांक रही थी और अपने राजनगर में आगमन के बारे में सोच रही थी। वो बेडरूम आदर्श नगर की एक दो मंजिली इमारत की पहली मंजिल पर स्थित था। इमारत की स्वामिनी रुक्मणी देवी नामक उसकी चाची थी और उस घर में उसने उसी रोज शाम को कदम रखा था। घर में उसकी चाची के अलावा उसकी कीर्ति की हम उम्र लड़की रश्मि थी और उसका रश्मि से थोड़ा बड़ा लड़का अनिल था। कीर्ति ने उस घर परिवार में जिंदगी में पहली बार कदम रखा था। मूल रूप से उसका वहां अपने पिता के साथ आगमन अपेक्षित था, लेकिन उसके पिता को अपने कारोबार के सिलसिले में एकाएक दुबई रवाना हो जाना पड़ा था और इसलिए वो अपने पिता की राय पर विशालगढ़ का होटल छोड़कर अपनी कार पर वहां अपनी चाची के पास आ गई थी। उसके पिता का कहना था कि उसकी चाची के घर में उसका बड़ा भव्य और भावभीना स्वागत होगा, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं हुआ था। स्वागत वहां उसका जरूर हुआ था, लेकिन भव्य नहीं, भावभीना नहीं। हर कोई उससे बड़ी औपचारिकता से पेश आया था, ऐसी औपचारिकता से कि उसे संकोच होने लगा था। डिनर पर विशेष रूप से ऐसा आडंबर किया गया था कि कीर्ति को महसूस हुए बिना नहीं रह सके कि वो लोग उस पर अपनी मेहमान नवाजी की धाक जमाना चाहते थे। फिर नकली बनावटी बातें, खामखा के नखरे, अपनी संपन्नता का उस पर रोब गालिब करने की नीयत इस हद तक कि उसकी चाची ने रश्मि को खास तौर से कहा था कि अगली सुबह कीर्ति को अपना वो नया नेकलेस दिखाना ना भूले, जो उस ऐतिहासिक नेकलेस की अनुकृति था जो कभी मलिका नूर जहां पहना करती थी। खोखले ठहाके, स्नेह और अपनत्व का सर्वदा अभाव। कीर्ति अपने पिता के साथ स्थायी रूप से सिंगापुर में रहती थी और चौदह साल बाद भारत लौटी थी। उस वक्त वो बीस साल की थी और रुक्मणी देवी और उसके परिवार से चौदह साल पहले मिली होने की उसे केवल धुंधली सी याद थी। वहां पहुंचे उसे अभी मुश्किल से तीन घंटे हुए थे, लेकिन अभी से वो वहां संकोच और बेचैनी का अनुभव करने लगी थी।
बहरहाल, अपने पिता के वहां लौटने तक का समय उसे किसी प्रकार वहीं गुजारना था। उसके बाद वो अपने पिता को साफ कह सकती थी कि उनकी भाभी और उसका परिवार प्रत्यक्षतः घर आए मेहमान को देखकर खुश होने वाले लोगों में से नहीं था, इसलिए उन्हें कहीं और चलकर रहना चाहिए था। बाहर ड्राइववे में उसकी खिड़की के एकदम नीचे उसकी वो फोर्ड फॉल्कन कार खड़ी थी, जिस पर सवार होकर वो वहां पहुंची थी। जहां कार खड़ी थी वहां सामने ही गैरेज थी, जिसमें उन लोगों की अपनी कार खड़ी थी। गैरेज में दो कारें खड़ी करने की जगह थी, लेकिन पहली उन लोगों की एम्बेसडर कार क्योंकि गैरेज के मध्य में खड़ी थी, इसलिए उसे अपनी जगह से हटाकर किनारे पर किया जाना जरूरी था, तभी दूसरी कार गैरेज में दाखिल हो सकती थी। रुक्मणी देवी की राय पर कीर्ति ने अपनी कार की चाबियां कार में ही छोड़ दी थी, ताकि बाद में अनिल उसको गैरेज में खड़ी कर पाता। लेकिन लगता था अनिल ऐसा करना भूल गया था, क्योंकि कोठी में सब लोग सो चुके मालूम होते थे। वो खुद भी बत्ती बुझाकर बिस्तर के हवाले हो ही चुकी थी, लेकिन नींद ना आ रही होने की वजह से वो बत्ती जलाए बिना बिस्तर में से निकली थी और खिड़की के पास आ खड़ी हुई थी। अब उसे कार की चिंता हो रही थी। चाबियां उसने इग्निशन में ही छोड़ दी थी, जो कि उसे ठीक नहीं लग रहा था। वो सोच रही थी कि क्या वो नीचे जाए और कार को वहीं खड़ी खड़ी को ताला लगाकर चाबियां ले आए। ऐसा करना तो चाहिए था उसे। एकाएक कीर्ति की बाहर पैन होती फिरती निगाह एक स्थान पर स्थिर हो गई। अंधेरी इमारत के पहलू से एक साया निकला और सीधा उसकी कार की ओर बढ़ा। चांद की रोशनी में कीर्ति आंखें फाड़ फाड़ कर उसकी सूरत या आकार पहचानने की कोशिश करने लगी, लेकिन कामयाब नहीं हो सकी। वो ये भी अनुमान नहीं लगा पाई कि साया किसी स्त्री का था या पुरुष का। साया उसके कार के पास ठिठका। उसने एक बार घूमकर इमारत की तरफ देखा, फिर उसकी निगाह ऊपर कीर्ति के बेडरूम की खिड़की की ओर उठी। कीर्ति अनायास से कदम पीछे हट गई। हालांकि वो जानती थी कि बेडरूम में अंधेरा होने की वजह से उसे बाहर से देखा नहीं जा सकता था। तभी साई ने बड़ी सावधानी से कीर्ति की कार का दरवाजा खोला और भीतर दाखिल हो गया। उसने निशब्द कार का दरवाजा बंद कर लिया। फिर कार बिना स्टार्ट हुए ही ड्राइववे के ढलान पर नीचे को लुढ़कने लगी। कार यूं ही निशब्द चलती हुई कोठी के फाटक से बाहर निकलकर सड़क पर आ गई। तब तक ढलान का रास्ता समाप्त हो चुका था, इसलिए कार अपने आप ही स्थिर हो गई। फिर कार का इंजन हौले से स्टार्ट हुआ। उसके स्टीयरिंग के पीछे बैठे साई ने कार को गियर में डाला और बिना कार की हेडलाइट्स जलाए उसे सड़क पर आगे दौड़ा दिया।
कीर्ति चेहरे पर उलझन के भाव लिए खिड़की पर खड़ी रही। फिर उसकी अक्ल ने यही फैसला किया कि कार ले जाने वाला घर का ही कोई आदमी था, जिसे एकाएक कहीं जाना पड़ गया था और जिसने कीर्ति की कार रास्ते से हटाकर गैरेज से अपनी कार बाहर निकालने के मुकाबले में कीर्ति की ही कार ले जाना ज़्यादा सहूलियत का काम समझा था। लेकिन अगर वो कोई चोर हुआ तो? चोर कैसे हो सकता था? वो तो इमारत में से ही कहीं से निकला था। फिर भी वो चिंतित हो उठी। वो सोचने लगी कि क्या वो चाची को जगाकर उसे इस बात की खबर करे कि कोई चुपचाप उसकी कार ले गया है। लेकिन उसे ये उचित नहीं लगा। उसने थोड़ी देर इंतज़ार करने का फैसला किया। शायद कार ले जाने वाला ज़्यादा दूर ना गया हो और जल्दी ही वापस लौट आने वाला हो। उसने एक कुर्सी खिड़की के पास घसीट ली और उस पर बैठकर इंतज़ार करने लगी। साढ़े ग्यारह बजे जब उसे और इंतज़ार कर पाना असंभव लगने लगा तो एकाएक सड़क पर से कार की आवाज़ आई। वो उठकर खड़ी हो गई और आँखें फाड़ फाड़ कर बाहर झांकने लगी। अंधेरे में भी उसने अपनी फोर्ड फॉल्कन को फ़ौरन पहचान लिया, जो कि अब फाटक से भीतर दाखिल हो रही थी। उसकी हेडलाइट्स उस वक्त भी नहीं जल रही थी। कार उसकी खिड़की के नीचे ऐन उसी जगह आकर खड़ी हुई, जहाँ से कि वो ले जाई गई थी। फिर कार में से कोई बाहर निकला। उसने धीरे से दरवाज़ा बंद किया और फिर दबे पाँव आगे बढ़ता हुआ इमारत की ओट में कहीं गायब हो गया। इमारत के पहलू में से एक दरवाज़ा खुलने और बंद होने की आवाज़ हुई और फिर पहले की तरह सन्नाटा छा गया। कीर्ति चमत्कृत से सोचती रही, क्या माजरा था? उसकी कार कौन लेकर गया था और कहाँ लेकर गया था? फिर एकाएक उसे एक बात सूझी। वो ये मालूम कर सकती थी कि कोई कार लेकर कितनी दूर गया था। उसने जब कार लाकर वहाँ खड़ी की थी तो उसने आदतन कार के स्पीडोमीटर पर निगाह डाली थी और उसकी रीडिंग उसे अब भी याद थी। स्पीडोमीटर देखकर वो मालूम कर सकती थी कि अभी कार कितनी चलाई गई थी। उसने पलंग के पास पड़ी कुर्सी पर से उठाकर अपना गाउन पहना और कमरे से बाहर निकल आई। वो धीरे धीरे चलती हुई आगे बढ़ी। उसे उस वक्त परिवार के किसी सदस्य से टकरा जाने की उम्मीद नहीं थी। ऐसा हो भी जाता तो वो कह सकती थी कि वो कार में कोई चीज़ भूल आई थी, जिसे वो लेने जा रही थी या लेने गई थी। निशब्द सीढ़ियाँ उतरकर वो नीचे पहुँची। फिर एक गलियारा पार करके वो ड्राइंग रूम में दाखिल हुई। उसने शाम को वहाँ आने पर देखा कि ड्राइंग रूम का एक दरवाज़ा ऐन उस जगह खुलता था जहाँ बाहर उसकी कार खड़ी थी। वो कार के पास पहुँची। कार का दरवाज़ा खोलकर वो भीतर दाखिल हुई। उसने डोम लाइट जलाकर कार के स्पीडोमीटर पर निगाह डाली।
कार केवल छह किलोमीटर चली थी, यानी कि जो कोई भी इसकी कार लेकर गया था वो वहां से केवल तीन किलोमीटर दूर गया था। तभी अनायास ही कीर्ति की निगाह कार की सीट पर पड़ी। वहां उसे एक जनाना पर्स पड़ा दिखाई दिया। कीर्ति ने पर्स उठा लिया, डोम लाइट बुझाई और कार से बाहर निकली। इस बार उसने कार के चारों दरवाजे मजबूती से बंद किए, ताले में चाबी फिराई और फिर वापस इमारत में दाखिल हुई। वो सीढ़ियों में अभी आधे रास्ते में ही थी कि इमारत का स्तब्ध वातावरण एक तेज चीख से गूंज गया। पहली चीख के पीछे पीछे ही दूसरी और फिर तीसरी चीख गूंजी। तुरंत ऊपर की मंजिल पर रोशनी हुई। फिर ऊपर से सीढ़ियों की दिशा में भागते कदमों की आवाज आई। कीर्ति घबरा गई। वो स्वयं को बड़ी अप्रिय स्थिति में खामखा फंस गई महसूस करने लगी। चीखों की आवाज निचली मंजिल से ड्राइंग रूम के बगल के किसी कमरे में से आ रही थी। ऊपर कोई सीढ़ियों की तरफ भागता आ रहा था और वो बीच में फंसी हुई थी। उसे मालूम था कि नीचे ड्राइंग रूम के बगल में दो बेडरूम थे, लेकिन उसे ये नहीं बताया गया था कि उनमें से कौन सा परिवार के किस सदस्य के अधिकार में था। वातावरण में एक और चीख गूंजी और फिर रश्मि की त्रस्त आवाज सुनाई दी, मामा। रुक्मणी देवी ऊपर सीढ़ियों के दहाने पर प्रकट हुई। वो तीव्र स्वर में बोली, कौन है? मैं हूं आंटी, कीर्ति बौखलाए स्वर में बोली। कीर्ति, आपने अभी चीखों की आवाज सुनी क्या? हाँ, रुक्मणी देवी जल्दी जल्दी सीढ़ियां उतरती हुई बोली। वो रश्मि की आवाज थी। तब तक रुक्मणी देवी उसके समीप पहुंच गई। कीर्ति वापस घूमी और उसके साथ साथ सीढ़ियां उतरने लगी। दोनों आगे पीछे इमारत के बाएं पहलू की ओर जाते गलियारे की ओर लपकी। रुक्मणी देवी एक बंद दरवाजे के आगे ठिठकी। उसने दरवाजे को धक्का दिया तो पाया कि दरवाजा भीतर से बंद था। वो जोर जोर से दरवाजा खटखटाने लगी। रश्मि, दरवाजा खोलो, रश्मि, दरवाजा खोलो, तुम ठीक तो हो रश्मि? रश्मि ने दरवाजा खोला और बदहवास स्वर में बोली, वो भाग गया। रुक्मणी देवी भीतर दाखिल हुई। भीतर रोशनी थी। कौन भाग गया? उसने बौखलाकर पूछा। चोर, रश्मि बोली। हे भगवान, वो आतंकित स्वर में बोली, यहां चोर आया था? हाँ, एकाएक मेरी आंख खुल गई थी तो मैंने उसे कमरे में पाया था। मैं भयभीत होकर चीखने लगी तो वो उस खिड़की के रास्ते भाग गया। उसने एक आधी खुली खिड़की की ओर संकेत किया, लेकिन वो भीतर कैसे आया? खिड़की के ही रास्ते। खिड़की की जाली कटी हुई है, उसी में से हाथ डालकर उसने चिटकनी खोल ली होगी।
कुछ ले तो नहीं गया वो? मुझे नहीं पता, मैं तो उसे देखते ही चीखने लगी थी, लेकिन जब मैंने उसे देखा था, वो सामने मेज के पास खड़ा था और उसके दराज खोल रहा था। रुक्मणी देवी और कीर्ति की निगाह एक साथ मेज की दिशा में उठी। मेज का सबसे ऊपर का दराज अपने स्थान से निकलकर नीचे गिरा पड़ा था और उसका सामान बाहर बिखरा पड़ा था। बिखरे हुए सामान में एक जेवरात रखने का डिब्बा भी था। रश्मि, रुक्मणी देवी ने फिर पूछा, वो कुछ ले तो नहीं गया? रश्मि मेज के पास पहुँची। उसने अपना जेवरात का डिब्बा संभाला और उसमें मौजूद और बाहर बिखरे सामान का मुआयना करने लगी। नेकलेस, एकाएक वो आतंकित स्वर में बोली, इसमें मेरा नेकलेस नहीं है। अच्छी तरह देखो, रुक्मणी देवी परेशान स्वर में बोली, शायद कहीं रखा हो। नहीं, रश्मि बोली, यहीं रखा था, इसी डिब्बे में, मुझे अच्छी तरह याद है। ओ, तभी अनिल और घर के दो नौकर भी वहाँ पहुँच गए। क्या हुआ? अनिल ने आते ही बदहवास स्वर में पूछा। उसे सब बताया गया। वो खुली खिड़की के पास पहुँचा। उसने बाहर झांका। बाहर एकदम सन्नाटा था, लेकिन प्रत्यक्षतः रश्मि की चीखों की आवाज़ बहुत दूर दूर सुनी गई थी, क्योंकि आस पड़ोस की कोठियों की बत्तियाँ भी जल उठी थी। फिर भी शुक्र मनाओ, रुक्मणी देवी अपनी बेटी को कह रही थी कि ऐन मौके पर तुम्हारी नींद खुल गई और चोर केवल नेकलेस ही ले जाया पाया, वरना तुम्हारे सारे जेवर भी चोरी हो सकते थे। क्या पुलिस को टेलीफोन करना होगा? एकाएक अनिल बोला। ठीक है, करो, रुक्मणी देवी बोली। अनिल टेलीफोन करने के लिए वहाँ से बाहर चला गया। क्या तुम कहीं जा रही थी? एकाएक रुक्मणी देवी ने कीर्ति से पूछा। जी, कीर्ति हड़बड़ाई। तुम मुझे सीढ़ियों में मिली थी, तुम्हारे हाथ में मैं पर्स भी देख रही हूँ। मैंने पूछा है, क्या तुम कहीं जा रही थी? जी जी नहीं, मैं तो आपके आगे आगे ही सीढ़ियों पर आई थी। लेकिन तुम मुझे ऊपर के गलियारे में तो नहीं दिखाई दी थी। लेकिन आई तो मैं वहीं से थी, और तो कोई रास्ता ही नहीं है। क्या चीख सुनकर? ज, ज, जी हाँ। कमाल है, बहुत कच्ची नींद सोती हो तुम। जी, मैं अभी सोई नहीं थी, मैं तो छोड़ो। और कीर्ति खामोश हो गई। रुक्मणी देवी अपनी बेटी के करीब पहुँची और उसे सांत्वना देने लगी। सुनील यूथ क्लब के कार्ड रूम में बैठा रमी खेल रहा था, जबकि एक वेटर ने उसे आकर बताया कि उसका फोन आया है। किसका फोन है? सुनील के कुछ कह पाने से पहले उसके बगल में बैठा रमाकांत बोल पड़ा। ये तो मैंने पूछा नहीं साहब, वेटर आदरपूर्ण स्वर में बोला।
ये तो मैंने पूछा नहीं साहब, रमाकांत हाथ नचाकर उसकी नकल करता हुआ बोला। भूतनीदा, जब पूछ कर आ। नहीं, सुनील बोला, मैं फोन सुनकर आता हूं। अरे गोली मारो फोन को, रमाकांत बोला, ये फोन पर कह देता है कि तुम यहां नहीं हो। नहीं, सुनील उठ खड़ा हुआ, कोई जरूरी फोन हो सकता है। क्या जरूरी फोन होगा? किसी को सिखाकर आए होगे कि अगर तुम जीतने लगो तो कोई तुम्हें फोन करके बुला ले। और फोन करने वाले को यह कैसे मालूम हुआ होगा कि मैं जीतने लगा हूं? सुनील बोला। रमाकांत को जवाब नहीं सूझा। ठीक है ठीक है, वो बोला, जाओ जाकर फोन सुनकर आओ। सुनील वेटर के साथ हो लिया। वो रिसेप्शन पर पहुंचा। वहां पड़े एक टेलीफोन का रिसीवर उससे अलग पड़ा था। उसने रिसीवर उठाकर कान से लगाया और बोला, हेलो। सुनील दूसरी ओर से पूछा गया। हाँ सुनील, मैं रॉय बोल रहा हूं। उसको ब्लास्ट के न्यूज एडिटर रॉय की आवाज सुनाई दी। अच्छा हुआ तुम मिल गए। क्या किस्सा है? सेंट्रल पार्क में एक लाश पड़ी पाई गई है। कत्ल का मामला मालूम होता है। मालूम करो क्या माजरा है। किसकी लाश है? पता नहीं। आपको कैसे मालूम हुआ लाश के बारे में? पुलिस कंट्रोल रूम से मालूम हुआ है। वहां हमारा एक सोर्स है जो वहां न्यूज वैल्यू के काबिल कोई कॉल आते ही फौरन हमें खबर कर देता है। आपने भी फौरन मुझे फोन किया है? हाँ। फिर तो हो सकता है पुलिस अभी वहां पहुंची ही ना हो। हो सकता है, लेकिन तुम फौरन वहां पहुंचो। सिटी एडिशन छपने में अभी दो ढाई घंटे बाकी हैं। खबर किसी काबिल हो तो जरा जल्दी खबर करना। ओके। और सुनील ने रिसीवर रख दिया। वो वापस कार्ड रूम में पहुंचा। रमाकांत ने प्रश्न सूचक नेत्रों से उसकी तरफ देखा। सुनील ने मेज पर पड़ा अपना विस्की का गिलास उठाकर खाली किया और अपना लकी स्ट्राइक का पैकेट और लाइटर उठाकर जेब में रखते हुए बोला, मैं जा रहा हूं। वो तो तुम्हारे सामान बांधने से ही दिखाई दे रहा है, रमाकांत बोला। लेकिन कहां जा रहे हो? सेंट्रल पार्क, अखबार के काम से। क्या तुम अखबार के 24 घंटे के मुलाजिम हो? हाँ। क्यों? क्योंकि एक दिन में 24 से ज्यादा घंटे नहीं होते। वापस आओगे क्या? कह नहीं सकता। ठीक है, मरो, लेकिन एक तरीके से वापस आ सकता हूं। कैसे? अपनी कार्ड दे दो, फिर उसको लौटाने के लिए तो वापस आना ही पड़ेगा। उसको लौटाने तो हो सकता है कि तुम अगले मंगलवार आओ। आज ही आऊंगा, तुम्हारी उम्मीद से जल्दी। तो फिर ठीक है। क्या ठीक है? कार ले जाऊं मैं? हाँ हाँ, ले जाओ प्यारियो, रमाकांत बड़ी दयानतदारी दर्शाता हुआ बोला।
चाबियां ऑफिस की टेबल पर। Thank you. एक बात बताकर जाओ। पूछो, अभी तक नकदऊ कितना जीते हो? ज्यादा नहीं। कैसे ज्यादा नहीं? जब से बैठे हो जीत रहे हो। सुनील ने एक उंगली उठाई। एक हजार दमड़ा, रमाकांत नेत्र फैलाकर बोला और कहता है ज्यादा नहीं। रमाकांत, एक अन्य खिलाड़ी बोला, अब आगे गेम तो चलने दो, पत्ते तो बांटो। अच्छा अच्छा। और फिर रमाकांत पत्ते बांटने में जुट गया। सुनील फिर कार्ड रूम से बाहर निकला। रिसेप्शन के बगल में बने ऑफिस की टेबल पर से उसने रमाकांत की इम्पाला की चाबियां उठाई और इमारत से बाहर निकला। वो कंपाउंड में खड़ी इम्पाला पर सवार हुआ और सेंट्रल पार्क की ओर रवाना हो गया। सेंट्रल पार्क के मुख्य द्वार से एक सड़क शुरू होती थी जो पार्क के बीचों बीच होती हुई उसके दूसरे सिरे तक जाती थी। उस सड़क पर वाहन चलाने की आजादी थी, इसलिए सुनील ने कार को पार्क से बाहर खड़ा करने के स्थान पर पार्क के भीतर दाखिल कर दिया। कोई एक फरलांग आगे आने पर उसे एक स्थान पर पुलिस की दो जीपें खड़ी दिखाई दी। जीपें दाईं ओर जाने वाली एक सड़क के दहाने पर आगे का रास्ता रोके खड़ी थी। उनसे आगे एक स्थान पर पुलिसियों का जमघट लगा दिखाई दे रहा था। सुनील ने कार रोकी और उसमें से बाहर निकला। वो आगे बढ़ा। एकाएक एक पुलिसिया उसके सामने आ खड़ा हुआ और बोला, आगे जाने की इजाजत नहीं है। क्यों? सुनील नकली हैरानी जाहिर करता हुआ बोला, क्या हो गया है आगे? हो गया है कुछ। तुम? भाई, मैं प्रेस रिपोर्टर हूं, मुझे ये जानने का पूरा हक पहुंचता है कि यहां पुलिस क्यों पहुंची हुई है। क्या हो गया है यहां? यहां से आगे जाने की इजाजत नहीं है। अगर प्रेस रिपोर्टर हो तो यहीं खड़े रहो। अभी साहब खुद आकर बताएंगे कि क्या हो गया है। कौन से साहब? सब इंस्पेक्टर बांसल साहब। बांसल? क्या इंस्पेक्टर प्रभुदयाल भी आया है? नहीं, लेकिन वो आने वाले हैं। बांसल इंस्पेक्टर प्रभुदयाल का माथत था। हवलदार साहब, सुनील तनिक खुशामद भरे स्वर में बोला, आगे मत जाने दो, लेकिन कम से कम इतना तो करो कि जाकर सब इंस्पेक्टर बांसल को खबर कर दो कि सुनील आया है, ब्लास्ट वाला। पुलिस हिचकिचाया। गरीब आदमी की नौकरी का सवाल है गुरु। अच्छा, मैं बोलता हूं सब इंस्पेक्टर साहब को, लेकिन तुम वहां से आगे बढ़ने की हिम्मत ना करना।
हरगिज नहीं करूंगा। पुलिसिया सड़क पर आगे बढ़ गया। सुनील ने लकी स्ट्राइक का एक सिगरेट सुलगा लिया और प्रतीक्षा करने लगा। उतावला वो इसलिए हो रहा था क्योंकि वो चाहता था कि प्रभुदयाल के वहां आगमन से पहले ही कोई खबर हासिल हो जाती, क्योंकि प्रभुदयाल से तो जानकारी हासिल होते होते ही होती थी और तब हो सकता था कि खबर उसी रोज ना छप पाती। तभी वो पुलिसिया वापस लौटा। उसने सुनील को अपने साथ आने का संकेत किया। सुनील तुरंत आगे बढ़ा। वो पुलिसिया उसे जीपों से कोई साठ सत्तर गज परे उस स्थान पर छोड़ गया जहां सब इंस्पेक्टर बांसल अपने मातहतों के साथ खड़ा था। सुनील को देखकर बांसल उसके पास आया और बोला, तुम यहां कैसे पहुंच गए सुनील? इत्तेफाक से, सुनील बोला, इधर से गुजर रहा था, पुलिस देखकर रुक गया। क्या हो गया है? कत्ल, बांसल धीरे से बोला। वहां सामने झाड़ियों के पीछे उसने एक और संकेत किया। एक नौजवान लड़की की लाश पड़ी है, किसी ने उसके पेट में चाकू मारा मालूम होता है। लड़की कौन है? पता नहीं। क्या मैं लाश पर एक निगाह डाल सकता हूं? बांसल ने दूर मुख्य सड़क की ओर निगाह दौड़ाई और हिचकिचाता हुआ बोला, अगर ऊपर से इंस्पेक्टर साहब आ गए तो मेरी शामत आ जाएगी। मैं एक मिनट से ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। सिगरेट फेंको। सुनील ने फौरन आदेश का पालन किया। बांसल ने हाथ में थमी एक असाधारण आकार की टॉर्च जलाई और उसकी रोशनी अपने सामने डालता हुआ आगे बढ़ा। सुनील बड़ी तत्परता से उसके साथ हो लिया। एकाएक टॉर्च की रोशनी घास पर झाड़ियों के पास पेट के बल पड़े एक स्त्री शरीर पर पड़ी। स्त्री के बाल कटे हुए थे। वो जैकेट और जीन पहने हुए थी और जैकेट की पीठ खून से रंगी दिखाई दे रही थी। चाकू सीधा दिल से गुजर गया मालूम होता है, बांसल धीरे से बोला। पीठ पर खून का दायरा एकदम गोल है। इससे जाहिर होता है कि ये चाकू खाते ही धराशायी हो गई थी और इसकी तत्काल मृत्यु हो गई थी। चाकू लगने के बाद अगर ये कुछ देर अपने पैरों पर खड़ी रही होती तो पेट पर खून के बहाव का रुख नीचे की ओर साफ बना दिखाई देता। कत्ल के बारे में क्या थ्योरी है तुम्हारी? सुनील ने सहमति में सिर हिलाते हुए सवाल किया। नौजवान लड़की है, बांसल बोला। हो सकता है ये यहां किसी लड़के के साथ आई हो। दोनों वहां बेंच पर बैठे होंगे, फिर किसी बात पर उनमें तकरार छिड़ गई होगी और फिर गुस्से में आकर लड़के ने उसके पेट में चाकू घोंप दिया होगा।
पेट में कैसे? भाई उसने लड़की को पहले अपने आलिंगन में ले लिया होगा और फिर पेट की तरफ चाकू वाला हाथ ले जाकर वार कर दिया होगा। जिस लड़की से उसकी तकरार हो रही होगी वो भला उसके आलिंगन में क्यों आई होगी? तो फिर तकरार नहीं हो रही होगी, लड़का घर से ही उसके कत्ल का इरादा करके आया होगा। तुम्हारे ख्याल से चाकू लगने के बाद वो बेंच से औंधे मुंह घास पर गिरी होगी क्या? हाँ। उस सूरत में पहले उसके घुटने घास से टकराए होने चाहिए और टांगे घुटनों के पास से मुड़ी हुई होनी चाहिए, लेकिन इनकी टांगे तो एकदम सीधी हैं। बांसल सोच में पड़ गया। बांसल साहब, सुनील बोला, लाश जिस ढंग से औंधे मुंह जमीन पर पड़ी है उससे लगता है कि ये खड़े खड़े धराशायी हुई थी। बांसल खामोश रहा। उस सूरत में संभावना ये दिखाई देती है कि किसी ने इसकी जानकारी में आए बिना एकाएक पीछे से इस पर वार कर दिया था। हो सकता है, बांसल ने कहा। जरा टॉर्च दिखाना, सुनील ने कहा। बांसल ने तनिक खिचखिचाते हुए टॉर्च उसे थमा दी। सुनील ने टॉर्च का प्रकाश पहले लाश पर और फिर उसके आसपास डाला। पास ही वो तंग सी पक्की सड़क थी जिस पर चलता हुआ वो वहां पहुंचा था। सड़क और घास के बीच में एक कोई चार फुट चौड़ी कच्ची जमीन की पट्टी थी। टॉर्च की रोशनी वहां पहुंचकर स्थिर हो गई। ये किसी कार के टायरों के निशान मालूम होते हैं, सुनील बोला। लगता है कोई कार पक्की सड़क से उतरकर घास पर आ गई थी। घास और पक्की सड़क पर तो टायरों के निशान नहीं बन पाए, लेकिन उस कच्ची जमीन पर बन गए हैं। मैंने ये निशान देखे हैं, बांसल बोला, लेकिन जरूरी नहीं है कि कार घास तक आई हो। निशानों का एंगल केवल इतना बता रहा है कि कार एक बार पक्की सड़क पर से उतर गई थी। ऐसा इत्तेफाक से भी हुआ हो सकता है। साफ दिखाई दे रहा है कि कार कच्ची जमीन पर पहुंचने के बाद तेजी से वापस पक्की सड़क की ओर घूमी थी। ये किसी विलायती कार के पहियों के निशान मालूम होते हैं। कैसे जाना? बांसल तनिक सक पकाए स्वर में बोला। पहियों के बीच का चौड़ाई की ओर का फासला अपेक्षाकृत ज्यादा है, जिससे मालूम होता है कि कार हमारे यहाँ बनने वाली कारों के मुकाबले चौड़ाई से ज्यादा थी। साथ ही टायरों की ट्रेडिंग का जो पैटर्न मिट्टी में बना हुआ है वो हमारे यहाँ बनने वाले टायरों में नहीं पाया जाता।
अच्छा, बांसल प्रभावित स्वर में बोला, दरअसल मुझे कारों की कोई खास वाकफियत नहीं। सुनील सावधानी से एक कदम आगे बढ़ा, फिर उसने टॉर्च की रोशनी लड़की के चेहरे पर डाली। वो अच्छी खासी खूबसूरत लड़की थी और उम्र में 25 और 30 के बीच की मालूम हो रही थी। उसके कटे हुए बाल भूरे थे और चमड़ी की रंगत खूब गोरी थी। यहाँ कोई हैंडबैग या पर्स वगैरह नहीं दिखाई दे रहा, एकाएक सुनील बोला। क्या मतलब? घर से बाहर निकली लड़की के पास कोई हैंडबैग या पर्स होना परंपरागत बात है। वैसे कोई हैंडबैग या पर्स इस लड़की के आसपास तो नहीं दिखाई दे रहा। शायद वो लाश के नीचे दबा हुआ हो। जरा देखो। अभी पुलिस फोटोग्राफर नहीं आया, ऑटोप्सी सर्जन का भी इंतजार है। उनके आने से पहले मैं लाश को अपने स्थान से हटाना नहीं चाहता। अरे हटाने को कौन कह रहा है? यूं ही जरा सी लाश को एक पहलू पर तिरछा करके नीचे झांक लो। उसे छोड़ोगे तो लाश वापस ऐन अपनी पुरानी जगह पर आ जाएगी। बांसल हिचकिचाया। एक पुलिस अधिकारी के नाते तुम्हारा पहला काम लाश की शिनाख्त करना है। उसके पर्स में तुम्हें ऐसी कोई चीज मिल सकती है जिससे मालूम हो सके कि मरने वाली कौन है। बांसल आगे बढ़ा। उसने लाश को बड़ी सावधानी से एक पहलू पर थोड़ा ऊंचा किया और छोड़ दिया। नीचे कुछ नहीं था। ये पर्स वाली बात से तो लगता है कि कत्ल किसी पर्स स्नैचर ने किया है, बांसल सीधा होता हुआ बोला। यानी कि ये लड़की यहां मौजूद थी, सुनील बोला। कोई कार पर यहां आया। उसने लड़की को और उसके हाथ में थमे पर्स को देखा। उसने कार को पक्की सड़क के नीचे उतार दिया ताकि वो लड़की के पास पहुंच सके। समीप आकर वो कार से निकला। उसने लड़की का पर्स झपटा, लेकिन उसको अधिकार में करने में कामयाब नहीं हो सका। लड़की भागी तो उसने उसके पेट में चाकू मार दिया और फिर पर्स लेकर अपनी कार में सवार होकर यहां से भाग खड़ा हुआ। हाँ बिल्कुल, लेकिन पर्स छीनने के लिए लड़की का कत्ल करने की क्या जरूरत थी? ये काम तो वो लड़की के सिर पर कोई भारी चीज दे मारता तो भी हो जाता। शायद वो कोई पेशेवर कातिल था जिसके लिए किसी का कत्ल कर देना मामूली बात थी, और शायद उस वक्त चाकू की जगह लड़की पर प्रहार करने योग्य कोई भारी चीज उसके पास उपलब्ध नहीं थी। सुनील खामोश रहा। बांसल द्वारा उसे एक बार हिलाया जाने की वजह से लड़की की जैकेट सामने से खुल गई थी। जैकेट के भीतर की जेब के ऊपर दर्जियों द्वारा लगाया जाने वाला बिल्ला लगा हुआ था। सुनील ने झुककर उस बिल्ले पर लिखी इबारत पढ़ी। लिखा था, styled by Forward Tailors, MG Road, Vishalgarh. तभी दूर मुख्य सड़क पर एक कार की हेडलाइट्स चमकी।
इंस्पेक्टर साहब आ रहे हैं, बांसल हड़बड़ाकर बोला, अब तुम फूट जाओ। सुनील ने टॉर्च बुझाकर बांसल को थमा दी और तेज कदमों से वापस लौटा। उसने देखा पतली सड़क के दहाने पर पहले से खड़ी दो जीपों के पास एक और जीप आकर रुकी और उसमें से इंस्पेक्टर प्रभु दयाल बाहर निकला। वो फौरन घटनास्थल की ओर बढ़ा। सुनील एक पेड़ की ओट में हो गया। प्रभुदयाल उसके सामने से होता हुआ आगे बढ़ गया तो वो पेड़ की ओट से निकला और वापस अपनी कार की ओर बढ़ा। कार में सवार होकर वो पार्क से बाहर निकला। पार्क के मुख्य द्वार के समीप उसे एक पब्लिक टेलीफोन बूथ दिखाई दिया। वहां से उसने न्यूज एडिटर रॉय को फोन किया। दादा, वो फोन में बोला, मरने वाली एक खूबसूरत नौजवान लड़की है जो कपड़ों और रख रखाव से बड़ी संपन्न मालूम होती है। किसी ने उसकी पीठ में चाकू घोंपकर उसकी हत्या की है। हत्या हो सकता है उसका पर्स हत्याने के लिए की गई हो, क्योंकि घटनास्थल पर उसका पर्स या बैग नहीं मिला है। और रॉय आशापूर्ण स्वर में बोला, पुलिस अभी लाश की शिनाख्त नहीं कर पाई है, लेकिन एक बड़े मामूली से सूत्र के आधार पर मैं इस दिशा में थोड़ी कोशिश करने जा रहा हूं। क्या? लड़की जो कपड़े पहनी है उन पर विशालगढ़ के एक दर्जी का लेबल लगा हुआ है, जिससे लगता है कि हो सकता है वो विशालगढ़ की रहने वाली हो। अगर वो हमारे शहर में अजनबी हुई तो वो जरूर किसी होटल में ही ठहरी होगी। सेंट्रल पार्क के आसपास ढंग का होटल एक ही है, इंपीरियल होटल, लिंक रोड पर। मैं पूछताछ के लिए वहां जा रहा हूं। सुनील, रॉय तनिक निराश स्वर में बोला, this is very far fetched. Vishalgarh में उसके कपड़े सिले होने के बावजूद हो सकता है वो विशालगढ़ की रहने वाली ना हो। फिर ये जरूरी नहीं कि राजनगर आकर वो किसी होटल में ही ठहरी हो। होटल में ठहरी हो तो ये जरूरी नहीं कि वो होटल इंपीरियल हो। इंपीरियल का सेंट्रल पार्क के पास होना कोई मायने नहीं रखता। वो राजनगर के दर्जनों घटिया बढ़िया होटलों में से किसी में ठहरी हुई हो सकती थी। फिर भी जब वक्ती तौर पर कुछ हाथ नहीं लग रहा तो इंपीरियल से पूछताछ कर लेने में क्या हर्ज है, पास ही तो है वो। ओके ओके, लेकिन टाइम लिमिट का ख्याल रखना। अच्छा। और सुनील ने संबंध विच्छेद कर दिया। इंपीरियल होटल की लॉबी में सन्नाटा था। रिसेप्शन पर एक ऊंघता हुआ क्लर्क मौजूद था। सुनील रिसेप्शन पर पहुंचा। क्लर्क सचेत हुआ और स्वागतपूर्ण स्वर में बोला, yes sir, what can I do for you sir? मैं प्रेस रिपोर्टर हूं। सुनील उसे अपना प्रेस कार्ड दिखाता हुआ बोला, मैं विशालगढ़ से यहां आई एक युवती के बारे में कुछ जानना चाहता हूं, जो हो सकता है तुम्हारे होटल में ठहरी हो।
कौन युवती? वो संशक स्वर में बोला। उसका नाम मुझे नहीं मालूम, लेकिन वो 25 और 30 साल के बीच की खूबसूरत युवती है। बाल भूरे और कटे हुए, रंग गोरा, कद लंबा, जिस्म छरहरा, रख रखाव से संपन्नता और सलीके की झलक। ये तो आप मिस किरण भार्गव का हुलिया बयान कर रहे हैं, क्लर्क बोला। किरण भार्गव? सुनील ने नाम दोहराया। क्या वो विशालगढ़ से आई हैं? जी हाँ, आज ही। मैंने ही उसे रजिस्टर किया था। मेरे ड्यूटी पर आने के पांच मिनट बाद ही वो यहां पहुंची थी। वो कौन से कमरे में है? 507 में। क्या उनके कमरे में टेलीफोन है? हाँ है। जरा रिंग करो। इस वक्त? हाँ, मेरा इस किरण भार्गव से मिलना निहायत जरूरी है। लेकिन जनाब, आधी रात हो चुकी है। तुम चिंता मत करो, वो माइंड नहीं करेंगी। क्लर्क ने हिचकिचाते हुए टेलीफोन का रिसीवर उठाया। उसने ऑपरेटर से कमरा नंबर 507 का टेलीफोन मांगा। कुछ क्षण वो रिसीवर कान से लगाए रहा और फिर बोला, ऑपरेटर कह रही है कि वहां से कोई टेलीफोन नहीं उठा रहा। क्यों? वो अपने कमरे में नहीं होंगी। क्या तुमने उसे होटल से बाहर जाते देखा था? नहीं। कीबोर्ड पर देखो, क्या वहां उसके कमरे की चाबी है? क्लर्क ने अपने पीछे बने कीबोर्ड पर निगाह डाली। 507 की चाबी वहां मौजूद थी। इसका मतलब है कि वो कहीं बाहर गई हुई हैं और अभी तक वापस नहीं लौटी हैं, सुनील बोला। क्लर्क ने सहमति में सिर हिलाया। सुनो, सुनील सुनील तनिक आगे को झुका और रहस्यपूर्ण स्वर में बोला, नाम क्या है तुम्हारा? एम के खोसला। खोसला, मैं एक मिनट के लिए इस लड़की के कमरे में जाना चाहता हूं। यह कैसे हो सकता है? खोसला तीव्र विरोधपूर्ण स्वर में बोला, ये तो सुनो सुनो, पहले पूरी बात सुन लो। फरमाइए। तुम्हारी जानकारी के लिए अब ये लड़की वापस यहां लौटकर नहीं आने वाली। क्यों? क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले सेंट्रल पार्क से उसकी लाश बरामद हुई है। जी, क्लर्क बुरी तरह चौंक पड़ा। मैं हकीकत बयान कर रहा हूं। उस लाश की वजह से ही तो मैं यहां आ पहुंचा हूं। लेकिन आप यहां कैसे पहुंचे? आपको कैसे मालूम था कि वो यहां ठहरी हुई थी? मुझे नहीं मालूम था, मैं तो अंदाजन यहां पहुंचा हूं। कमाल है। देखो, मैंने तुम्हें बताया ही है कि मैं प्रेस रिपोर्टर हूं। अभी अपना प्रेस कार्ड भी दिखाया था मैंने। फिर भी कोई वहम की बात हो तो तुम ब्लास के ऑफिस में फोन करके मेरे बारे में पूछ लो। वो खामोश रहा। मैं अपने अखबार की खातिर एक बार इस लड़की के कमरे में झांकना चाहता हूं।
लेकिन किस लिए? कोई एक्सक्लूसिव फ़र्स्ट हैंड मैटर हासिल होने की उम्मीद में मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं केवल एक निगाह फिराऊँगा लड़की के सामान पर, और ये बात मैं कभी किसी पर ज़ाहिर नहीं होने दूँगा कि तुमने मुझे लड़की के कमरे में जाने दिया था। बोलो, क्या कहते हो? वो कुछ नहीं बोला। देखो, लड़की के कमरे की तलाशी तो वैसे भी होनी है, सुनील ने कहा। अभी थोड़ी देर बाद पुलिस भी यहाँ आती ही होगी। लड़की के बारे में कोई बात छुपी तो वैसे भी नहीं रहने वाली। लेकिन अगर मुझे कोई जानकारी वक्त से पहले हासिल हो जाएगी तो मेरे अखबार की धाक बैठ जाएगी। जरा मदद करो ना दोस्त। लेकिन साहब अच्छा ऐसे करो, मुझे अकेला वहाँ मत जाने दो, तुम भी मेरे साथ चलो, तब तो तुम्हें जाती तसल्ली हो जाएगी कि मैंने कोई बेजा हरकत नहीं की। मैं रिसेप्शन छोड़कर नहीं जा सकता साहब। तो मुझे चाबी दो, मैं उल्टे पाँव वापस आता हूँ। नहीं साहब, बहुत मुश्किल काम है। ये कोई मुश्किल काम नहीं, ये मामूली काम है। और फिर तुम मेरी जो मदद करोगे, वो यूँ ही नहीं होगी। उसके बदले में मैं तुम्हें एक प्रशस्ति पत्र भी दिलाऊँगा, जो खुद रिज़र्व बैंक के गवर्नर का साइन किया हुआ होगा। जी? हाँ, ये देखो। और सुनील ने जेब से एक सौ का नोट निकालकर उसकी ओर सामने रख दिया, जिधर गवर्नर के हस्ताक्षर होते थे। क्लर्क की आँखों में फ़ौरन लालच की चमक पैदा हुई। Oh, come on now, please, be a sport, be a pal. मैं आपको चाबी नहीं दे सकता, क्लर्क दबे स्वर में बोला। फिर वही बात, सुनील निराश स्वर में बोला। लेकिन आप ऊपर चले जाइए। बिना चाबी के ऊपर जाने का क्या फ़ायदा? क्या पता कमरे का दरवाज़ा खुला हो, वो अर्थपूर्ण स्वर में बोला। ओह, और आप सीढ़ियों से जाइएगा। ठीक है, और मैंने आपको ऊपर जाते नहीं देखा। वो भी ठीक है। सुनील सीढ़ियों की ओर बढ़ा। क्लर्क ने नोट उठाकर जेब में रखा और पीछे कीबोर्ड से 507 की चाबी उतार ली। वो काउंटर के पीछे से निकला और फुर्ती से लिफ्ट में दाखिल हो गया। लिफ्ट पांचवी मंजिल की ओर दौड़ चली। सीढ़ियों के रास्ते सुनील पांचवी मंजिल पर पहुँचा। उसने कम, कमरा नंबर 507 के सामने जाकर हैंडल घुमाया और दरवाजे को भीतर को धक्का दिया। दरवाज़ा फ़ौरन खुल गया। सुनील भीतर दाखिल हुआ। उसने अपने पीछे दरवाज़ा बंद कर लिया और कमरे की बत्ती जला दी। सुनील ने सबसे पहले टेलीफोन का रिसीवर उठाया और रिसेप्शन पर फ़ोन किया।
तुरंत खोसला की आवाज़ उसके कान में पड़ी। Thank you, Sunil जल्दी से बोला। एक काम और करना, अगर कोई आकर किरण भार्गव के बारे में पूछे या उसके कमरे की ओर या इस मंजिल की ओर भी रवाना हो तो यहाँ मुझे टेलीफोन पर खबर कर देना। अच्छा, खोसला बोला। सुनील ने रिसीवर रख दिया। वो फिर कमरे की ओर आकर्षित हुआ। सबसे पहले उसने बाथरूम में निगाह डाली और फिर वार्डरोब के भीतर झांका। दोनों जगह कहीं कुछ नहीं था। पलंग पर एक सूटकेस पड़ा था। सुनील ने देखा कि उसमें ताला नहीं लगा हुआ था। उसने सूटकेस को खोला और धीरे से उसका पल्ला उठाया। वो जनाने कपड़ों और सौंदर्य प्रसाधनों से भरा हुआ था। उसने एक एक चीज़ का बड़ी बारीकी से मुआयना किया। कोई भी चीज़ लड़की के बारे में उसका ज्ञानवर्धन नहीं कर पाई। भीतर से कोई कागज़ पत्तर, कोई डायरी, कोई चिट्ठी पत्री जैसी व्यक्तिगत चीज़ बरामद नहीं हुई। सुनील निराश हो उठा। एकाएक उसे एक बात सूझी। वो टेलीफोन के पास पहुँचा। उसने फिर रिसेप्शन पर फोन किया। क्या तुम्हारे होटल में विभिन्न कमरों से होने वाली टेलीफोन कॉलों का रिकॉर्ड रखा जाता है? उसने खोसला से पूछा। जी हाँ। क्या मालूम करके बता सकते हो कि 507 से किरण भार्गव के यहाँ आने के बाद से कोई कॉल हुई थी? एक मिनट होल्ड कीजिए सर। ओके, सुनील बोला। वो रिसीवर कान से लगाए खड़ा रहा। एक मिनट बाद खोसला की आवाज़ फिर उसके कानों में पड़ी। दो कॉल हुई थी जनाब। लोकल या ट्रंक कॉल? सुनील ने पूछा। लोकल। नंबर क्या है? Four six two nine one और three seven three eight four eight. क्या तुम ये मालूम कर सकते हो कि ये नंबर कहाँ के हैं? एक बार फिर होल्ड कीजिए जनाब। अच्छा। लाइन पर फिर खामोशी छा गई। हेलो, थोड़ी देर बाद सुनील को खोसला की आवाज़ सुनाई थी। बोलो, सुनील ने कहा। पहला नंबर किसी रुक्मणी देवी का है, जो आदर्श नगर की दस नंबर इमारत में रहती हैं, और दूसरा नंबर किसी बैरिस्टर मंगलदास महंत का है, जो शंकर रोड के दो नंबर बंगले में रहता है। रुक्मणी देवी का नाम सुनील के लिए सर्वदा अपरिचित था, लेकिन बैरिस्टर मंगलदास महंत को वो खूब जानता था। वो एक इंतहाई काइया वकील था। अभी हाल ही में सुनील की उससे भयंकर झड़प होकर हटी थी और उसी सिलसिले में स्वयं को जेल जाने से बचाने के लिए उसे अपने से आधी उम्र की एक कथित फ़िल्म अभिनेत्री कांता से शादी करनी पड़ी थी। ये बैरिस्टर महंत को उसने किस वक्त फ़ोन किया था? प्रत्यक्षतः सुनील ने पूछा।
ये बताना कठिन है, उत्तर मिला, क्योंकि होटल में टेलीफोन कॉल के संदर्भ में केवल टेलीफोन नंबर और काम की तारीख का रिकॉर्ड रखा जाता है, कॉल के वक्त का नहीं। ओह, लेकिन ये दोनों कॉल भी उसने आठ बजे के बाद ही की होंगी, क्योंकि आठ बजे ही वो होटल में पहुँची थी। पहले उसने शंकर रोड वाला नंबर मांगा था और फिर आदर्श नगर वाला। हम्म सुनील एक क्षण खामोश रहा और फिर बोला, सुनो, क्या तुम इस टेलीफोन पर मुझे एक मिनट के लिए डायरेक्ट लाइन दिलवा सकते हो? होल्ड कीजिए, मैं अभी ऑपरेटर को कहता हूँ। Thank you. Sunil receiver कान से लगाए खड़ा रहा। कुछ क्षण बाद उसके कान में डायल टोन की आवाज़ पड़ी। सुनील ने तुरंत रुक्मणी देवी वाला नंबर डायल किया। कुछ क्षण घंटी बजती रही, फिर दूसरी ओर से रिसीवर उठाया गया और एक स्त्री स्वर सुनील के कानों में पड़ा। हेलो हेलो, सुनील बोला, क्या ये four six two nine one है? हाँ, आप कौन? मेरा नाम सुनील है, मैं ब्लास्ट का रिपोर्टर हूँ। मैं असमय आपको कष्ट देने के लिए माफ़ी चाहता हूँ और ओहो, तो आप लोगों को भी खबर लग गई। कैसी खबर? यही कि हमारी कोठी पर चोरी हुई है। क्या आपकी कोठी पर चोरी हुई है? हाँ, अभी थोड़ी देर पहले मेरी बेटी रश्मि के बेडरूम में एक चोर घुस आया था, लेकिन एकाएक जाग पड़ने की वजह से वो केवल एक नेकलेस ही चुराने में कामयाब हो पाया था। अभी यहाँ पुलिस भी होकर गई है। ओह, मुझे इस बात की खबर नहीं थी मैडम। तो फिर आपने कैसे फोन किया? जी मैं तो, क्या मैं जान सकता हूँ कि मैं किससे बात कर रहा हूँ? मेरा नाम रुक्मणी देवी है। क्या आप घर की मालकिन हैं? हाँ, आपने कैसे फोन किया? मैं ये जानना चाहता था कि क्या आज शाम आठ बजे के बाद किसी समय किरण भार्गव नाम की किसी युवती ने फोन पर आपसे बात की थी? मैं किसी किरण भार्गव को नहीं जानती और ना ही मैंने इस नाम की किसी युवती से फोन पर बात की है। शायद आपके परिवार के किसी सदस्य ने उनसे बात की हो। हाँ, शायद। देखिए, एक कत्ल के केस के सिलसिले में इस बात का भारी महत्व हो सकता है। मैं आपका बहुत एहसान मानूँगा अगर आप इस बारे में अपने परिवार के सदस्यों से भी पूछताछ कर लें। शायद किसी और ने किरण भार्गव से टेलीफोन पर बात की हो। जरा होल्ड करो, मैं पूछकर बताती हूँ। जी शुक्रिया। कुछ क्षण खामोशी रही, फिर सुनील के कान में दोबारा रुक्मणी देवी की आवाज पड़ी। हेलो। जी फरमाइए, सुनील तत्पर स्वर में बोला। मैंने सबसे पूछा है, यहाँ किसी ने भी किसी किरण भार्गव की कोई कॉल रिसीव नहीं की है।
और किरण भार्गव को आपके यहाँ कोई जानता भी नहीं है? नहीं। लेकिन मुझे मालूम हुआ है कि किरण भार्गव ने आपके टेलीफोन पर रिंग किया था, आज ही आठ बजे के बाद किसी समय। मुमकिन है लाइन बिज़ी रही हो और बात ना हो सकी हो। लेकिन जब उसने आपके नंबर पर कॉल करने की कोशिश की थी तो आपके परिवार में से किसी को तो वो जानती होगी। कॉल लग जाने के बाद वो किसी से तो बात करती होगी। मुमकिन है हमारे टेलीफोन नंबर को वो किसी और का, अपने किसी परिचित का नंबर समझ रही हो। हाँ, ये मुमकिन है, सुनील बोला, लेकिन उसके स्वर में आश्वासन का सर्वदा अभाव था। आप लोग क्या हमारे यहाँ हुई चोरी की खबर अखबार में भी छापेंगे? आप चाहती हैं ये खबर हम अखबार में छापें? हमें इस बात में क्या ऐतराज हो सकता है? और फिर मैंने सुना है, ऐसी बात अखबार में छप जाए तो पुलिस ज़्यादा मुस्तैदी से तफ्तीश करती है। फिर हो सकता है कि चोर पकड़ा जाए और हमारा कीमती नेकलेस हमें वापस मिल जाए। रुक्मणी देवी जी, बात को न्यूज़ की सूरत में देने के लिए मुझे आपके यहाँ हाजिर होना पड़ेगा। तुम शौक से आओ, मुझे क्या एतराज़ हो सकता है? उस घटना के बाद से मेरा सारा घर बार इतना डिस्टर्ब हो गया है कि अभी सोने के मूड में तो कोई भी नहीं है। तो फिर ठीक है, मैं हाजिर होता हूँ। ठीक है। एक बात और बताइएगा रुक्मणी देवी जी। क्या? क्या ऐसा हो सकता है कि किरण भार्गव की कॉल करने पर आपके टेलीफोन की घंटी तो बजी हो, लेकिन उस वक्त टेलीफोन उठाने के लिए कोठी में कोई मौजूद ना हो? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। तुम कहते हो कि कॉल आठ बजे के बाद हुई थी। अगर तब कभी घंटी बजी होगी तो किसी न किसी ने फ़ोन उठाया भी ज़रूर होगा। I see. Thank you Rukmini Devi ji. और सुनील ने रिसीवर क्रेडिट पर रख दिया। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। सुनील सक पकाया। बाहर कौन आया हो सकता था? क्या पुलिस? जैसे वो उस स्थान तक पहुँचा था, वैसे ही वहाँ पुलिस के आगमन की भी अपेक्षा कर सकता था। वो इंस्पेक्टर प्रभु दयाल की काबिलियत से नावाकिफ नहीं था। सुनील चिंतित हो उठा। पुलिस को अपनी वहाँ मौजूदगी की कोई मुनासिब सफ़ाई देना उसके लिए बहुत कठिन काम साबित हो सकता था। तभी दरवाजे पर फिर दस्तक पड़ी। उसे इस बात पर भी गुस्सा आ रहा था कि रिसेप्शन क्लर्क ने उसे खबर नहीं दी थी कि उधर कोई आ रहा था और अब वो कमरे में फंसा हुआ था। लेकिन दरवाज़ा खोले बिना तो गति नहीं थी। उस दरवाजे के सिवाय वहाँ से निकासी का कोई और रास्ता भी नहीं था। दरवाज़ा तो उसे खोलना ही पड़ना था। दरवाजे पर फिर दस्तक पड़ी। सुनील ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोल दिया।
सामने बैरिस्टर मंगलदास महंत खड़ा था। जितना सुनील उसे देखकर हैरान हुआ, उससे कहीं ज़्यादा वो सुनील को अपने सामने दरवाजे की चौखट पर खड़ा पाकर हैरान हुआ। लेकिन आखिर था तो वो एक नंबर का काइया आदमी। अपनी उस अटपटी स्थिति में सुनील के मुकाबले में वो बहुत जल्दी संभला। वेल वेल वेल, एकाएक उसके चेहरे पर उसकी फ़ेमस मुस्कुराहट पैदा हुई। हुई I am damned if it is not mister Sunil, the great journalist. आप इस वक्त यहाँ कैसे भगवान? सुनील वितृष्णापूर्ण स्वर में बोला। यही सवाल अगर मैं तुमसे पूछूँ तो? महंत पूर्ववत मुस्कुराता हुआ बोला। मैं यहाँ इस कमरे के मालिक से मिलने आया था। मालिक से या मालकिन से? मालकिन से। इतनी रात गए? हाँ। क्या वो भीतर है? नहीं। लेकिन तुम भीतर थे, अभी भी भीतर हो। मैं जब यहाँ आया था तो मैंने दरवाज़ा खुला पाया था। मैंने सोचा बाहर गलियारे में खड़े होने के स्थान पर भीतर इंतज़ार करता हूँ। दरवाज़ा भीतर से बंद करके? हाँ, कोई ऐतराज? नहीं, मुझे भला कोई ऐतराज क्यों होने लगा? अब आप फर, फरमाइए, आप कैसे आए? मेरा तुम्हें यह बताना ज़रूरी है क्या? कतई नहीं, लेकिन आपके कुछ ना बताने की सूरत में मेरा पुलिस को कुछ बताना ज़रूरी हो जाएगा। पुलिस को? जी हाँ, पुलिस को। आपने एकदम ठीक सुना है। मुझे मालूम है बुढ़ापे ने अभी आपके कानों पर असर नहीं किया है। वैसे भी नौजवान बीवी के पति पर तो सुना है फिर से जवानी आ जाती है। पुलिस को क्या बताओगे तुम? यही कि आप आधी रात को चोरों की तरह उस युवती के कमरे तक पहुँचे थे, सेंट्रल पार्क में जिसकी लाश पड़ी पाई गई थी। महंत बुरी तरह चौंका। किसकी लाश पड़ी पाई गई है सेंट्रल पार्क में? उसने पूछा। किरण भार्गव की, जो अपने जीवन काल में इस कमरे में रहती थी और जिससे इतनी रात गए आप चोरों की तरह मिलने आए हैं। चोरों की तरह? हाँ बैरिस्टर साहब, मुझे मालूम है कि आप रिसेप्शन से होकर नहीं आए हैं, आप पिछवाड़े के किसी रास्ते से भीतर आई हैं। तुम्हें कैसे मालूम? मेरे पास अलादीन का जादुई चिराग है। फिर भी फिर भी क्या? आप कहिए कि मैं झूठ बोल रहा हूँ? महंत चुप रहा। वो कुछ क्षण विचारपूर्ण मुद्रा बनाए खामोश खड़ा रहा और फिर बोला, क्या यह सच बात है कि किरण भार्गव का कत्ल हो गया है? जी हाँ। फिर मैं अपने यहाँ मौजूदगी ज़रूरी नहीं समझता। और वो वापस जाने को घूमा। ठहरिए, सुनील कर्कश स्वर में बोला। वो ठिठका। आपने अभी मुझे ये नहीं बताया है कि आप यहाँ कैसे तशरीफ़ लाए थे।
My dear boy, तुम अभी उस युवती के कमरे के भीतर मौजूद थे, जिसका कि तुम्हारे अपने कथनानुसार कत्ल हो चुका है। अगर तुम पुलिस को मेरे बारे में कुछ बता सकते हो तो मैं भी पुलिस को तुम्हारे बारे में कुछ बता सकता हूँ। सो देयर. लेकिन और सुनील, अगर तुम मुझसे कुछ पूछना ही चाहते हो तो वो यहाँ से कहीं और चलकर भी पूछ सकते हो। अभी एकाएक पुलिस यहाँ पहुँच गई तो सोचो कितनी बुरी बात होगी। किसके लिए? हम दोनों के लिए। मैं आपकी जात पहचानता हूँ जनाब। एक बार यहाँ से निकल जाने के बाद आप तो इस बात से ही मुकर जाएँगे कि आपने कभी यहाँ कदम भी रखा था। लेकिन my dear boy, I am not your dear boy. तुम मुझे यहाँ रोके भी तो नहीं रख सकते, तुम्हें तो ऐसा कोई अधिकार नहीं है। सुनील खामोश रहा। मैं यहाँ से जा रहा हूँ, अगर मुझसे कोई बात करना चाहते हो तो मेरे पीछे पीछे आ जाओ। और वो दोबारा वापस घूमकर वहाँ से चल दिया। सुनील एक क्षण हिचकिचाया, फिर उसने कमरे के भीतर की बत्ती बंद की, दरवाजे को भी बाहर से बंद किया और महंत के पीछे लपका। महंत लिफ्ट में दाखिल हुआ तो सुनील भी उसके साथ लिफ्ट में सवार हो गया। लिफ्ट नीचे पहुँची। महंत बड़ी शान से चलता हुआ होटल के मुख्य द्वार से बाहर निकला, लेकिन फिर भी सुनील को पूरा विश्वास था कि वो आया मुख्य द्वार के रास्ते नहीं था। रिसेप्शन पर खड़े खोसला ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, लेकिन सुनील को रिसेप्शन पर ठिठकता ना पाकर उसने होंठ भींच लिए। सुनील महंत के साथ होटल की इमारत से बाहर निकल आया। महंत कंपाउंड में पेड़ के नीचे ठिठका। उसने अपने कोट की ऊपरली जेब से एक लंबा सिगार निकाला और यूं उसे सुलगाने की क्रिया में रत हो गया जैसे वो कोई निहायत पेचीदा काम था। सुनील ने भी अपना लकी स्ट्राइक का पैकेट निकाला और लापरवाही से एक सिगरेट सुलगा लिया। बैरिस्टर साहब, वो पहले कश का ढेर सारा धुआं उगलता हुआ बोला, अगर आपने कुछ कहा है तो मैं सुन रहा हूं। सुनील, महंत गंभीर स्वर में बोला, ये सच बात है ना कि किरण भार्गव का कत्ल हो गया है? सच बात है, सुनील बोला, और ये सवाल दस मिनट के वक्फे में तीसरी बार पूछा है आपने। क्या बात है, वो लड़की आपको इतनी ही अजीज थी कि आपका उसकी मौत की बात पर विश्वास करने को जी नहीं चाह रहा। ये बात नहीं है सुनील। तो फिर क्या बात है? मरी कैसे वो? किसी ने उसके पेट में चाकू घोंप दिया। सेंट्रल पार्क में? हाँ। ऐसा तो नहीं कि कत्ल कहीं और हुआ हो और उसकी लाश वहाँ लाकर फेंक दी गई हो? नहीं, हालात से यही मालूम होता है कि कत्ल वहीं हुआ था जहाँ की उसकी लाश पाई गई थी। कमाल है, इतनी रात वो अकेले सेंट्रल पार्क में क्या कर रही थी?
जरूरी नहीं कि वो वहां अकेली रही हो, और कोई नहीं तो कम से कम हत्यारा तो उसके साथ रहा ही होगा। हम्म, ये बात कि लड़की इंपीरियल होटल में रह रही थी, जरूर उसके पर्स में से बरामद किन्हीं कागजात से मालूम की जा सकी होगी। लड़की का पर्स उसकी लाश के पास बरामद नहीं हुआ है। कमाल है, पर्स कहाँ गया? क्या मालूम कहाँ गया। जरूर हत्यारा साथ ले गया होगा। हाँ, हो सकता है। तुम पुलिस से पहले इंपीरियल कैसे पहुंच गए? पुलिस अभी तफ्तीश से फारिग नहीं हुई थी। मेरा तफ्तीश से कोई मतलब नहीं था, इसलिए मैं पहले यहां पहुंच गया। लेकिन तुम्हें मालूम कैसे हुआ कि लड़की यहां ठहरी हुई थी? मैंने अंदाजा लगाया था। अंदाजा कैसे? उसके कपड़ों पर मुझे विशालगढ़ के एक दर्जी का लेबल लगा हुआ दिखाई दिया, जिससे मुझे यह संभावना दिखाई दी कि लड़की राजनगर में परदेसी थी। फिर मैंने आधी रात को सेंट्रल पार्क में उसकी मौजूदगी से अंदाजा लगाया कि वो पड़ोस के ही किसी होटल में ठहरी हुई होगी। फिर उसके रख रखाव को ध्यान में रखते हुए मुझे आस पड़ोस का यही होटल उसके रहने के काबिल लगा। मैंने यहाँ आकर उसका हुलिया बयान करके उसके बारे में पूछा तो मुझे मालूम हुआ कि लड़की का नाम किरण भार्गव था और वो विशालगढ़ से ही यहाँ आई थी। ब्रावो, महंत प्रशंसात्मक स्वर में बोला, that's like a very clever boy, you do get around mister Sunil. अब बराए मेहरबानी सवाल पूछने बंद कीजिए महंत साहब, और जवाब देने की तरफ तवज्जो दीजिए। क्या पूछना चाहते हो? आपको मालूम है मैं क्या पूछना चाहता हूं। महंत ने सिगार का एक लंबा कश लगाया। आप लड़की को कैसे जानते हैं? माय डियर बॉय, मैंने कब? I am not your dear boy, I told you already. Yes yes you did, लेकिन मैंने कब कहा कि मैं लड़की को जानता हूं? तो फिर आप उससे मिलने के लिए यहां कैसे पहुंच गए, और वो भी आधी रात को? इत्तेफाक से मुझे अभी यहां आने की फुर्सत मिली। मैं बहुत बिजी आदमी हूं, रिमेंबर। किस्सा क्या है महंत साहब? लड़की मेरे विशालगढ़ के एक दोस्त की परिचित है। उसने मुझे चिट्ठी लिखकर लड़की के बारे में बताया था कि राजनगर में उसे कानूनी मशवरे की जरूरत थी और ये कि अगर वो कभी मुझसे संपर्क स्थापित करे तो मैं उसकी मदद करूं। लड़की ने आज मेरी गैर हाजिरी में मेरे घर पर फोन किया था और मेरी पत्नी को बताया था कि उसका नाम किरण भार्गव था। वो विशालगढ़ से आई थी। वो राजनगर के इंपीरियल होटल के कमरा नंबर 507 में ठहरी हुई थी और ये कि वो मुझसे मिलना चाहती थी। मैंने क्लब से लौटते समय सोचा कि मैं लड़की से मिलता चलता हूं और फिर मैं यहां पहुंच गया।
आपने होटल के पिछवाड़े के रास्ते से दाखिल होकर चोरों की तरह लड़की के कमरे तक पहुंचना क्यों जरूरी समझा? कौन कहता है कि मैंने ऐसा किया है? मैं कहता हूं। तुम्हें वहम हुआ है बरखुरदार। अच्छी बात है, वहम ही सही। आप मुझे अपने विशालगढ़ के उस दोस्त का नाम बता सकते हैं जिसने किरण भार्गव की आपसे सिफारिश की थी? बता सकता हूं, क्यों नहीं बता सकता, लेकिन मैं बताना जरूरी नहीं समझता। सुनील महंत को घूरने लगा, लेकिन महंत के हाव भाव से ऐसा नहीं लगा जैसे सुनील के घूरने की परवाह हो। सुनील ने एक गहरी सांस ली और बोला, शुक्र मनाइए बैरिस्टर साहब। किस बात का? महंत भवें उठाकर बोला कि किरण भार्गव के कमरे में आपको मैंने पकड़ा, पुलिस ने नहीं। My dear boy, एक ही फिक्रे में कितनी गलत बातें कह दी तुमने। किरण भार्गव के कमरे में मैंने कभी कदम नहीं रखा था, उसके कमरे में तो तुम घुसे बैठे थे और तुमने मुझे पकड़ा नहीं था। पकड़े तो चोर उचक्के जाते हैं, मैं कोई चोर उचक्का नहीं। उन्नीस बीस का ही फर्क होगा। क्या कहा? वही जो आपने सुना, और उससे आगे ये कहा कि ज्यादा स्मार्ट बनने की कोशिश मत कीजिए। पिछली बार को याद कर लीजिए, जब आपकी ओवर स्मार्टनेस की वजह से आपका पुलंदा बंधते बंधते बचा था। पुलंदा? नमस्ते। सुनील आगे बढ़ा। सुनो। सुनील ठिठका। तुम कहते हो कि लड़की की हत्या पीठ में चाकू लगने से हुई थी। हाँ। जब लाश बरामद हुई भी तो चाकू लाश की पीठ में ही था क्या? नहीं, चाकू लाश की पीठ में भी नहीं था और घटनास्थल पर भी बरामद नहीं हुआ था। और लड़की का पर्स भी पता नहीं कहाँ गया। क्या बात है, पर्स की बड़ी चिंता हो रही है आपको? महंत केवल मुस्कुराया। बैरिस्टर साहब, एक अच्छे शहरी की तरह अब आपको खुद ही पुलिस के पास पहुंच जाना चाहिए। वो किस लिए? लाश के शिनाख्त नहीं करने के लिए। लेकिन मैं तो लाश के शिनाख्त नहीं कर सकता। किरण भार्गव की मैंने जिंदगी में कभी सूरत नहीं देखी। क्या कहने, सुनील व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला। मैं सच कह रहा हूं। फिर भी आप लड़की के बारे में कुछ तो जानते ही हैं। आपके बयान से पुलिस को केस की तफ्तीश में काफी मदद मिल सकती है। जरूर मिल सकती होगी, लेकिन मैं कोई वॉलंटियर तो नहीं। अगर पुलिस को मेरी मदद की जरूरत है तो वो मेरे पास आ जाए। ऐसा ही होगा। क्या मतलब? कल के ब्लास्ट के माध्यम से पुलिस को आपकी हद प्राण से गोपनीय मुलाकात की कोशिश की मालूमात हुए बिना नहीं रहेगी।
तुम इतनी मामूली बात को अखबार में छापोगे? ये मामूली बात नहीं है बैरिस्टर साहब। ठीक है, जो मुनासिब समझना करना, लेकिन एक बात याद रखना। क्या? मैं अपने मान सम्मान को बड़ी अहमियत देता हूं। अगर ब्लास्ट में मेरा कोई उल्टा सीधा जिक्र आया तो मैं तुम पर और तुम्हारे मालिक पर मानहानि का बड़ा तगड़ा दावा ठोकूंगा। क्या आप मुझे धमकी दे रहे हैं? धमकी नहीं, महंत सहज भाव से बोला, वार्निंग दे रहा हूं, वार्निंग। और फिर वो एकाएक घूमा और लंबे डग भरता हुआ आगे बढ़ गया। सुनील कुछ क्षण वहीं ठिठका खड़ा रहा। फिर उसने सिगरेट का आखिरी कश लगाकर उसे एक और फेंक दिया और वापस होटल में दाखिल हो गया। लॉबी में बने एक टेलीफोन बूथ में जाकर उसने फिर रॉय को फोन किया। दादा, रॉय के लाइन पर आते ही सुनील बोला, that far fetched thing has hit the bull's eye. तुक्का मारकर गया। लड़की की शिनाख्त हो गई है। अच्छा? हाँ, और ये बात अभी पुलिस को भी मालूम नहीं है कि लड़की कौन है। कल ब्लास्ट नगर का इकलौता अखबार होगा जिसमें लड़की की असलियत के बारे में छपा होगा। वेरी गुड, कौन है वो? उसका नाम किरण भार्गव है और वो इंपीरियल के कमरा नंबर 507 में ठहरी हुई थी। वो विशालगढ़ की ही रहने वाली निकली है और बैरिस्टर मंगलदास महंत से शर्तिया उसका कोई रिश्ता है। हालांकि महंत इस बात से इनकार कर रहा है। ये महंत वाली बात क्या हुई, जरा विस्तार से कहो। उत्तर में सुनील ने महंत के इंपीरियल में आगमन और उसके साथ हुए अपने वार्तालाप की सारी कथा दोहरा दी। That's a good news, Roy संतुष्ट स्वर में बोला। और और मुझे मालूम हुआ है कि मरने वाली ने आज शाम होटल में पहुंचने के बाद आदर्श नगर की एक किसी रुक्मणी देवी के यहां भी फोन किया था, लेकिन रुक्मणी देवी ऐसी कोई फोन कॉल वहां आई होने से इनकार करती हैं। इत्तेफाक से अभी एक दो घंटे पहले उसकी कोठी में चोरी भी हुई है। मैं फौरन वहां जा रहा हूं। वहां से कोई जानकारी हाथ लगेगी तो मैं खबर करूंगा। अब उसमें हड़बड़ी मचाने की जरूरत नहीं सुनील, पेपर प्रेस में जाने वाला है, अब और वक्त नहीं है। मैं हासिल जानकारी ही प्रेस में दे रहा हूं। रुक्मणी देवी के यहां से जो कुछ तुम्हें मालूम होगा उसका आज के पेपर में जा पाना संभव नहीं। Oh, so you take it easy Sunil. Okay. Sunil ने रिसीवर वापस हुक पर टांग दिया।
डेढ़ बजे के करीब सुनील आदर्श नगर पहुंचा। दस नंबर कोठी तलाश करने में उसे कोई दिक्कत नहीं हुई। उसने देखा कि कोठी के कंपाउंड में रोशनी थी और भीतर भी कई खिड़कियों में रोशनी दिखाई दे रही थी। वो फाटक ठेल कर कंपाउंड में दाखिल हुआ। ड्राइव वे में एक फोर्ड फॉल्कन खड़ी देखकर वो ठिठका। उससे बड़ी गौर से उसके चारों पहियों का मुआयना किया। सेंट्रल पार्क में लाश के पास जिस विदेशी कार के टायरों के निशान उसने देखे थे, वो सरासर सामने खड़ी कार के पहियों द्वारा बने हो सकते थे। ट्रेडिंग का पैटर्न बिल्कुल वही था। सामने का बाईं ओर का टायर एक जगह से थोड़ा कटा हुआ था और सुनील को पार्क की मिट्टी में उस कटे हुए भाग द्वारा छोड़ी गई छाप साफ दिखाई दी थी। उस कार को देखकर जहां सुनील खुश हुआ, वहीं उसे अफसोस भी हुआ कि वो वहां पहले क्यों नहीं पहुंचा। उस केस में वो पुलिस से कई कदम आगे था। पुलिस अभी लाश की शिनाख्त तक नहीं कर पाई थी और वो इत्तेफाक से उस कार को भी तलाशने में कामयाब हो गया था, जो घटनास्थल पर अपनी मौजूदगी की कहानी खुद अपने मुंह से कह रही थी। उसके लिए ये अफसोस की बात थी कि इतनी महत्वपूर्ण खबर रोज के अखबार में नहीं जा सकती थी। सुनील ने कोठी में मुख्य द्वार पर जाकर कॉल बेल बजाई। दरवाजा खुद रुक्मणी देवी ने खोला। सुनील ने उसे अपना परिचय दिया और उसे याद दिलाया कि उसी ने थोड़ी देर पहले टेलीफोन पर बात की थी। रुक्मणी देवी उसे कोठी के ड्राइंग रूम में ले आई। वहां कीर्ति, रश्मि और अनिल बैठे हुए थे। रुक्मणी देवी ने सबसे सुनील का परिचय करवाया। सुनील ने सबका अभिवादन किया। पता नहीं क्या होता जा रहा है इस शहर को, रुक्मणी देवी असहाय भाव से गर्दन हिलाती हुई बोली। चोरी डकैती तो आम बातें हो गई हैं। जान और माल की हिफाजत की हुकूमत की तरफ से कोई गारंटी नहीं रही। सुनील ने चिंतित भाव से सहमति में सिर हिलाया। तुम टेलीफोन पर किसी कत्ल का भी जिक्र कर रहे थे? जी हाँ, सेंट्रल पार्क में किरण भार्गव नाम की एक नौजवान लड़की का कत्ल हो गया है। सेंट्रल पार्क यहां से कितनी दूर है? एकाएक कीर्ति ने पूछा। कोई तीन किलोमीटर, सुनील तनिक सक पकाए स्वर में बोला। क्या आपको नहीं मालूम? कीर्ति इस शहर में एकदम नई है, उत्तर रुक्मणी देवी ने दिया। ये सिंगापुर से आज ही पहली बार यहां आई है। आई सी, लेकिन सुनील कीर्ति की तरफ घूमा। आपने फासले के बारे में क्यों पूछा? यूं ही, कीर्ति धीरे से बोली, कोई खास वजह नहीं। सुनील ने गौर से उसके चेहरे को देखा। आप, सुनील रश्मि की तरफ घूमा। चोरी के बारे में बताइए, क्या हुआ था?
मैं अपने कमरे में सोई पड़ी थी। रश्मि ऐसे तिक्त स्वर में बोली, जैसे एक ही बात बार बार दोहराकर तंग आ चुकी हो। एकाएक मेरी नींद खुल गई और मैंने महसूस किया कि कमरे में कोई था। फिर मुझे बेडरूम के एक कोने में लगी मेज के पास एक साया दिखाई दिया। मैंने आतंकित होकर चीखने लगी। मेरे चीखते ही चोर खिड़की से बाहर कूदकर वहां से भाग गया। क्या खिड़की खुली थी? शीशे वाली खिड़की खुली थी, लेकिन जाली वाली बंद थी। बाद में मैंने देखा था कि जाली कटी हुई थी। यानी कि चोर ने पहले बाहर से जाली काटी थी और फिर भीतर हाथ डालकर चिटकनी खोल दी थी। जाहिर है। फिर फिर सारा घर मेरे बेडरूम में इकट्ठा हो गया। उसके बाद ही मेरी जान में जान आई। हम्म, चोरी क्या गया है? एक नेकलेस। कितनी कीमत रही होगी उसकी? रश्मि ने अपनी मां की तरफ देखा। दस हजार रुपए से कम का तो वो हरगिज नहीं था, रुक्मणी देवी बोली। क्या मैं आपका बेडरूम देख सकता हूं? सुनील रश्मि से बोला। पुलिस सुबह फिर आने वाली है। इस बार भी उत्तर रुक्मणी देवी ने ही दिया। उन्होंने कहा है कि किसी चीज को छुआ ना जाए और ना ही किसी को भीतर दाखिल होने दिया जाए। मेरी ना किसी चीज को छूने का इरादा है और ना भीतर दाखिल होने का, सुनील बोला। मैं दरवाजे पर से ही एक निगाह भीतर डाल लेना चाहता हूं। फिर ठीक है, आइए। सुनील रुक्मणी देवी के साथ हो लिया। परिवार के बाकी तीन सदस्य भी उनके पीछे पीछे चल दिए। रुक्मणी देवी ने रश्मि के बेडरूम का दरवाजा खोला और भीतर की बत्ती जला दी। सुनील की निगाह पैन होती हुई सारे कमरे में घूम गई। एक क्षण के लिए वो जाली वाली खुली खिड़की पर ठिठकी और फिर मेज के पास नीचे फर्श पर गिरे उस दराज पर आकर स्थिर हो गई, जिसके भीतर का सामान उसके इर्द गिर्द फर्श पर बिखरा पड़ा था। क्या नेकलेस इस दराज में था? सुनील ने पूछा। नेकलेस जेवरों के डिब्बे में था और वो डिब्बा दराज में था, रुक्मणी देवी ने बताया। क्या बाकी जेवरात सलामत हैं? हाँ। ये अजीब बात नहीं कि चोर डिब्बा लेकर ही नहीं चलता बना। उसने डिब्बे में से केवल एक नेकलेस निकाला। शायद डिब्बा खोलने से पहले उसे मालूम नहीं था कि भीतर जेवरात थे। उसे खोलने पर अभी उसने भीतर से नेकलेस ही उठाया था, तो शायद रश्मि की नींद खुल गई थी और ये चीखने लगी थी। तभी चोर डिब्बा फेंक कर भाग खड़ा हुआ होगा।
हो सकता है, सुनील बोला। फिर वो रश्मि से संबोधित हुआ, आप बत्ती तो बुझाकर सोती होंगी ना? हाँ, रश्मि नर्वस भाव से बोली। क्या चोर अंधेरे में ही भागा था? हाँ। बत्ती कब जलाई थी आपने? जब चोर यहाँ से भाग चुका था और बाहर से दरवाजा पीटा जाने लगा था। क्या आपको जाली काटे जाने की आवाज सुनाई नहीं दी थी? नहीं, मुझे तो चोर की आहट तभी मिली थी जब वो कमरे के भीतर घुस आया था। क्या आप मेज की दराज को ताला लगाकर नहीं रखती? ताला मैं लगाकर रखती हूँ, लेकिन कल पता नहीं कैसे मैं ताला लगाना भूल गई थी। चोर के लिए तो आपकी ये भूल बड़ी फायदेमंद साबित हुई। रश्मि ने उत्तर नहीं दिया। क्या आपके पास चोरी गए नेकलेस की कोई तस्वीर है? नहीं, रश्मि बोली, जेवरों की तस्वीरें कौन खिंचवाता है? मेरा मतलब था कि शायद आपके पास अपनी कोई ऐसी तस्वीर हो जिसमें आप ये नेकलेस पहने हुए हो। रश्मि कुछ क्षण सोचती रही और फिर अपनी मां से बोली, मम्मी, तुम्हारी एल्बम में मेरी एक तस्वीर है। क्या वो तस्वीर मैं देख सकता हूँ? रुक्मणी देवी एक क्षण हिचकिचाई और फिर बोली, मैं आती हूँ। वो वहां से रुखसत हो गई। आइए, अनिल बोला, ड्राइंग रूम में चलकर बैठे। ये दरवाजा, सुनील गलियारे के सिरे पर मौजूद एक दरवाजे की तरफ संकेत करता हुआ बोला, कहाँ खुलता है? बाहर, अनिल ने बताया, कोठी के पहलू में। इस बेडरूम की जाली कटी खिड़की के बगल में कहीं? हाँ, मेरा भी यही ख्याल था। फिर सुनील ने बिना किसी से कुछ पूछे आगे बढ़कर वो दरवाजा खोला और कोठी से बाहर कदम रखा। वो सावधानी से खिड़की के समीप पहुंचा। उसने देखा खिड़की के नीचे की जमीन कच्ची और नर्म थी, लेकिन वो एकदम सपाट थी। वो बड़े अर्थपूर्ण ढंग से गर्दन हिलाता हुआ वापस लौटा। सब लोग वापस ड्राइंग रूम में आ गए। तभी रुक्मणी देवी अपने हाथ में एक बड़ी सी एल्बम लिए वहां पहुंची। उसने एल्बम को एक स्थान से खोलकर भीतर लगी एक तस्वीर सुनील को दिखाई। सुनील ने देखा वो तस्वीर किसी पार्टी की मालूम होती थी। कई लोगों की पृष्ठभूमि में नेकलेस झिलमिला रहा था। तस्वीर काफी बड़ी थी, इसलिए उसमें नेकलेस की हर बारीकी नुमायां हो रही थी। ये तस्वीर आप हमें दे सकती हैं? सुनील ने पूछा। किस लिए? रुक्मणी तनिक संदिग्ध भाव से बोली।
इसमें से नेकलेस वाला हिस्सा एनलार्ज कराकर हम अपने अखबार में छापेंगे। लेकिन मैं तस्वीर बहुत जल्दी आपको वापस कर जाऊंगा। ठीक है। रुक्मणी देवी ने तस्वीर को एल्बम में लगे चारों किनारों से अलग किया और उसे सुनील को सौंप दिया। शुक्रिया, सुनील कृतज्ञ भाव से बोला। अब मैं किरण भार्गव के बारे में आपसे एक बार फिर सवाल करना चाहता हूं। मुझे पक्के तौर पर मालूम हुआ है कि आज शाम आठ बजे के बाद किसी समय इंपीरियल होटल के 507 नंबर कमरे में ठहरी किरण भार्गव नाम की विशालगढ़ से आई युवती ने आपकी कोठी के नंबर पर टेलीफोन किया था। मैं पहले ही कह चुकी हूं, रुक्मणी देवी बोली, कि ऐसा कोई टेलीफोन नहीं आया था। यानी कि आपके यहां विशालगढ़ के किरण भार्गव को कोई नहीं जानता? जानना तो दूर, हम में से किसी ने कभी ये नाम सुना तक नहीं है। कौन ये लड़की? ये वही लड़की है जिसकी लाश आज रात पार्क में पाई गई है। मैं किरण भार्गव के बारे में आप लोगों से बार बार सवाल इसलिए कर रहा हूं क्योंकि हो सकता है कि उसके कत्ल में और आपके यहां हुई चोरी में कोई रिश्ता हो। हमें उस लड़की की कोई वाकफियत नहीं। शायद उसने टेलीफोन पर आप में से किसी से बात तो की हो, लेकिन अपना नाम कुछ और बताया हो। किसी ने कोई उत्तर नहीं दिया। सुनील की पैनी निगाह सबसे सबके चेहरों पर फिर गई। ओके, सुनील गहरी सांस लेकर बोला, अब एक आखिरी सवाल और पूछने की इजाजत दीजिए। सबकी प्रश्न सूचक निगाहें सुनील की ओर उठी। बाहर जो फोर्ड फॉल्कन खड़ी है, सुनील ने पूछा, क्या वो आपकी है? वो गाड़ी मेरी है, कीर्ति ने तनिक हड़बड़ाकर उत्तर दिया। आई सी, आप आज ही यहां पहुंची है ना? जी हाँ। यहां पहुंचने के लिए रास्ते में क्या आप सेंट्रल पार्क से भी गुजरी थी? मुझे नहीं मालूम कि सेंट्रल पार्क कौन सा है और कहाँ है, लेकिन इतना मुझे मालूम है कि मैं यहां आते समय किसी पार्क से नहीं गुजरी थी। क्या यहां आने के बाद आप पार्क में गई थी? यहां आने के बाद से मैंने यहां से बाहर कदम नहीं रखा है। या आपकी गाड़ी कोई और लेकर गया हो? कीर्ति मुंह से कुछ नहीं बोली, लेकिन एकाएक उसके चेहरे पर भारी बेचैनी के भाव उभरे। कीर्ति की गाड़ी कोई लेकर नहीं गया था, रुक्मणी देवी ने तीखे स्वर में जवाब दिया। इसने गाड़ी जहां लाकर खड़ी की थी वो अभी भी वहीं खड़ी है। हमारे पास अपनी गाड़ी है। मैंने या मेरे बच्चों में से किसी को अगर कहीं जाना होगा तो हम अपनी गाड़ी भी तो निकाल सकते थे। लेकिन आंटी, क्या?
कुछ नहीं, कीर्ति ने बेचैनी से पहलू बदला और दांत भींच लिए। सुनील ने बड़ी गौर से कीर्ति की तरफ देखा, लेकिन कीर्ति निगाहें चुराने लगी। मुझे विदेशी गाड़ियों का बहुत शौक है, सुनील सहज भाव से कीर्ति से बोला। क्या मैं एक मिनट आपकी फोर्ड फॉल्कन देख सकता हूं? कीर्ति ने संशक भाव से रुक्मणी देवी की तरफ देखा। रुक्मणी देवी के चेहरे पर कोई भाव नहीं आया। आइए, एकाएक कीर्ति निर्णयात्मक स्वर में बोली। सुनील अपने स्थान से उठा। उसने सबका अभिवादन किया और कीर्ति के साथ हो लिया। दोनों कोठी से बाहर कार के पास पहुंचे। कीर्ति जी, सुनील धीमे स्वर में बोला, अपनी गाड़ी के बारे में आप कुछ छुपा रही हैं। कीर्ति खामोश रही। देखिए, एक बात की तो गारंटी है, आपकी गाड़ी सेंट्रल पार्क की सैर तो शर्तिया करके आई है और अगर आप शाम को ही राजनगर पहुंची हैं तो ये सैर हुई भी आपके यहां आने के बाद ही है। अब ये बात दूसरी है कि गाड़ी आप ना लेकर गई हो, रुक्मणी देवी के परिवार का कोई और सदस्य लेकर गया हो। मैं सेंट्रल पार्क नहीं गई, मेरा वहां क्या काम? तो कोई और गया होगा। यहां से सेंट्रल पार्क के फासले के बारे में आपने जो कहा था उससे भी लगता है कि कोई खास बात है जो आप छुपा रही हैं। मैं अपनी आंटी के परिवार के लिए असुविधा का कारण नहीं बनना चाहती। ये परिवार असुविधा में तो आपके कारण बने बिना भी पड़ने वाला है। क्यों? क्योंकि नेकलेस की चोरी की जो कहानी ये लोग सुना रहे हैं वो सरासर झूठी है। मेरा दावा है कि यहां कोई चोरी नहीं हुई है। जी? जी हाँ, ये इनसाइड जॉब है। घर का कोई आदमी या सारे जने मिलकर चोरी का केवल ड्रामा स्टेज कर रहे हैं। आप कैसे कह सकते हैं ये? मेरे कुछ कहने की जरूरत ही नहीं है। हालात पुकार पुकार कर अपनी कहानी खुद कह रहे हैं। खिड़की की जाली साफ दिखाई दे रहा है कि भीतर की तरफ से काटी गई है। बाहर खिड़की के नीचे की जमीन कच्ची और नर्म है, लेकिन वहां किसी के पैरों के निशान नहीं। चोर को पहले से ही पता था कि जेवर कमरे में कहाँ रखे हैं, इसलिए अंधेरे में वो सीधा मेज की तरफ बढ़ा और वहां पहुंचकर भी उसने केवल वही दराज खोला जिसमें जेवरों का डिब्बा था। फिर चोर ऐसा बेवकूफ था कि सारे जेवर चुराने के स्थान पर उसने उनमें से केवल एक नेकलेस ही चुराया। ये लोग यहाँ की पुलिस को बेवकूफ समझते हैं, लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि पुलिस बेवकूफ नहीं है। वे लोग सुबह फिर वापस आने के लिए कहकर गए हैं। इसी से साबित होता है कि उन्हें दाल में कुछ काला दिखाई दे रहा है।
कमाल है, इन्हें क्या जरूरत पड़ी थी नेकलेस की चोरी की झूठी कहानी प्रचारित करने की? कोई तो जरूरत होगी ही कीर्ति। बहरहाल जो कुछ किया गया है बड़ी नासमझी से किया गया है। हम्म, क्या आपने देखा है वो नेकलेस? डिनर के दौरान नेकलेस का जिक्र तो आया था। आंटी ने बताया था कि वो उस ऐतिहासिक नेकलेस की नकल थी जो कभी मलिका नूर जहां पहना करती थी। उसने रश्मि को खास तौर से हिदायत दी थी कि सुबह रश्मि वो नेकलेस मुझे जरूर दिखाए। दरअसल ये लोग मुझ पर अपनी संपन्नता का रौब गांठना चाहते हैं। अनिल के बारे में क्या ख्याल है आपका? किस सिलसिले में? क्या ऐसा हो सकता है कि अपनी बहन का नेकलेस उसने चुरा कर बेच दिया हो या गिरवी रख दिया हो? आज जब उसके अपनी मां को रश्मि को कहते सुना कि अगली सुबह वो उसकी पोल खुल जाने वाली थी, इसलिए उसी ने नेकलेस की चोरी का ये ड्रामा स्टेज किया हो। इस बारे में मैं क्या कह सकती हूं? मैं तो जानती नहीं कि वो कैसा लड़का है। खैर जाने दीजिए, मैं खुद चेक करवाऊंगा। अनिल को ये लड़का मुझे बहुत घुन्ना लग रहा है। वैसे भी मैंने अक्सर देखा है कि मां पर आश्रित लड़के बिगड़े हुए ही होते हैं। अपनी एडवांटेज के लिए घर में चोरी चकारी की इस तरह की हरकत से उन्हें कोई परहेज नहीं होता। वो खामोश रही। अब आप बराए मेहरबानी कार के बारे में सच सच बताइए कि क्या माजरा है। मिस्टर सुनील, मैंने पहले ही अर्ज किया है कि मैं अपनी आंटी के परिवार के लिए असुविधा। वो मैंने सुना है, सुनील बेसब्रेपन से बोला, लेकिन आप ये भूल रही हैं कि ये एक कत्ल का मामला है। जो बात आप छुपा रही हैं, बाद में अगर किसी और तरीके से वो पुलिस को मालूम हो गई तो वो आंटी के परिवार के लिए कहीं ज्यादा असुविधा का कारण बन सकती है और हो सकता है आपके लिए भी। मेरे लिए क्यों? वो हड़बड़ाई। क्योंकि शायद आप ये साबित ना कर सकें कि आप कार लेकर सेंट्रल पार्क नहीं गई थी, जबकि पुलिस ये साबित कर सकती है कि आपकी कार न केवल सेंट्रल पार्क गई थी बल्कि घटनास्थल पर लाश के पास तक गई थी। कैसे? आपकी कार के पहियों के विशिष्ट निशान पुलिस को घटनास्थल पर लाश के पास बने मिले हैं। ओह, तो अब क्या कहती हैं आप? मैं सेंट्रल पार्क नहीं गई, वो नर्वस भाव से बोली। मैं तो एक बार यहां कदम रखने के बाद कहीं भी नहीं गई।
लेकिन आपकी कार कोई और लेकर गया था और ये बात आपको मालूम है। उसने सहमति में सिर हिलाया। क्या किस्सा है, साफ साफ कहिए। कीर्ति ने बड़े कठिन स्वर में पिछली रात को अपनी कार वहां से ले जाई जाने से संबंधित सारी कहानी कह सुनाई। सेंट्रल पार्क के यहां से फासले के बारे में मैंने इसलिए पूछा था, अंत में वो बोली, क्योंकि कार के लौटने के बाद उसका स्पीडोमीटर देखकर मुझे मालूम हुआ था कि कार यहां से ले जाई जाने के बाद केवल छह किलोमीटर चली थी। ये बात और भी साबित करती है कि कोई आपकी कार पर सेंट्रल पार्क गया था, सुनील ने कहा। कीर्ति ने सहमति में सिर हिलाया। आपने वाकई कार ले जाने वाले की सूरत नहीं देखी थी, या ये भी आप अपनी आंटी के परिवार को असुविधा से बचाने के लिए कह रही हैं? नहीं, ये बात नहीं। मैं वाकई कार ले जाने वाले की सूरत नहीं देख पाई थी। बाहर इतना अंधेरा था कि मैं ये तक नहीं जान पाई थी कि कार ले जाने वाला कोई पुरुष था या स्त्री। लेकिन था वो कोई घर का ही आदमी? हाँ, ये मैंने साफ देखा था कि वो घर से ही निकला था और वापस आकर घर में ही दाखिल हुआ था। आई सी। कार से संबंधित कोई और बात? उत्तर में कीर्ति ने इंकार में सिर हिलाया। ओह, कम ऑन मिस्टर सुनील, वो विचलित स्वर में बोली, वो लड़की जिसका खून हुआ है उससे संबंधित एक बात है। कहीं आप ये तो नहीं कहना चाहती कि किरण भार्गव ने आपको टेलीफोन किया था? नहीं नहीं, ये बात नहीं। मैं उस लड़की को कतई नहीं जानती। वो भला मुझे क्यों फोन करती? और फिर राजनगर में तो मुझे कोई जानता भी नहीं। तो फिर मेरे पास मेरे पास हाँ हाँ बोलिए। मेरे पास किरण भार्गव का पर्स है। क्या? सुनील चौंका। वो पर्स मुझे अपनी कार में पड़ा मिला था। कार के यहां लौटने के बाद उसको ताला लगाने तथा स्पीडोमीटर की रीडिंग पढ़ने की नीयत से जब मैं नीचे आई थी तो कार की अगली सीट पर मैंने एक जनाना पर्स पड़ा देखा था। लेकिन आपको यह कैसे मालूम है कि वो पर्स किरण भार्गव का था? मैंने उसे खोलकर देखा था। भीतर ऐसे कागजात मौजूद थे जिनसे मालूम होता था कि पर्स किरण भार्गव का था। अब वो पर्स कहाँ है? मेरे पास, मेरे बेडरूम में। जरा लेकर आइए या मैं आपके साथ भीतर चलता हूं।
नहीं, आप यहीं ठहरिए, मैं पर्स लेकर आती हूँ। ओके। वो घूमकर कोठी में दाखिल हो गई। सुनील कार के पास खड़ा रहा। उसने अपना लकी स्ट्राइक का पैकेट निकाला और एक सिगरेट सुलगा लिया। थोड़ी देर बाद कीर्ति हाथ में एक सफ़ेद रंग का जनाना पर्स लिए वापस लौटी। उसने पर्स सुनील की तरफ़ बढ़ा दिया। सुनील ने सिगरेट फेंक दिया और पर्स थाम लिया। उसने अभी तक हाथ में थमी रश्मि की नेकलेस वाली तस्वीर अपने कोट की बाहरली जेब में अटका ली और पर्स को कार के हुड पर रखकर खोला। भीतर स्त्रियों के पर्स से बरामद होने वाले परंपरागत सौंदर्य प्रसाधनों के अतिरिक्त किरण भार्गव के नाम का एक ड्राइविंग लाइसेंस था। एक इंपीरियल होटल की रसीद थी, जिसके अनुसार कमरा नंबर 507 में ठहरी मिस किरण भार्गव से 500 रुपए एडवांस के तौर पर हासिल किए गए थे। नोटों का एक मोटा पुलंदा था। ट्रेवलर चेक्स की एक मोटी कॉपी थी और राजनगर से भेजी गई एक टेलीग्राम थी, जिस पर भेजने वाले के तौर पर बैरिस्टर मंगलदास महंत का नाम लिखा हुआ था और पाने वाले के तौर पर किरण भार्गव के नाम के नीचे लिखा हुआ था, थर्टीन महात्मा गांधी रोड, विशालगढ़। सुनील ने एक संशक निगाह कोठी के मुख्य द्वार की तरफ़ डाली और पूछा, क्या आपने नोट गिने हैं? हाँ, वो बोली, पूरे सात हज़ार रुपए हैं। और ट्रेवलर चेक? कॉपी सौ सौ के पचास चेकों की है, लेकिन उसमें से पंद्रह भुनाए जा चुके हैं। यानी कि पैंतीस सौ रुपए के ट्रेवलर चेक ये फिर भी हैं। जी हाँ। ये अजीब बात नहीं कि पैसे की हिफाजत के लिए जो लड़की ट्रेवलर चेक रखती हो, उसके पर्स में सात हज़ार रुपए के नोट भी मौजूद हो। जी हाँ, अजीब बात तो है। क्या आपने टेलीग्राम पढ़ी है? हाँ, वो संकोचपूर्ण स्वर में बोली। कुछ पल्ले पड़ा? नहीं। कभी बैरिस्टर मंगलदास महंत का नाम सुना है आपने? नहीं। कौन है वो? नेवर माइंड that. Sunil ने टेलीग्राम फॉर्म का रुख रोशनी की तरफ़ करके उसे पढ़ा। टेलीग्राम पर तीन दिन पहले की तारीख थी और लिखा था, मौजूदा हालात में मुझे आपसे मिलकर खुशी होगी। फ़ौरन राजनगर चली आइए, आकर इंपीरियल में ठहरिए और फिर संपर्क स्थापित कीजिए। बैरिस्टर मंगलदास महंत। सुनील ने टेलीग्राम पर्स में डालकर उसे बंद किया और पर्स वापस कीर्ति की ओर बढ़ा दिया। मैं इसका क्या करूँ? वो हड़बड़ाकर बोली। यह उस लड़की का पर्स है जिसकी लाश पार्क में पाई गई है, सुनील बोला। ये पर्स आपको पुलिस को देना होगा और अपनी कार की सारी कहानी भी पुलिस को सुनानी होगी। मैं पुलिस के झमेले में नहीं पड़ना चाहती, वो तनिक आतंकित स्वर में बोली।
उसमें तो आप पढ़ चुकी हैं। इससे तो अच्छा ये होता कि मैं इस पर्स को चुपचाप कहीं फेंक देती। और कार को उसे कहाँ फेंकती आप? इस घर में पुलिस के कदम क्योंकि पहले ही पड़ चुके हैं, इसलिए उनका ध्यान आपकी कार की ओर आकर्षित हुए बिना नहीं रह सकता। अब आपकी भलाई इसी में है कि पुलिस को आप सब कुछ सच सच बता दें। पुलिस कार में मौजूद उंगलियों के निशानों को चेक करके ये भी मालूम कर सकती है कि आपकी कार लेकर इस परिवार का कौन सा सदस्य चोरों की तरह सेंट्रल पार्क गया था। पुलिस मुझसे ये नहीं पूछेगी कि मैंने ये बातें उन्हें फौरन क्यों नहीं बताई। आप कह दीजिएगा कि फौरन आपकी समझ में इनकी अहमियत नहीं आई थी, तो फिर बाद में कैसे आ गई? उस संदर्भ में आप मेरा नाम ले दीजिएगा। आप कह दीजिएगा कि सेंट्रल पार्क में मिली किरण भार्गव की लाश के बारे में मैंने आपको बताया था, तभी आपने ये महसूस किया था कि एक जिम्मेदार शहरी की तरह आपको इन बातों की खबर पुलिस को करनी चाहिए थी और अपनी कार से बरामद ये पर्स भी पुलिस को सौंपना चाहिए था। सुबह पुलिस यहाँ दोबारा आने ही वाली है, तभी आप उन्हें सब कुछ कह दीजिएगा, ओके? लेकिन वो धीरे से बोली, लेकिन आंटी। आंटी क्या? आंटी को शायद ये पसंद नहीं आएगा कि इस बारे में मैं पुलिस से बात करूं, वो खफा हो जाएंगी। क्यों पसंद नहीं आएगा? क्यों खफा हो जाएंगी? ये तो साफ साफ परिवार के किसी सदस्य पर इल्जाम होगा। परिवार के किसी सदस्य पर क्यों? ये शरारत किसी नौकर चाकर की भी तो हो सकती है। लेकिन फिर भी देखिए, अगर आपने हकीकत को पुलिस से छुपाकर रखा और यही बात किसी और साधन से पुलिस को मालूम हो गई तो आपका पुलंदा बन जाएगा। क्या मतलब? फिर पुलिस आप पर यह इल्जाम लगा सकती है कि आपकी कार और द्वारा यहां से ले जाई जाने की बात सरासर झूठी है और सब किया धरा आपका है। मेरा? वो आतंकित भाव से बोली। जी हाँ, लेकिन ठीक है, मैं पुलिस से बात करूंगी। बहुत अच्छा करेंगी आप। और अब बंदा रुखसत होता है। नमस्ते। नमस्ते। अपने पीछे एक बेहद चिंतित कीर्ति को छोड़कर सुनील वहां से विदा हो गया। अगली सुबह सवेरे सवेरे ही वापस लिंक रोड पहुंच गया। इंपीरियल होटल में किरण भार्गव के कमरे में कम से कम एक जगह ऐसी थी जहां तलाशी के दौरान उसने नहीं झांका था, और ये उसका जाती तजुर्बा था कि कोई चीज छुपाने के लिए उससे ज्यादा सहूलियत की जगह और कोई नहीं हो सकती थी।
बाथरूम में कमोड से संबंध पानी की टंकी, और वो वहां से ये भी सूंघना चाहता था कि पिछली रात पुलिस वहां पहुंच पाई थी या नहीं। उस रोज के ब्लास्ट के मुख्य पृष्ठ पर विशालगढ़ की किरण भार्गव की सेंट्रल पार्क से बरामद लाश की खबर थी। ब्लास्ट के अलावा वो खबर और किसी भी अखबार में नहीं छपी थी। और कई बातें तो सुनील को उम्मीद थी कि पुलिस को भी उस रोज का ब्लास्ट पढ़कर ही मालूम होने वाली थी, जैसे किरण भार्गव इंपीरियल होटल के 507 नंबर कमरे में ठहरी थी। बैरिस्टर मंगलदास महंत से उसका कोई रिश्ता था और वो आधी रात को चोरों की तरह इंपीरियल होटल में दाखिल होकर उससे मिलने आया था। हतप्राण का आदेश नगर की रुक्मणी देवी से या उसके परिवार के किसी सदस्य से कोई रिश्ता हो सकता था। और अंत में ब्लास्ट में यह संभावना भी व्यक्त की गई थी कि शायद आदर्श नगर में रुक्मणी देवी के घर हुई चोरी और सेंट्रल पार्क में हुए कत्ल का आपस में कोई रिश्ता हो। सुनील अपनी पिछली रात की कामयाबी से खुश था और रॉय पर प्रत्यक्षतः उनका बहुत रोब गालिब हुआ था और सुनील की वो कामयाबी ब्लास्ट के मालिक मलिक साहब की जानकारी में भी आए बिना नहीं रहने वाली थी। सुनील उस रोज किसी भी समय शाबाशी के लिए मलिक साहब द्वारा बुलाए जाने की पूरी उम्मीद कर रहा था। इंपीरियल होटल की लॉबी उस वक्त पिछली रात की तरह सुनसान नहीं थी। वहां काफी चहल पहल थी। उसने देखा रिसेप्शन पर पिछली रात वाला क्लर्क एम के खोसला मौजूद नहीं था। सुनील सोच में पड़ गया, क्या पिछली रात खोसला किरण के कमरे को दोबारा ताला लगा गया होगा? शायद ऐसा ना किया हो उसने। सुनील लिफ्ट की ओर बढ़ गया। किसी ने उसे टोका नहीं। लिफ्ट पर सवार होकर वो पांचवी मंजिल पर पहुंचा। पांचवी मंजिल का गलियारा संयोगवश उस वक्त खाली था। वो 507 नंबर कमरे के सामने पहुंचा। उसने दरवाजे का हैंडल घुमाकर उसे धीरे से धक्का दिया। ये देखकर उसे बड़ी राहत महसूस हुई कि कमरे का दरवाजा खुला था। प्रत्यक्षतः खोसला ने दरवाजे को दोबारा ताला नहीं लगाया था। वो भीतर दाखिल हुआ। दरवाजा उसने अपने पीछे बंद कर लिया। उसने जो कुछ करना था बहुत जल्द करना था, क्योंकि पुलिस अगर अभी वहां आई नहीं थी तो वो किसी भी क्षण वहां पहुंच सकती थी। वैसे सुनील का ख्याल था कि पुलिस अभी तक वहां नहीं पहुंची थी, क्योंकि अगर पुलिस का आगमन वहां हो चुका होता तो उसे कमरा यूं खुला नहीं मिलता। कमरे में नीम अंधेरा था। उसने बत्ती जलाने का उपक्रम किए बिना बाथरूम की दिशा में कदम बढ़ाया। एकाएक कमरा रोशनी से नहा गया। सुनील हड़बड़ाकर ठिठक गया।
कौन है? एक तीखा स्त्री स्वर उसके कानों में गूंजा। सुनील ने घबराकर आवाज़ की दिशा में देखा। पलंग पर एक युवती अधलेटी मुद्रा में मौजूद थी। बेड स्विच अभी भी उसके हाथ में था और वो एक कोहनी के सहारे उचक कर सुनील की तरफ़ देख रही थी। कौन हो तुम? वो तीखे स्वर में बोली। जी, सुनील हकलाया। ममा मैं और यहाँ क्या कर रहे हो तुम? यूँ चोरों की तरह मेरे कमरे में घुसने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? जी, मैंने दरअसल इस कमरे को खाली समझा था। खाली समझा था? कैसे खाली समझा था? जी, वो वो तुम ज़रूर कोई चोर हो। मैं अभी तुम्हें गिरफ़्तार करवाती हूँ। और उसने समीप पड़े टेलीफोन की ओर हाथ बढ़ाया। सुनिए, सुनील बौखलाई स्वर में बोला, जरा सुनिए। क्या सुनूं? देखिए, मैं बाय द वे आप कौन हैं? क्या कहने, तुम उल्टे मुझसे जवाब तलब कर रहे हो, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। मैंने अर्ज़ किया है मैं चोर नहीं हूँ। तो फिर कौन हो तुम? बताते क्यों नहीं हो? मेरा नाम सुनील है, मैं प्रेस रिपोर्टर हूँ, मैं ब्लास्ट का स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट हूँ। कल शाम इस कमरे में जो युवती ठहरी हुई थी उसका कत्ल हो गया है, इसीलिए मैं इस कमरे के खाली होने की उम्मीद कर रहा था। मुझे नहीं मालूम था कि होटल वालों ने ये कमरा दोबारा से किसी को दे दिया था। दोबारा से क्या मतलब? ये कमरा तो कल शाम से ही मेरे अधिकार में है। तो फिर मैं जरूर किसी गलत कमरे में घुस आया हूं। ये हो सकता है। कत्ल किसका हुआ है? किरण भार्गव नाम की एक युवती का, जो कल इस होटल के 507 नंबर कमरे में ठहरी हुई थी। मिस्टर, वो तिरस्कारपूर्ण स्वर में बोली, क्या सुबह सवेरे ही नशा कर लेते हो? नहीं, ऐसा इत्तेफाक तो कभी नहीं हुआ। तो फिर पिछली रात को इतनी ज्यादा पी गए होगे कि नशा अभी तक उतरा मालूम नहीं होता। आप कहना क्या चाहती हैं? मैं ये कहना चाहती हूं कि तुम किसी गलत कमरे में नहीं आए हो। यही 507 नंबर कमरा है और किरण भार्गव मेरा नाम है। सुनील के छक्के छूट गए। वो विस्फारित नेत्रों से युवती की ओर देखने लगा। क्या आपका नाम किरण भार्गव है? वो बड़ी मुश्किल से कह पाया। हाँ, वो बोली। और आप विशालगढ़ की रहने वाली हैं? हाँ। होटल के इस कमरे में आप कल रात आई थी? हाँ, आठ बजे के करीब। क्या आप साबित कर सकती हैं कि आप किरण भार्गव हैं? कैसे? आपके पास अपना ड्राइविंग लाइसेंस हो या कोई ऐसा ही और कागज पत्तर हो जिससे यह साबित हो सकता हो कि आप किरण भार्गव हैं।
ये सब कुछ मेरे पास था, लेकिन मैं उसे पेश नहीं कर सकती। क्यों? क्योंकि इत्तेफाक से पिछली रात मेरा पर्स चोरी हो गया है। अच्छा, कैसे? मैं पिक्चर देखने गई थी। अपना पर्स मैंने बगल की खाली सीट पर रख दिया था और बाद में जब उसकी तरफ मेरा ध्यान गया तो वहां से वो गायब था। पर्स में क्या था? सात हजार रुपए थे, पैंतीस सौ के ट्रेवलर चेक भी थे, मेरा ड्राइविंग लाइसेंस था, होटल वालों को एडवांस में दिए पांच सौ रुपए की रसीद थी और भी छोटी मोटी कई चीजें थी। यानी कि पर्स की गैर हाजिरी में आप साबित नहीं कर सकती कि आप किरण भार्गव हैं। तुम पागल हो, अगर मैं किरण भार्गव नहीं होती तो मैं इस कमरे में कैसे होती? लेकिन और फिर तुम्हें कुछ साबित करके दिखाने की मुझे जरूरत क्या है? होटल वालों को तो मालूम है कि मैं कौन हूं। क्या वो रिसेप्शन क्लर्क मुझे नहीं पहचानेगा जिसने मुझे ये कमरा दिया था? फिर होटल के रजिस्टर में मेरे साइन हैं। मिस्टर, तुम साबित करके दिखाओ कि तुम चोर नहीं हो, वरना मैं अभी तुम्हें गिरफ्तार करवाती हूं। और उसने फिर टेलीफोन की तरफ हाथ बढ़ाया। नहीं नहीं, हड़बड़ाकर सुनील बोला, ऐसा मत कीजिए, मैं आपको अपना प्रेस कार्ड दिखाता हूं। उसने जेब से प्रेस कार्ड निकालकर लड़की को सौंप दिया। लड़की ने बड़ी बारीकी से प्रेस कार्ड का मुआयना किया। उसने बहुत गौर से कार्ड पर लगी तस्वीर से सुनील की सूरत मिलाकर देखी। अंत में उसने कार्ड सुनील को लौटा दिया और बोली, बैठो। सुनील उसके सामने एक कुर्सी पर बैठ गया। तुमने ये कैसे सोच लिया था? लड़की ने पूछा कि मेरा कत्ल हो गया था। मेरी अक्ल खराब हो गई थी, मेरी शामत आई थी, सुनील आहत भाव से बोला। मैं अपने आप को शर्लोक होम्स समझने लगा था। अरे, एकाएक वो नेत्र फैलाकर बोली, कहीं मेरे कत्ल की खबर तुमने अपने अखबार में भी तो नहीं छाप दी है? सुनील ने सहमति में सिर हिलाया। ओ माय गॉड, मेरे रिश्तेदार, मेरे परिचित जब ये खबर पढ़ेंगे तो क्या सोचेंगे? सुनील खामोश रहा। मिस्टर, मैं तुम पर, तुम्हारे अखबार पर मानहानि का दावा करूंगी। इस शहर का एक बड़ा नामी वकील मेरे एक परिचित का परिचित है। वो कौन? बैरिस्टर मंगलदास महंत। हाँ वही, तुम जानते हो उसे? खूब अच्छी तरह से, जितनी अच्छी तरह से कि नहीं जानना चाहिए। मेरा पुलंदा बांधने का मौका हाथ में आया पाकर बहुत खुश होगा वो। वेरी गुड। आप बैरिस्टर महंत को कैसे जानती हैं? मैंने कब कहा मैं उसे जानती हूं? मैंने कहा है वो मेरे एक परिचित का परिचित है।
आप बैरिस्टर महंत से कभी मिली नहीं क्या? नहीं। कल रात आपने उसके घर पर फोन किया था क्या? किया था तो तुम्हें क्या? यानी कि किया था। तुम्हें क्या भाई? और रुक्मणी देवी के यहां भी फोन किया था आपने? कौन रुक्मणी देवी? मैं किसी रुक्मणी देवी को नहीं जानती। तो उसके घर में किसी और को जानती होंगी आप? आपने फोर सिक्स टू नाइन वन पर फोन किया था और ये नंबर रुक्मणी देवी की कोठी के टेलीफोन का है। क्या टेलीफोन टेलीफोन लगा रखी है? कोई और बात करो मिस्टर। आपने अपने पर्स के चोरी चले जाने की रिपोर्ट पुलिस में लिखवाई है क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि रिपोर्ट लिखवाने से कोई फायदा नहीं होता। मैं इस शहर में अजनबी हूं। हो सकता है कि पुलिस मुझे रिपोर्ट के चक्कर में यहां अटका लेती। लेकिन आपका काफी नुकसान हुआ है मैडम। हाँ, नुकसान तो हुआ है। नकद वाले सात हजार तो गए ही गए, अलबत्ता ट्रैवलर चेकों की रकम क्लेम भरने पर वापस मिल जाएगी मुझे। हम्म, ये तो अच्छा हुआ कि मैंने होटल में पांच सौ रुपए एडवांस जमा करवा दिए, वरना मेरे पास तो होटल का बिल चुकाने के लिए भी पैसे नहीं थे। आप कल रात अपने कमरे में नहीं थी क्या? जाहिर है, तभी तो तुमने मुझे मरा समझ लिया। कहां गई थी आप? पिक्चर देखने, बताया तो था। अकेली? और किसके साथ जाती? होटल में वापस किस वक्त लौटी थी आप? ढाई तीन तो बज ही गए होंगे। लेकिन पिक्चर तो अगर आप नाइट शो में भी गई होंगी तो भी बारह बजे खत्म हो गई होगी। करेक्ट। बाकी का अरसा कहाँ रही आप? कहीं भी रही, तुम्हें क्या? मुझे तो कुछ नहीं, लेकिन मैं एक बालिग और खुद मुख्तार लड़की हूं। मैं जो मेरे जी में आए कर सकती हूं। जरूर कर सकती हैं आप, लेकिन जब आप इतनी बालिग और खुद मुख्तार हैं तो ये बताने से इनकार किस लिए कि शो के बाद आप कहाँ गई थी? मैं तफरी के लिए गई थी। आधी रात के बाद तफरी अकेले तो नहीं होती। यू आर राइट. मुझे एक नौजवान मिल गया था जो मुझे डिनर और डांस के लिए एक नाइट क्लब में ले गया था। क्या इत्तेफाक से हुई ये मुलाकात? जाहिर है। नौजवान ने अपना परिचय तो दिया होगा। दिया था, लेकिन मैं सब भूल भाल गई। नाम भी? हाँ, कोई भला सा नाम था उसका, लेकिन याद नहीं आ रहा। कौन सी नाइट क्लब में गई थी आप? नाम याद नहीं मुझे। इलाका याद हो जहां वो नाइट क्लब है? नहीं, मैंने बताया ना कि मैं शहर में एकदम अजनबी हूं।
यहाँ वापस वही नौजवान छोड़कर गया था क्या आपको? हाँ। टैक्सी पर या कार पर? कार पर। उसके पास नई फिएट कार थी। नंबर तो उसका याद नहीं रहा होगा आपको। नहीं, नंबर की ओर मैंने ध्यान नहीं दिया था, लेकिन कार का रंग सफ़ेद था। सफ़ेद रंग की कम से कम दस हज़ार फिएट होंगी राजनगर में। लेकिन मुझे तो रंग के अलावा और कुछ याद नहीं। होना भी नहीं चाहिए, ज़रूरत क्या थी? एग्जैक्टली. लड़की सुनील के व्यंग्य को समझे बिना बोली, मुझे क्या सपना आना था कि अगले दिन कोई मुझसे उस नौजवान और उसकी गाड़ी के बारे में सवाल पूछने लगेगा? You are right. आप राजनगर कैसे तशरीफ़ लाई? क्यों? राजनगर में क्या कर्फ्यू लगा हुआ है? यहाँ आने पर क्या कोई पाबंदी है? ये बात नहीं। तो फिर क्या बात है? आप विशालगढ़ से यहाँ आई हैं तो आने की कोई वजह भी होगी। मैं यहाँ सैर करने के लिए आई हूँ, कोई ऐतराज? ये बैरिस्टर महंत जो आपके किसी परिचित के परिचित हैं, आपके यहाँ आने से पहले भी क्या उन्होंने कभी आपके स, आपसे संपर्क स्थापित किया था? नहीं। आप राजनगर बैरिस्टर महंत के बुलावे पर आई हैं? नॉनसेंस। क्या यह सच नहीं है कि तीन चार दिन पहले बैरिस्टर महंत ने आपको एक टेलीग्राम भेजी थी जिसमें उन्होंने आपको फ़ौरन राजनगर आने और आकर इंपीरियल होटल में ठहरने के लिए कहा था? मिस्टर, लड़की सुनील को घूरती हुई बोली, कहीं तुम्ही ने मेरा पर्स तो नहीं चुराया? मेरी बात का जवाब दीजिए। पहले तुम मेरी बात का जवाब दो, कहीं तुम्ही ने तो। तभी एकाएक टेलीफोन की घंटी बज उठी। लड़की ने हाथ बढ़ाकर टेलीफोन का रिसीवर उठाया और उसे कान से लगा लिया। हेलो, वो माउथपीस में बोली, क्या पुलिस मुझसे बात करना चाहती है? किस बारे में? मेरे कत्ल के बारे में? ठीक है, उन्हें ऊपर भेज दीजिए। उन्हें कहिए कि किरण भार्गव की लाश उनके हर सवाल का जवाब देने के लिए तैयार है। और उसने रिसीवर रख दिया। सुनील उठ खड़ा हुआ। उसने दरवाजे की तरफ़ कदम बढ़ाया। तुम कहाँ चल दिए? लड़की बोली। मैं जरा ताजी हवा खाने जा रहा हूँ, सुनील बोला। तुम मुझसे कुछ पूछ रहे थे ना? हाँ, जवाब सोचकर रखिएगा, बंदा फिर हाजिर होगा।
तुम्हारे छक्के पुलिस का नाम सुनकर छूट गए मालूम होते हैं। पुलंदा बन गया है मैडम। तुम सुनील कमरे से बाहर निकल गया। उस वक्त उसका पुलिस से साक्षात्कार उसकी तंदुरुस्ती के लिए खतरनाक साबित हो सकता था। सुनील यूथ क्लब पहुँचा। रमाकांत को उसने सोते से जगाया। रमाकांत भुन भुनाता हुआ उठा और झल्लाकर बोला, कहाँ आग लग गई है? आग नहीं लगी, सुनील बोला, लेकिन तो फिर मुझे सोने दो, काम का सुबह सवेरे जगा दिया। अबे, दस बजे हैं। सुबह सवेरे जगा दिया। कुंभकर्ण जी, अगर तुम्हें जगाना निहायत ज़रूरी नहीं होता तो मैं हरगिज यूँ तुम्हारी ख्वाबगाह में कदम नहीं रखता। क्या कोई गंभीर मामला है? हाँ। किसके लिए? तुम्हारे यार के लिए। रमाकांत उठकर बैठ गया। वो आँखें मिचमिचाता हुआ बोला, सिगरेट दो। सुनील ने अपना लकी स्ट्राइक का पैकेट उसकी तरफ़ बढ़ाया। मैंने सिगरेट मांगा है, कागज़ी ट्यूब में पैक की हुई घोड़े की लीद नहीं। सुनील ने देखा रमाकांत के पलंग की बगल में पड़ी एक मेज पर टेलीफोन की बगल में रमाकांत का चार मीनार का पैकेट पड़ा था। उसने पैकेट में से एक सिगरेट निकालकर रमाकांत को दिया और अपने लाइटर से उसे सुलगा दिया। उसने खुद अपने लिए भी अपना लकी स्ट्राइक का एक सिगरेट सुलगा लिया। रमाकांत ने आँखें बंद किए किए ही सिगरेट के दो तीन इंतहाई लंबे कश लगाए और फिर आँखें खोलकर सचेत स्वर में बोला, क्या माजरा है? माजरा यह है कि मेरा पुलंदा बंद गया है। कैसे? कल मैं यहाँ से रमी छोड़कर सेंट्रल पार्क गया था। वहाँ पुलिस को एक नौजवान लड़की की लाश पड़ी मिली थी। मैंने अपनी सुनीलियन तरीके से उस लाश की शिनाख्त की और अखबार में यह खबर छपने को दे दी कि मरने वाली विशालगढ़ से आई किरण भार्गव नाम की लड़की थी। तो इसमें पुलंदा बंधने वाली कौन सी बात हो गई? मैं अभी अभी इंपीरियल होटल में किरण भार्गव से मिलकर आ रहा हूँ। क्या? रमाकांत चौंका। किरण भार्गव सही सलामत अपने कमरे में मौजूद थी। तो फिर मरने वाली कौन थी? मालूम नहीं। तुमसे ऐसी गलती क्यों कर हुई? सुनील ने उसे सारी कथा कह सुनाई। सदके जावा, सारी बात सुनकर रमाकांत व्यंग्यात्मक स्वर में बोला, तुमने लड़की के कपड़ों पर विशालगढ़ के दर्जी का बिल्ला देखा और कूद कर इस नतीजे पर पहुँच गए कि लड़की विशालगढ़ से आई थी और तुम नजदीकी होटल में विशालगढ़ से आई किसी उसी उम्र और शक्लो सूरत की लड़की की तलाश में पहुँच गए। अगर लड़की के कपड़ों पर बंबई के दर्जी का बिल्ला लगा होता तो तुम बंबई से आई हर लड़की की तलाश शुरू कर देते।
इस वक्त ये बात मजाक के काबिल लग रही है, क्योंकि अब बात का पटरा हो गया है, लेकिन तब मुझे ये बात बड़ी दमदार महसूस हो रही थी। ऊपर से ये इत्तेफाक ने भी मुझे खराब किया कि पिछली रात किरण भार्गव अपने कमरे में नहीं थी। लेकिन होटल के रिसेप्शन क्लर्क की बातों से तुम गुमराह कैसे हो गए? क्योंकि मेरी तकदीर में मेरा पुलंदा बंधना लिखा था। हकीकत में उसमें ना गलती मेरी थी और ना होटल के रिसेप्शन क्लर्क की। मरने वाली का जनरल हुलिया किरण भार्गव से सरासर मिलता था। दोनों की उम्र और कद काठ, चमड़ी और बालों की रंगत वगैरह एक जैसी थी। ये गलत खबर छप जाने की वजह से अब होगा क्या? मेरा पटड़ा। मलिक साहब मेरी खूब खबर लेंगे और मजेदार बात यह है कि आज मैं किसी भी क्षण उनसे शाबाशी हासिल करने के लिए बुलाए जाने की उम्मीद कर रहा था। हम्म, रमाकांत एक नया सिगरेट सुलगाता हुआ बोला, और मानहानि के मुकदमे की धमकी भी मुझे पहले ही मिल चुकी है, सुनील ने कहा। किसने दी? किरण भार्गव ने और बैरिस्टर मंगलदास महंत ने। किरण भार्गव साफ साफ और महंत ने ढके छुपे ढंग से। तुम तो गए काम से, रमाकांत एकाएक ठठाक कर हंसा। हंस रहे हो? सुनील आहत भाव से बोला, साले मेरी नौकरी छूट जाएगी। छूट जाएगी तो छूट जाए, तुम्हें क्या नौकरियों का घाटा है? हाँ है ना। नहीं है, जब तक तुम्हारा यार, रमाकांत छाती फुलाकर बोला, जिंदा है, कम से कम तुम्हें नौकरी की फिक्र करने की जरूरत नहीं। मुझे किसी की खैरात नहीं चाहिए रमाकांत। अरे खैरात की बात कौन कर रहा है प्यारियों? जब तुम्हारी नौकरी छूट जाए मेरे पास आ जाना, मैं तुम्हें नौकरी दे दूंगा। कैसी नौकरी दोगे तुम मुझे? जो भी तुम्हें पसंद हो, यहां कई ओपनिंग है। जैसे कि? जैसे वेटर की, ड्राइवर की, कुक की, बारटेंडर की। सुनील ने इतने जोर से रमाकांत के पेट पर मुक्का मारा कि रमाकांत दोहरा हो गया और सिगरेट उसके मुंह से निकलकर पलंग से परे फर्श पर जाकर गिरा। रमाकांत ने हंसते हुए नया सिगरेट सुलगा लिया और बोला, चलो छोड़ो, तुम्हारी नौकरी पर बीतेगी वो बाद में देख लेंगे। अब तुम ये बताओ कि तुम मुझसे क्या चाहते हो? सुनो, सुनील गंभीरता से बोला, मौजूदा हालात में मैं पुलिस के पास भी नहीं फटकना चाहता, इसलिए मुझे तुम ये मालूम करके दो कि पुलिस क्या कर रही है। किस बारे में? पार्क में मिली लाश की शिनाख्त के बारे में, कीर्ति की उस कार के बारे में जिसके पहियों के निशान घटनास्थल पर पाए गए हैं, उसके पास मौजूद कथित किरण भार्गव के कथित पर्स के बारे में, रुक्मणी देवी के यहां हुई चोरी के बारे में।
अपनी कार और पर्स के बारे में कीर्ति पुलिस को सब कुछ बता चुकी होगी क्या? उम्मीद तो है। और और हो सके तो हत प्राण की एक तस्वीर हासिल करने की भी कोशिश करो। और और रुक्मणी देवी के परिवार के सदस्यों को चेक करवाओ और ये मालूम करने की कोशिश करो कि नेकलेस की चोरी का ड्रामा किसने स्टेज किया था। वैसे इस संदर्भ में मुझे सबसे ज्यादा संदिग्ध रुक्मणी देवी का लड़का अनिल ही लग रहा है। उसको खास तौर से चेक करवाना। जरूर करवाऊंगा और देख लेना चोर वही निकलेगा, विधवा की औलाद जो ठहरी। वो हमारे यहाँ कहते हैं ना कि रंडी का पूत सौदागर का घोड़ा, खाएगा ज्यादा चलेगा थोड़ा। सुनील चुप रहा। और बोलो। और बस, मेरा मतलब है फिलहाल। ठीक है, बाद में कुछ सूझे तो भी वो बता देना। Thank you. और प्यारियों, अब जरा नकदऊ की बात भी हो जाए। नकदऊ? सुनील हैरानी से बोला, भाई साहब, मौजूदा तस्वीर में नकदऊ कहाँ फिट होता है? वहीं जहां ताश में जोकर फिट होता है। लेकिन मेरे पास नकदऊ कहाँ रखा है? रखा है, अभी कल तो हजार रुपए जीते हो रमी में। वो मैं तुमसे थोड़े ही जीता हूं। मुझी से जीते हो। बाद में जब रमी की महफिल बर्खास्त हुई तो मैंने सबसे पूछा था, मेरे अलावा कोई भी नहीं हारा था। यार, ये कहाँ की शराफत है कि मैं। तुमने अपना काम करवाना है या नहीं? रमाकांत आंखें निकालकर बोला। वो तो ठीक है, लेकिन। लेकिन क्या? मेरा ही माल मुझे लौटाने में हुज्जत कर रहे हो? भाई साहब, तुम्हारा माल किसी और के पास होगा, मेरे पास तो कल के पांच अन्य खिलाड़ियों में से किसी का भी माल हो सकता है। नहीं, बाकी सबका माल सबके पास है, मेरा ही नकदऊ गायब है। बड़े कमीने हो यार। मेरी तारीफ करने से तुम्हें कुछ हासिल नहीं होने वाला, नकदऊ निकालो। अरे, जुए में हारे हुए पैसे वापस मांग रहे हो? स्पोर्ट्समैन स्पिरिट क्या तुम्हें छू भी नहीं गई? यूथ क्लब के बार को हर तरह की स्पिरिट रखने का लाइसेंस हासिल है, लेकिन इस स्पिरिट का नाम मैंने कभी नहीं सुना। हाँ, वो तो जाहिर हो ही रहा है। अब बोलो क्या चाहते हो? फिफ्टी फिफ्टी। ठीक है, निकालो पांच सौ रुपए। लानत है, सुनील भुन भुनाता हुआ बोला, इतने रईस हो और पैसे पैसे पर मरते हो। इसीलिए तो इतना रईस हूं। लानत लानत। और फिर यह सिद्धांत की बात है, नकदऊ हाथ में आने का मौका कभी नहीं चूकना चाहिए, चाहे ये काला पैसा हो और चाहे चांदी का रुपया।
सुनील ने जेब से सौ सौ के पांच नोट निकालकर उसकी गोद में फेंक दिए। जिंदा रह पुत्रा, रमाकांत हर्षित स्वर में बोला। सुनील ने जवाब नहीं दिया। वैसे प्यारियो, रमाकांत ठठाका मारकर हंसता हुआ बोला, इसी को कहते हैं ना, भागते चोर की लंगोटी। इसी को कहते हैं कंजूस के क्रियाक्रम का कफन। कोई बात नहीं, हर किसी को उसकी भी जरूरत होती है। सुनील उठ खड़ा हुआ। क्या जा रहे हो? रमाकांत ने पूछा। हाँ, सुनील जलकर बोला, कोई ऐतराज? या शायद रवानगी की भी कोई फीस अदा करनी पड़ती है? नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं, मेरा मतलब था चाय वाय पीकर जाते। जी तो तुम्हारा खून पीने को चाह रहा है। वो भी हाजिर है प्यारियों, गोली किदी ते कहने किदे। ही ही ही, रमाकांत ने जोर से अट्टहास किया। सुनील वहां से विदा हो गया। सुनील ब्लास के ऑफिस में पहुंचा। वो रिसेप्शन के आगे से गुजरा तो रेनू ने उसे आवाज लगाई। सुनील ठिठका। क्या है? वो तिक्त स्वर में बोला। अरे, रेनू हैरानी से बोली, यूं लाठी क्यों मार रहे हो? सॉरी, सुनील नम्र स्वर में बोला, गुड मॉर्निंग। Good morning. अब फरमाइए क्या बात है? आज ऑफिस में तुम्हारी बड़ी पूछ हो रही है। अच्छा, दो बार तुम्हें खुद मलिक साहब पूछ चुके हैं और दो दर्जन बार रॉय पूछ चुका है। हम्म, लगता है तुम्हारी प्रमोशन होने वाली है। मुझे भी यही लग रहा है, सुनील चिंतित भाव से बोला। तो फिर तुम खुश क्यों नहीं दिखाई दे रहे हो? क्योंकि मुझे डर है कि ये प्रमोशन कहीं वो ना हो जिसमें कर्मचारी के गले में हार डालकर एक हाथ में गुलदस्ता और दूसरे हाथ में एक महीने की एडवांस तनख्वाह और प्रोविडेंट फंड का चेक देकर उसे घर भेज दिया जाता है हमेशा के लिए। ऐसा? सरासर। लेकिन तुमने किया क्या है? मैंने किसी की भैंस खोल ली है। मजाक मत करो। मैं मजाक नहीं कर रहा। इस वक्त मैं मजाक के नहीं, मातम के मूड में हूं। ठीक है, मत बताओ, लेकिन इतना तुम्हारे बिना बताए भी मुझे मालूम है कि किया तुमने कोई फसादी काम ही होगा। तभी बोर्ड पर इंडिकेशन आने लगी। रेनू कुछ क्षण बोर्ड की तारों से उलझी रही और फिर बोली, रॉय था, तुम्हें पूछ रहा था। ठीक है, बंदा चला। सुनील रॉय के कमरे में पहुंचा। सुनील, रॉय उसे देखते ही बोला, तुम शाला हमको मरवा दिया। क्या हुआ? सुनील जानबूझकर अनजान बनता हुआ बोला। Sunil, I told you yesterday itself that it was every far fetched thing.
यानी कि मेरी कत्ल की रिपोर्ट से तुम आश्वस्त नहीं थे? नहीं था, तभी तो तो फिर तुमने ये खबर छापी क्यों? रॉय ने बेचैनी से पहलू बदला। अब घपला हो गया है तो सारी ज़िम्मेदारी मुझ पर थोपना चाहते हो? मलिक साहब तुम्हें याद याद कर रहे हैं, रॉय ने कहा। बात को बदलो मत। वो कई बार तुम्हें पूछ चुके हैं। तुमने ज़रूर उन्हें पट्टी पढ़ाई होगी कि मैंने तुम्हारी बाह उमेट कर तुम्हें यह खबर छापने पर मजबूर किया था। मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा था। कुछ तो ज़रूर कहा होगा, मुझे भी तो कह रहे हो। आओ चलो, मलिक साहब के पास चलें। ज़रूर चलो। दोनों बाहर गलियारे में आ गए और एक दूसरे की अगल बगल चलते हुए मलिक साहब के ऑफ़िस में पहुँचे। साहब बहुत खफा होंगे, एकाएक रॉय धीरे से बोला। खफा ही तो होंगे, सुनील बोला। फांसी पर तो नहीं लटका देंगे। रॉय खामोश रहा। दोनों मलिक साहब के ऑफ़िस में दाखिल हुए। मलिक साहब बड़ी गंभीर मुद्रा बनाए बैठे थे। उनके सामने उस रोज का अखबार खुला पड़ा था। सुनील ने देखा, मुख्य पृष्ठ पर ही किरण भार्गव की हत्या का समाचार छपा था। उनके संकेत पर दोनों उनके विशाल मेज के सामने बिछी दो कुर्सियों पर बैठ गए। ऐसा कैसे हो गया बरखुरदार? मलिक साहब ने सुनील से पूछा। उत्तर में सुनील ने बिना लिपा पोती के बड़ी शराफत से सारी घटना कह सुनाई। साहब, अंत में वो बोला, मैं मानता हूँ कि ये गड़बड़ मेरी वजह से हुई, लेकिन लेकिन इसमें तुमने कोई गलती नहीं। तो मलिक साहब बीच में ही बोल पड़े, तुमने जो किया ठीक किया। वक्त की ज़रूरत यही थी, तुम्हारी जगह मैं होता तो मैं भी यही करता। सुनील की जान में जान आई। उसने एक विजेता के ढंग से रॉय की तरफ़ देखा। रॉय ने गर्दन झुका ली। इस खबर की खातिर तुमने जो रफ्तार दिखाई थी, मलिक साहब फिर बोले, खबर गलत साबित हो चुकी होने के बाद भी उसके लिए तुम्हारी तारीफ़ करता हूँ। अखबार का काम बड़ी रफ्तार से होना होता है, उसमें ऐसी गलतियों की गुंजाइश हमेशा ही रहती है। अगर हम हर खबर को ठोक बजाकर उसकी एक एक नोक पलक सुधार कर उसके हर छोटे से छोटे पहलू की व्यक्तिगत तौर पर छानबीन करके उसको छापने का रवैया अख्तियार कर लें तो हमारा अखबार रोजाना तो क्या, हर हफ़्ते में एक बार भी नहीं छप सके, एक पखवाड़े में एक बार नहीं छप सके।
मलिक साहब एक क्षण के लिए ठिठके और फिर बोले, और फिर हमारे लिए उसी खबर की अहमियत होती है जो ताजी हो। बात ताजी हो तभी वो खबर होती है। पुरानी हो जाने पर उसका दर्जा हिस्ट्री वाला बन जाता है और वो हमारे काम की चीज नहीं रहती। हम अखबार छापते हैं, इतिहास की पुस्तक नहीं। कोई कुछ नहीं बोला। मैंने तुम्हें इस गड़बड़ के लिए जिम्मेदार ठहराने के लिए यहां नहीं बुलाया था। मलिक साहब आगे बढ़े। मैं सिर्फ ये जानना चाहता था कि असल में मरने वाली कौन थी। इस बात की जानकारी हासिल करने के बारे में तुम कुछ कह रहे हो या नहीं? मैं बहुत कुछ कह रहा हूं साहब, सुनील तत्पर स्वर में बोला। मैं आपको बहुत जल्द इस केस का पुलंदा बांध कर दिखाऊंगा। क्या करके दिखाओगे? मलिक साहब अचरज भरे स्वर में बोले। मैं आपको इस केस की तह तक पहुंचकर दिखाऊंगा। गुड। दोनों उठ खड़े हुए। और आप? मलिक साहब एकाएक बर्फ से सर्द स्वर में रॉय से संबोधित हुए। बराए मेहरबानी ऐसा रुख अख्तियार करने की आदत डालिए जिससे ब्लास के युवा पत्रकारों की हौसला अफजाई हो। एक छिद्रान्वेषी जासूस की तरह हमेशा उनके काम करने के तरीके में नुक्स मत तलाश किया कीजिए। एक न्यूज से हासिल होने वाली वाहवाही का हकदार जब आप अपने आप को मानते हैं तो कभी कोई बात बैकफायर कर जाने की सूरत में उसकी जिम्मेदारी अपने आप पर लेने की स्पोर्ट्समैनशिप भी दिखाया कीजिए। यस सर, रॉय हकलाया। यस सर। अब आप लोग जा सकते हैं। दोनों मलिक साहब का अभिवादन करके कमरे से बाहर निकल आए। कैसी रही? बाहर आकर सुनील बोला। तुम शाला बात करो हमसे, रॉय भुन भुनाया। ठीक है, मैं कौन सा मरा जा रहा हूं तुमसे बात करने को। मलिक साहब ने तुम्हें बहुत सिर चढ़ाया हुआ है। और क्या तुम्हें इस बात का अफसोस है? रॉय ने उत्तर नहीं दिया। वो पांव पटकता हुआ अपने कैबिन में घुस गया। शाम को अंधेरा हो चुकने के बाद रमाकांत ब्लास के ऑफिस में स्थित सुनील के कैबिन में दाखिल हुआ। आओ आओ, सुनील उसे देखकर बोला, खुद चलकर आई हो, इसका मतलब है कि जरूर कोई धांसू खबर लाए हो। एक नहीं, रमाकांत उसके सामने एक कुर्सी पर बैठता हुआ बोला, कई। वेरी गुड, क्या पियोगे? कोल्ड ड्रिंक, कॉफी? दोनों ही नहीं। तो अपनी मेज का दाईं ओर का सबसे नीचे वाला दराज खोलो और उसमें भीतर रखी अमरीक सिंह काले बिल्ले की बोतल निकालकर मेज पर रखो।
भाई साहब, ये ऑफिस है। हाँ बिल्कुल है। मैंने कब कहा कि ये रेलवे स्टेशन है? सुनील ने दराज खोला और उसमें से जॉनी वॉकर ब्लैक लेबल की आधी भरी बोतल बाहर निकाली। उसने बोतल मेज पर रमाकांत के सामने रख दी। तुम तो पियोगे नहीं, रमाकांत सहज भाव से बोला, वरना हो सकता है कि तुम नौकरी से निकाल दिए जाओ। बको मत। वैसे भी बोतल में इतनी काफी विस्की नहीं है कि हम दोनों का कुछ नहीं बन सके। तुम ठीक कह रहे हो, नहाने के लिए तो ये वाकई काफी नहीं है। हाथ मुंह धोने के लिए भी काफी नहीं है, सिर्फ गरारे किए जा सकते हैं इससे। तुम गरारे भी कर लो, हाथ मुंह भी धो लो और नहा भी लो, मेरे पास नई बोतल है। यही? हाँ। सच? हाँ। फिर तो बात ही क्या है, रमाकांत नकली खुशी का इजहार करता हुआ बोला। तभी तो कहते हैं कि यारा नाल बहारा मेले मित्रा दे। सुनील खामोशी से लकी स्ट्राइक का एक सिगरेट सुलगाने लगा। रमाकांत ने बोतल का ढक्कन खोलकर बोतल को ही मुंह लगाकर विस्की का एक बड़ा सा घूंट भरा और फिर गहरी सांस लेकर बोला, जान में जान आ गई। बनाने वाले ने कैसी कातिल चीज बनाई है ये अमरीक सिंह काला बिल्ला भी। गले से लेकर पेट तक इंकलाब जिंदाबाद लिखती चली गई। अपनी यूं नीट पीने की आदत नहीं छोड़ोगे तो यही विस्की इसी रूट पर एक दिन राम नाम सत्य है लिखती चली जाएगी। ऐसा तुम्हारे साथ हो सकता है, मेरे साथ ऐसा नहीं हो सकता, रमाकांत बोला। तुम्हारे साथ ऐसा क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि मेरे पेट के भीतर टाटा स्टील का पतरा चढ़ा हुआ है। सुनील हंसा। रमाकांत ने वैसा ही एक घूंट और पिया और बोतल सुनील की ओर सरका दी। बस, सुनील ने पूछा। रमाकांत ने अपना चार मीनार का पैकेट निकालते हुए सहमति में सिर हिलाया। उसने एक सिगरेट सुलगाकर उसका एक लंबा कश लगाया। क्या खबर है? क्या एक क्या कई खबरें हैं। मसलन? मसलन मैंने ऐसा कुछ किया है जिससे पुलिस से पहले हथ प्राण की शिनाख्त होने की संभावना हो गई है, और ये शिनाख्त तुम्हारे जैसी नहीं होगी कि बाद में टाइम टाइम फिश हो जाए। ये टकसाली दमड़े की तरह चौकस शिनाख्त होगी। किस्सा क्या है? तुम्हारी जानकारी के लिए लाश का पोस्टमार्टम हो चुका है। पोस्टमार्टम से पुलिस को मालूम हुआ था कि लड़की का कभी एक्सीडेंट हुआ था, जिसकी वजह से उसकी बाईं टांग को सपोर्ट देने के लिए उसके भीतर डॉक्टरों ने एक लोहे का सरिया डाला हुआ था।
इसी वजह से उसकी बाईं टांग उसकी दाईं टांग से एक इंच छोटी हो गई थी और वो अपने इस नुक्स को छुपाने के लिए ऐसे विशेष प्रकार के जूते पहनती थी, जिनके बाएँ पांव का सोल दाएँ पांव के सोल से एक इंच मोटा होता था। इत्तेफाक से ऐसे जूते वो अपनी हत्या के वक्त पहने थी। वो एकदम नए थे और उनके भीतर विश्वनगर की एक शू कंपनी का एम्बोज किया हुआ नाम और पता साफ़ लिखा हुआ था। पुलिस उस शू कंपनी से ज़ाहिर है कि पूछताछ करवाएगी और वो पूछताछ ये भी ज़ाहिर है कि होते होते होगी। तुम्हारी जानकारी के लिए, तुम्हारी खातिर मैंने जौहरी को प्लेन द्वारा विश्वनगर भेजा है। उसका प्लेन का किराया मैं तुमसे लूँगा। यानी कि जैसे मैंने विशालगढ़ के दर्जी के बिल्ले से धोखा खाया, वैसे वो विश्वनगर के मोची के बिल्ले से धोखा खाएगा। ऐसा नहीं होगा सुनील। जौहरी लड़की के थोबड़े की एक तस्वीर भी साथ लेकर गया है। तुम्हारी तरह उसने हुलिया बयान करके ही लड़की की शिनाख्त नहीं करनी है। गुड। सुनील ने संतुष्टिपूर्ण ढंग से सिर हिलाया। रमाकांत ने अपने पहले सिगरेट के बचे हुए टुकड़े से नया सिगरेट सुलगा लिया। तब तक सुनील का सिगरेट अभी मुश्किल से आधा खत्म हुआ था। और सुनील ने पूछा, और तुम्हारी उस किरण भार्गव तक पुलिस पहुँच चुकी है? रमाकांत बोला, वो तो सुबह मेरे सामने ही पहुँच गई थी। लड़की ने यह बताया कि वो राजनगर में करने क्या आई थी। हाँ, बताया है उसने। एक कहानी सुनाई है उसने इस सिलसिले में। कहती है जुलाई की 19 तारीख की बात है कि इकबालपुर में वो बड़ी अजीब सी स्थिति में फंस गई थी। वहाँ उसका पर्स चोरी हो गया था। वहाँ भी? हाँ, यही बताया है उसने। खैर फिर? पैसा पत्ता वो कहती है उसके पास था नहीं और उसका किसी भी हालत में फौरन विश्वनगर पहुँचना निहायत ज़रूरी था। तब इकबालपुर में उसे एक नौजवान मिल गया था, जिसके पास कार थी और जो विश्वनगर जा रहा था। उस नौजवान का नाम नरेंद्र वर्मा था। नरेंद्र वर्मा ने उसे लिफ्ट दे दी, लेकिन वो कहती है राजनगर पहुँचने तक वो थक कर इतना चूर हो चुका था कि अब आगे गाड़ी चलाना उसके लिए संभव नहीं था। तब तक रात भी हो चुकी थी और लड़की ने हर हाल में सुबह तक विश्वनगर पहुँचना था। इस इसलिए लड़की ने नरेंद्र वर्मा का साथ छोड़ दिया और विश्वनगर जाने वाले एक अन्य कार वाले से लिफ्ट हासिल करके वो विश्वनगर पहुँच गई और अपनी तरफ़ से नरेंद्र वर्मा को भूल भाल गई। लेकिन फिर उसने अखबार में पढ़ा कि नरेंद्र वर्मा यहाँ की पुलिस द्वारा गिरफ़्तार कर लिया गया था। क्यों?
उस पर इल्जाम था कि उसने तारकपुर के पास एक साइकिल वाले आदमी को अपनी कार से कुचल दिया था। दुर्घटना स्थल पर साइकिल वाले की लाश के पास एक कार की हेडलाइट के टुकड़े बिखरे पड़े थे, जिनका मिलान जब बाद में नरेंद्र वर्मा की कार से किया गया था तो वो उसकी टूटी हेडलाइट पर एकदम फिट बैठे थे। साथ ही टूटी हेडलाइट वाली साइड में कार की बॉडी एक जगह से थोड़ी पिचकी हुई भी पाई गई थी, क्योंकि ऐसी सारी गाड़ियां चेक की जा रही थी, इसलिए नरेंद्र वर्मा अगली सुबह हाईवे पर पकड़ा गया था। वो तो हुआ, लेकिन किरण भार्गव के कल राजनगर आगमन का इस बात से क्या रिश्ता हुआ, वही बताने जा रहा हूं। लड़की कहती है कि नरेंद्र वर्मा ने वो एक्सीडेंट किया हो, ये संभव नहीं। क्यों संभव नहीं? क्योंकि राजनगर पहुंचने तक हर क्षण वो नरेंद्र वर्मा के साथ थी। अगर नरेंद्र वर्मा की कार के नीचे कोई कुचला गया होता तो क्या वो बात लड़की को मालूम नहीं होती? वो कहती है कि नरेंद्र वर्मा तारकपुर के पास हुए उस एक्सीडेंट के लिए हरगिज भी जिम्मेदार नहीं हो सकता। लेकिन उसकी कार की टूटी हुई हेडलाइट? वो कहती है वो इस बारे में कुछ नहीं जानती, लेकिन ये उसका दावा है कि राजनगर पहुंच चुकने तक नरेंद्र वर्मा ने तारकपुर में या इकबालपुर से लेकर राजनगर तक के रास्ते में कहीं भी कोई मामूली सा भी एक्सीडेंट नहीं किया था। यहां वो नरेंद्र वर्मा के हक में गवाह बनने की नीयत से आई है क्या? हाँ, वो कहती है कि उसके कॉन्शियस को यह गवारा नहीं हुआ था कि ये जानते हुए भी कि एक आदमी को केवल वो निर्दोष साबित कर सकती थी, वो चुप बैठी रहती। बड़े ऊंचे ख्यालात हैं बहन जी के। जाहिर है। अब नरेंद्र वर्मा कहाँ है? सुनील ने पूछा। गिरफ्तार है, क्योंकि एक्सीडेंट उसने तारकपुर के इलाके में किया था, इसलिए तारकपुर की पुलिस यहां आकर उसे अपने साथ ले गई थी। आई सी। और अब एक ऐसी बात सुनो जिसे सुनकर तुम्हें खांसी नहीं तो जुकाम जरूर हो जाएगा। क्या? हिट एंड रन के इस केस में अपने बचाव के लिए नरेंद्र वर्मा ने जो वकील किया है उसका नाम है बैरिस्टर मंगलदास महंत। ओहो, तो इसलिए राजनगर आते ही उसने महंत से संपर्क स्थापित करने की कोशिश की थी। जाहिर है। अब तो मुझे एक और बात का भी शक हो रहा है। कौन सी बात का?
महंत पिछली रात किरण भार्गव के होटल के कमरे के सामने मुझे मिला था। तब मैंने उसे बताया था कि किरण भार्गव का खून हो गया था, लेकिन तब तक किरण भार्गव शायद पहले ही महंत से मिल चुकी थी और महंत को मालूम था कि खून उसका नहीं हुआ था। उसने जानबूझकर मुझे ये बात नहीं बताई थी, क्योंकि वो जानता था कि ये बात ब्लास्ट में जरूर छपेगी और फिर अगले दिन मेरी बहुत किरकिरी होगी। जरूर यही वो चाहता था। शायद इसीलिए उसी ने जानबूझकर किरण भार्गव को सुबह तीन बजे तक होटल वापस लौटने से रोके रखा था। जरूर यही बात होगी सुनील, इसी से मुझे लगता है कि ये महंत का बच्चा अपने बाप की नहीं, किसी मिरासी की औलाद होगा। सुनील ने बड़े विचारपूर्ण ढंग से अपने सिगरेट का आखिरी कश लगाया और उसे एस्ट्रे में झोंक दिया। देख लेना, रमाकांत बोला, किरण भार्गव ने अगर ब्लास्ट पर अपनी मौत की झूठी खबर छापने की एवज में मानहानि का मुकदमा दायर किया तो अदालत में उसका भोंपू भी मंगलदास महंत ही होगा। जरूर होगा, और अगर लड़की ब्लास्ट पर केस नहीं भी करना चाहेगी तो भी वो जबरन ऐसा करवाएगा। आखिर उसने मेरी वजह से पिछली बार हुई अपनी तौहीन का मुझसे बदला भी तो लेना है। खैर, तुम आज की बैठक की सबसे अधिक सनसनीखेज बात सुनो। कौन सी? सुनील संशक स्वर में बोला। पुलिस ने कीर्ति को गिरफ्तार कर लिया है। ओ नो, मैं सच कह रहा हूं, अग्नि मेरे हाथ में है। रमाकांत अपने हाथ में थमे सिगरेट को ऊंचा करके सुनील को दिखाता हुआ बोला। क्या इल्जाम लगाया है उन्होंने कीर्ति पर? सुनील का ध्यान उसके उस अनोखे एक्शन की ओर नहीं था। क्या ये भी कोई पूछने की बात है? कत्ल का इल्जाम लगाया गया है उस पर, और चोरी का भी। चोरी का भी? हाँ, पुलिस का ऐसा ख्याल है कि अपनी चचेरी बहन का नेकलेस भी उसी ने चुराया है, इसीलिए वो रश्मि के चीखने पर किसी के भी नीचे पहुंचने से पहले वहां मौजूद थी और इसीलिए खिड़की से बाहर किसी के कदमों के निशान नहीं मिले थे। चोर तो घर में ही मौजूद था। पुलिस ने उसके पास से नेकलेस बरामद किया है क्या? नहीं, पुलिस के कथनानुसार उसके पास उस नेकलेस की कहीं गायब कर देने के लिए जरूरत से ज्यादा वक्त था। लेकिन वो एक पैसे वाले बाप की बेटी है, उसे क्या जरूरत पड़ी थी नेकलेस चुराने की? फैंसी लालच मोह, आखिर वो उस नेकलेस की अनुकृति थी जो कभी मल्लिका नूर जहां पहना करती थी। यही वजह है कि उसने बाकी जेवरात की तरफ ध्यान नहीं दिया था।
नॉनसेंस। ऑफ कोर्स, लेकिन प्यारियों, ये ख्याल मेरा नहीं, पुलिस का है। पुलिस का भी ऐसा ख्याल क्यों है? कल रात मैं रुक्मणी देवी के घर गया था। मुझे खुद उन लोगों ने बताया था कि रश्मि की चीख पुकार सुनकर जब वो लोग उसके बेडरूम के दरवाजे पर पहुंचे थे तो उनके कितनी ही देर दरवाजा पीटते रहने पर रश्मि ने भीतर से दरवाजा खोला था। जब दरवाजा भीतर से बंद था तो कीर्ति चोर कैसे हो गई? चोरी के बाद वो बाहर किधर से निकली? शायद दरवाजा बंद नहीं था और वो लोग बौखलाहट में उसे बाहर से पीटते रहे थे। और फिर रश्मि ने खुद कहा है कि उसने चोर की खिड़की के रास्ते बाहर कूदकर वहां से भागते देखा था। वो शायद अब ऐसा नहीं कहती। उस बेचारी लड़की को सरासर फंसाया जा रहा है। हाँ, हो सकता है। और कत्ल का इंतजाम उस पर कैसे आयद हो गया? सिर्फ इसलिए क्योंकि उसकी कार के टायरों के निशान घटनास्थल पर पाए गए थे। एक तो इसलिए, रमाकांत ने कहा, पुलिस सारे परिवार के बयान लेने के बाद इस नतीजे पर पहुंची है कि कल रात अपनी कार को सेंट्रल पार्क लेकर और कोई नहीं, कीर्ति ही गई थी। दूसरे, कीर्ति के सामान की तलाशी पर उसके एक ब्लाउज पर खून के धब्बे पाए गए थे। पुलिस ने अपनी लेबोरेटरी में उनका मुआयना करने पर पाया है कि वो इंसानी खून के धब्बे थे। कीर्ति कहती है कि जब वो कार पर राजनगर आ रही थी तो रास्ते में उसकी नक्सीर फूट पड़ी थी और उसके ब्लाउज पर मौजूद खून के धब्बे उसकी नाक से टपके खून से बने थे। लेकिन पुलिस क्लेम कर रही है कि खून के छोटे उसके छींटे उसके ब्लाउज पर तब पड़े थे जब उसने पार्क में उस लड़की की पीठ में चाकू घोंपा था। बॉश एंड नॉनसेंस रमाकांत, लाश मैंने देखी थी और उसकी पेट में बना चाकू का जख्म भी मैंने देखा था। उसे देखकर हरगिज ऐसा नहीं लगता था कि खून उसमें से फव्वारे की तरह उछलकर बाहर निकला होगा। ऐसा होता तो खून के उस प्रकार के छींटे उसकी पोशाक की पेट पर भी पड़े होते। जब खून के छींटे लाश पर नहीं थे तो कीर्ति के ब्लाउज पर कैसे पड़ गए? ये बहस तो प्यारियों पुलिस से ही करना। और क्या कीर्ति के खिलाफ पुलिस के पास है कुछ? कीर्ति की कार के मुआयने में पुलिस को कार के अगले भाग में ड्राइविंग सीट की बगल वाले दरवाजे पर एक जगह खून का एक छोटा सा निशान बना मिला है।
वो भी नक्सीर फूटने से बहे खून से ही बना होगा। पुलिस को नक्सीर वाली बात पर विश्वास नहीं है सुनील। खैर छोड़ो, आगे बढ़ो रमाकांत। आगे ये कि घातक अस्त्र, वो चाकू जिससे कि हत्या हुई है, रुक्मणी देवी की कोठी के कंपाउंड की चार दीवारी के साथ साथ उगी झाड़ियों में पड़ा पाया गया है। चाकू का फल जमीन में धसा हुआ था और उसका एंगल बता रहा था कि उसे चलती कार में से वहां फेंका गया था। और पुलिस का दावा है कि ये काम कीर्ति ने किया था। हाँ, उसने चाकू की संभाल कर घटनास्थल से लाकर रास्ते में कहीं फेंकने की बजाय वहां फेंकने की बेवकूफी क्यों की जहां की वो ठहरी हुई थी? घबराहट और ना तजुर्बेकारी की वजह से, बिल्कुल वैसे ही जैसे उसका वो सफेद रंग का जनाना पर्स कार में पड़ा रह गया था, जो कि किरण भार्गव का है। उसकी कार में किरण भार्गव का पर्स कैसे पहुंच गया? क्या वो भी उसी ने चुराया था? वो पर्स हत प्राण के पास रहा होगा, वही अनजाने में पर्स को कार में छोड़ गई होगी और कीर्ति को उसकी खबर नहीं लगी होगी। लेकिन बाद में तो उसे पर्स की खबर लग गई थी। उसने पर्स को कहीं ठिकाने लगा देने के स्थान पर उसके बारे में मुझे क्यों बताया और फिर मेरी ही राय पर उसके बारे में पुलिस को बताकर अपने लिए आ बैल मुझे मार जैसी हालत क्यों की? ये तो वही बेहतर जानती होगी। और अगर उसकी कार में वो पर्स मारने वाली मरने वाली ने छोड़ा था तो मरने वाली के पास ही किरण भार्गव का पर्स कैसे आ गया? ये मरने वाली ही बेहतर जानती रही होगी, जो कि अब कुछ बता नहीं सकती। जाहिर है ये बात निर्विवाद रूप से सिद्ध हो चुकी है कि कत्ल उसी चाकू ने से हुआ है जो वहां झाड़ियों में पड़ा पाया गया है। हाँ, क्या उस पर कीर्ति की उंगलियों के निशान मिले हैं? नहीं। जिस लड़की में अपनी उंगलियों के निशान मर्डर वेपन से पोंछ देने की अक्ल हो, तुम उससे ऐसी जहालत की उम्मीद करते हो कि उसने उसे वहां फेंका हो जहां से कि वो बरामद हुआ। मैं नहीं करता सुनील, पुलिस करती है। रमाकांत, मेरा दावा है कि उस लड़की को फंसाया जा रहा है। मैंने तो कीर्ति को देखा नहीं, लेकिन क्या वो खूबसूरत है? हाँ, निहायत। और जवान भी? हाँ हाँ, बेहद।
फिर तुम्हारा ऐसा दावा क्यों नहीं होगा भला? किसी मुसीबत ज़दा लड़की की हिमायत अगर जनाब रमाकांत ने वार्तालाप में ठिठक कर एक व्यंग्यात्मक निगाह सुनील पर डाली, नहीं करेंगे तो और कौन करेगा? अपनी ज़िंदगी को तकरीबन मुसीबतें तुमने अपनी इस आदत की वजह से ही तो बुलाई हैं कि तुम किसी हसीना को मुसीबत में नहीं देख सकते। You can not see a damsel in distress, right? Ramakant, तुम कुछ भी कहो, ये लड़की। एकाएक टेलीफोन की घंटी बज उठी। सुनील ने रिसीवर उठाकर कान से लगाया। एक क्षण दूसरी ओर से आती आवाज़ सुनी और फिर फ़ौरन टेलीफोन रमाकांत की ओर बढ़ाता हुआ बोला, विश्वनगर से तुम्हारी ट्रंक कॉल है, पीपी। जौहरी का फोन होगा। रमाकांत रिसीवर थामता हुआ बोला, मैं यूथ क्लब कहकर आया था कि मैं यहाँ आने वाला था। रमाकांत ने रिसीवर कान से लगा लिया। कई क्षण वार्तालाप में लगा रहने के बाद उसने रिसीवर क्रेडिट पर रख दिया और बोला, वेरी गुड। क्या वेरी गुड? सुनील उत्सुक भाव से बोला। जौहरी का ही फोन था। उन जूतों की वजह से मरने वाले की शिनाख्त हो गई है। जौहरी उस शू कंपनी में गया था जहाँ की वो जूते बने थे। वहाँ से उसे मालूम हुआ है कि वैसे जूते वो केवल एक ही ग्राहक के लिए बनाते थे। उस ग्राहक का नाम मिस कुसुम नांगिया है। विश्वनगर में कुसुम नांगिया का पता है रिवीरा अपार्टमेंट्स, सुभाष रोड। अपने अपार्टमेंट में वो रहती भी थी और वहीं उसने अपना ऑफिस भी बनाया हुआ था। ऑफिस कैसा? क्या करती थी वो? सुनोगे तो तबीयत हरी हो जाएगी तुम्हारी। अच्छा, क्या करती थी वो? एक प्राइवेट डिटेक्टिव एजेंसी खोल रखी थी उसने। अपने जीवन काल में एक प्राइवेट डिटेक्टिव थी ये मिस कुसुम नांगिया। कमाल है, हिंदुस्तान में और लेडी प्राइवेट डिटेक्टिव। जी हाँ। क्या ये गारंटी है कि वो लड़की यहाँ सेंट्रल पार्क में मरी पाई गई है? एकदम पक्की बात। मैंने तुम्हें बताया ही थी कि जौहरी उसके थोबड़े की तस्वीर साथ लेकर गया था। उस तस्वीर से शू कंपनी वालों ने और रिवीरा अपार्टमेंट्स में रहने वाले अन्य कई लोगों ने उसे साफ पहचाना था कि वो कुसुम नांगिया थी। जौहरी अब वहाँ क्या कर रहा है? लड़की के ही बारे में और जानकारी हासिल करने की कोशिश कर रहा है। लड़की के धंधे के बारे में सुनकर मुझे सूझा था कि क्या पता वो किसी सीरियस केस की तफ्तीश के सिलसिले में यहाँ आई हो और उसी चक्कर में यहाँ उसकी हत्या हो गई हो। रमाकांत, विश्वनगर चलो। कहाँ चलो? विश्वनगर कार पर। सदके जावा, विश्वनगर जाने को तो यूँ कह दिया जैसे वो सेंट्रल पार्क के बगल में कोई मोहल्ला है। मजाक मत करो रमाकांत।
मजाक तो तुम कर रहे हो सुनील। विश्वनगर इम्पाला में जाने पर जानते हो कितना पेट्रोल खर्च होगा? मैं डलवाऊंगा ना। और मुझमें पेट्रोल कौन डलवाएगा? वो भी मैं। और सुनील ने मेज के दराज में से एक जॉनी वॉकर ब्लैक लेबल की बंद बोतल निकालकर मेज पर रख दी। ठीक है, चलते हैं। तुम भी क्या याद करोगे कि कोई यार मिला था। Thank you. लेकिन इतनी हाई हाई किस लिए? रमाकांत, ये मेरी इज्जत का सवाल है। इस केस का मुकम्मल पुलंदा मैंने खुद नहीं बांधा, फौरन नहीं बांधा तो मलिक साहब के सामने मेरी नाक नीची हो जाएगी। नाक नीची होने से बचाने का एक तरीका तो तुम्हें मैं बता सकता हूं। कौन सा? नाक को काट कर जेब में रख लो, ना रहेगा बांस ना बचेगी बांसुरी। Shut up Ramakant. Yes sir. Sunil ने अपना पोर्टेबल टाइपराइटर अपनी ओर घसीट लिया, उसमें कागज डाला और फिर तूफानी रफ्तार से उसकी उंगलियां कीबोर्ड पर दौड़ने लगी। अगली सुबह सुनील रमाकांत के साथ विश्वनगर में था। वहां आने से पहले वो अपनी व्यक्तिगत गारंटी के साथ रिपोर्ट रॉय को देकर आया था, लेकिन पार्क में मिली लाश के बारे में वो रिपोर्ट छापने की रॉय की तब तक हिम्मत नहीं हुई थी जब तक उसने मलिक साहब से बात नहीं कर ली थी। कुसुम नांगिया की लाश की पुलिस से हासिल तस्वीर के साथ वो रिपोर्ट प्रेस में चली गई। अगले दिन फिर लाश को सही शिनाख्त करने का दावा करने वाला ब्लास्ट इकलौता अखबार होने वाला था। कुसुम नांगिया की तस्वीर के साथ उसके स्पेशल जूतों की तस्वीर भी छपी थी और उसके असाधारण पेशे का विशेष रूप से जिक्र था। एक अलग रिपोर्ट में सुनील ने कीर्ति के निर्दोष होने की बड़ी जोरदार पैरवी की थी और बड़ी लचर सी सरकमस्टेंशियल एविडेंस के दम पर लड़की को कत्ल के इल्जाम में फंसाने की पुलिस की नीयत की बड़ी तीव्र भर्त्सना की थी और उन्हें रुक्मणी देवी और उसके परिवार से बारीकी से पूछताछ न करने का दोषी ठहराया था। सुनील जानता था अगले दिन ब्लास्ट तहलका मचा देने वाला था। ब्लास्ट में ऐसी कोई बात छपना जिसकी जानकारी अभी पुलिस को भी नहीं लगी हो, उसकी अकर्मण्यता का जीता जागता सबूत होना था। लेकिन उनके विपक्षी अखबार क्रॉनिकल का रवैया ब्लास्ट से उल्टा था। क्रॉनिकल ने कीर्ति की गिरफ्तारी के संदर्भ में पुलिस की भूरी भूरी प्रशंसा की थी और कहा था कि पुलिस ने एक बड़े पेचीदे केस को न केवल यूं आनन फानन सुलझा लिया था, बल्कि अपराधी को गिरफ्तार भी कर लिया था।
क्रॉनिकल में ही किरण भार्गव की तस्वीर के साथ ब्लास के प्रति उसका बयान छपा था। किरण भार्गव ने कहा था कि वो अपने वकील मंगलदास महंत से ब्लास पर मानहानि का दावा करने के सिलसिले में मंत्रणा कर रही थी। उसने ये संकेत दिया था कि उसकी मौत की झूठी खबर छापने की एवज में वो ब्लास से लाखों का हर्जाना वसूल करने का इरादा रखती थी। विश्वनगर में उनकी मुलाकात जौहरी से हुई। क्या खबर है? रमाकांत ने पूछा। विशेष खबर कोई नहीं, जौहरी बोला, लेकिन एक बात है जो विशेष साबित हो सकती है, लेकिन जिसे मैंने अभी चेक करने की कोशिश नहीं की। क्या? एक आदमी कल शाम से ही कुसुम नांगिया के फ्लैट के चक्कर लगा रहा है। पिछली रात के दो बजे तक वो उसकी फिराक में आधी दर्जन फेरे लगा चुका था और सुबह फिर आया था। है कौन वो? उसका नाम विलास गुप्ता है। एक बार उसके पीछे लगाकर मैं इतना जान पाया था कि वो सुभाष रोड के ही एक होटल में ठहरा हुआ है और ये कि वो विशालगढ़ से यहाँ आया है। कुसुम नांगिया से मिलने के लिए वो क्यों मरा जा रहा है, ये मुझे मालूम नहीं। इस वक्त कहाँ है वो? अपने होटल में। रमाकांत ने सुनील की ओर देखा। उससे मिलते हैं, सुनील बोला, जो आदमी बाहर से आया है और रात भर से कुसुम नांगिया के अपार्टमेंट के चक्कर काट रहा है, वो दिलचस्पी से खाली नहीं हो सकता। तो चलो, रमाकांत जौहरी से बोला। रमाकांत की कार में सवार होकर तीनों विलास गुप्ता के होटल पहुँचे। विलास गुप्ता एक लगभग पैंतीस साल का, गठीले शरीर का, आकर्षक व्यक्तित्व वाला आदमी निकला। सुनील ने उसे अपना परिचय CID इंस्पेक्टर चक्रवर्ती के रूप में दिया। रमाकांत और जौहरी का परिचय उसने जानबूझकर नहीं दिया, लेकिन दोनों ने ऐसी गंभीर सूरतें बनाकर रखी जैसे वो सुनील के सहकारी हों और सुनील का इशारा मिलते ही किसी भी क्षण उसे गिरफ़्तार कर सकते हों। क्या तुम्हारा नाम विलास गुप्ता है? सुनील कठोर स्वर में बोला, और तुम विशालगढ़ से आए हो? तुम्हें कैसे मालूम? तुम कल सारी रात कुसुम नांगिया नामक प्राइवेट डिटेक्टिव के अपार्टमेंट के चक्कर लगाते रहे हो। तुम्हें कैसे मालूम? वो और भी घबरा गया। सवाल के बदले में सवाल मत करो, जो पूछा जाए उसका जवाब दो। उसने धीरे से सहमति में सिर हिला दिया। कुसुम नांगिया से क्या रिश्ता है तुम्हारा?
कोई जाती रिश्ता नहीं, विलास गुप्ता बोला, सिर्फ बिजनेस का रिश्ता है। क्या मतलब? वो एक प्राइवेट डिटेक्टिव है, मैं उसका क्लाइंट हूं। मैंने उसे एक बहुत महत्वपूर्ण काम सौंपा था जिसकी रिपोर्ट मुझे नहीं मिली, इसीलिए मैं खुद चलकर यहां आया हूं और ये जानने के लिए कुसुम नांगिया की तलाश कर रहा हूं कि मेरे केस का क्या हुआ। केस क्या है? क्या ये बताना जरूरी है? बताने में कोई ऐतराज? ऐतराज तो नहीं, लेकिन तो फिर कह भी चुको। विलास गुप्ता एक क्षण हिचकिचाया और फिर बोला, मैं विशालगढ़ में एक कैसीनो चलाता हूं। मेरे कैसीनो में एंटरटेनमेंट का हर प्रकार का इंतजाम है, जैसे कैबरे, ड्रिंक्स, गैम्बलिंग। गैम्बलिंग भी? हाँ, लेकिन ये तो गैर कानूनी है। फिर सुनील को याद आया कि उस वक्त वो खुद पुलिस वाला बना हुआ था, इसलिए वो जल्दी से बोला, जरूर तुम्हें स्थानीय पुलिस की प्रोटेक्शन हासिल होगी। अब आप लोगों से क्या छुपाना, वो संकोचपूर्ण स्वर में बोला। खैर आगे बढ़ो, हमें इन बातों से कोई मतलब नहीं। ऐसी बातों की सुध लेना ना हमारा काम है और ना विशालगढ़ हमारा कार्य क्षेत्र है। हाँ तो क्या कह रहे थे तुम? कोई दो महीने पहले की बात है, विलास गुप्ता बोला कि एक दिन एक लड़की मेरे कैसीनो में आई। लड़की इंतहाई खूबसूरत थी और जुआ खेलने की नीयत से वहां आई थी। जुए की टेबल पर पहुंचते ही उसने बड़े अप्रत्याशित ढंग से जीतना शुरू कर दिया और जीतती ही चली गई। जब वो वहां से उठी तो तब तक वो मेरे को तीस हजार रुपए की थूक लगा चुकी थी। मुझे कुछ दाल में काला दिखाई देने लगा। मुझे न जाने क्यों ऐसा लगने लगा कि मेरे कैसीनो की गैम्बलिंग डैन का कोई कर्मचारी उससे मिला हुआ था और वही गुप्त रूप से जुए में जीतने में लड़की की मदद कर रहा था। साफ साफ मैं ऐसा कोई इल्जाम किसी पर नहीं लगा सकता था, इसलिए मैंने बात की चुपचाप जांच पड़ताल करवाने का फैसला किया। इस संदर्भ में मैंने कुसुम नांगिया की सेवाएं प्राप्त की। उसकी क्यों? वो तो तुम्हारे शहर में भी नहीं रहती। मैं उसे पहले से जानता था और बात ऐसी नाजुक थी कि उसे मैं हर किसी को कहना नहीं चाहता था। अगर मेरे क्लाइंटों को मालूम हो जाता कि उनके जुए में जीतने पर मैं उनके पीछे जासूस लगा देता था तो लोग मेरे कैसीनो में आना ही बंद कर देते और मेरा धंधा चौपट हो जाता। लेकिन कुसुम नांगिया पर मुझे भरोसा था कि वो बात की गोपनीयता बनाए रख सकती थी।
खैर, फिर? वो तीस हज़ार रुपए मेरे कैसीनो से जीतने के बाद वो लड़की अगले ही दिन वापस कैसीनो में अपेक्षित थी, लेकिन असल में आई वो दो हफ़्ते बाद। उसके बाद वो फिर गायब हो गई। लेकिन तब मैं उसके गायब हो जाने के बारे में फिक्रमंद नहीं था, क्योंकि तब तक मुझे मालूम था कि कुसुम नांगिया उसके पीछे लग चुकी थी। तो क्या उसके हाथ कुछ लगा? ज़रूर लगा होगा, क्योंकि उसने मुझे फ़ोन करके बताया था कि जो मैं जानना चाहता था, वो वो सबूत समेत जान चुकी थी और उसने मुझे मिलने के लिए अपने अपार्टमेंट पर बुलाया था। लेकिन वो खुद वहाँ नहीं थी। हाँ, लेकिन ऐसा उसकी किसी मजबूरी की वजह से भी हुआ हो सकता है। तीन चार हफ़्ते पहले वो एक बार मेरे कैसीनो में आई थी तो उसने मुझे बताया था कि वो विशालगढ़ के ही एक और केस पर भी काम कर रही थी। उसने मुझे ये संकेत दिया था कि दूसरा केस भी जुए की ही किसी गड़बड़ी से संबंधित था। क्या उसने ये नहीं बताया था कि वो केस क्या था? नहीं। आई सी। कुसुम नांगिया ने तुम्हारे केस से संबंधित कोई रिपोर्ट वगैरह नहीं भेजी कभी तुम्हें? नहीं। कभी उसने मुझे कुछ बताना होता था तो वो मुझे फ़ोन कर दिया करती थी। लिखत में कभी कोई रिपोर्ट उसने मुझे नहीं भेजी थी। हम्म। उस लड़की का नाम क्या था जिसके पीछे तुमने कुसुम नांगिया को लगाया था? विलास गुप्ता हिचकिचाया। ओह कम ऑन, सुनील उतावले स्वर में बोला, जब इतना कुछ बता चुके हो तो अब नाम छुपाने से क्या फ़ायदा? जनाब, नाम से आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए। ऐसी बातें मेरा धंधा बिगाड़ सकती हैं। मिस्टर गुप्ता, हम उस नाम का या तुमसे हासिल किसी भी जानकारी का कोई बेजा इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये हमारा तुमसे वादा है। वो खामोश रहा। अब फटाफट बोलो, क्या नाम था उस लड़की का? किरण भार्गव। सुनील ने एक अर्थपूर्ण निगाह रमाकांत पर डाली और फिर विलास गुप्ता से संबोधित हुआ। कुसुम नांगिया ने तुम्हें कहा था कि किरण भार्गव के बारे में जो कुछ तुम्हें मालूम करना चाहते थे, वो कुसुम नांगिया सबूत समेत मालूम कर चुकी थी। हाँ, उसने ऐसा ही कहा था। लेकिन क्या उसने ये नहीं बताया था कि वो जानकारी क्या थी? नहीं। ये भी नहीं कि वो जानकारी अच्छी थी या बुरी थी, यानी कि वो तुम्हारे हक में थी या तुम्हारे खिलाफ थी। उसने मुझे कुछ भी नहीं बताया था। ये सब कुछ वो मुझे यहाँ मुलाकात होने पर ही बताने वाली थी। सुनील कुछ क्षण सोचता रहा और फिर एकाएक बोला, फ़ोन कहाँ से किया था कुसुम नांगिया ने तुम्हें? अगर उसके अपार्टमेंट को ताला लगा हुआ है तो यहाँ से तो उसने फ़ोन किया नहीं होगा।
उसने मुझे राजनगर से फोन किया था। क्या तुमने उसे साफ कहते सुना था कि वो राजनगर से बोल रही थी? हाँ, लेकिन मुलाकात के लिए उसने तुम्हें यहां बुलाया था। इसका मतलब ये हुआ कि वो तुमसे पहले यहां पहुंच जाने की उम्मीद कर रही थी। जाहिर है। तुम्हें मालूम है इस वक्त किरण भार्गव कहाँ है? नहीं, लेकिन कुसुम नांगिया को यह बात जरूर मालूम होगी। तुम्हें पक्का विश्वास है कि तुम्हारे कैसीनो में किरण भार्गव ने किसी धोखाधड़ी से रुपया जीता था? मुझे इस बात पर सिर्फ शक है, इसीलिए तो तफ्तीश के लिए मैंने कुसुम नांगिया की सेवाएं प्राप्त की थी। हकीकत में मुझे कुसुम नांगिया से यह भी सुनने को मिल सकता है कि मेरा शक बेबुनियाद है। देखिए, कुसुम नांगिया की सेवाएं प्राप्त करने के पीछे मेरा उद्देश्य ये जानना भी था कि कहीं मेरे कैसीनो का ही कोई आदमी तो किरण भार्गव से मिला हुआ नहीं था। किरण भार्गव तो मुझे एक बार थूक लगा गई थी, वो आदमी तो मुझे बार बार थूक लगा सकता था। तीस हजार रुपए का नुकसान मैं एक बार बर्दाश्त कर सकता हूं, बार बार नहीं। अगर मेरा कोई आदमी मेरे साथ दगाबाजी कर रहा था तो मेरे लिए उसको फायर करना जरूरी था। हम्म, नाम क्या है तुम्हारे कैसीनो का? यही द कैसीनो। तुम अभी यहां ठहरोगे ना? हाँ, अब मैं विश्वनगर आया हूं तो मैं कुसुम नांगिया से मिले बिना तो नहीं जाऊंगा। एक बार ये सुनील के दिल में आया कि वो उसे बता दे कि कुसुम नांगिया मर चुकी थी, लेकिन फिर कुछ सोचकर उसने चुप रहना ही मुनासिब समझा। वो रिवीरा अपार्टमेंट्स पहुंचे। पूछताछ पर मालूम हुआ कि कुसुम नांगिया का अपार्टमेंट पहली मंजिल पर उसके अग्रभाग में था। सीढ़ियों के रास्ते वो पहली मंजिल पर पहुंचे। कुसुम नांगिया के अपार्टमेंट का दरवाजा खुला था। भीतर पुलिस थी और भीतर पु-, मौजूद पुलिसियों में से एक पुलिसिया सब इंस्पेक्टर बांसल था। नमस्ते बांसल साहब, सुनील अपार्टमेंट के भीतर दाखिल होता हुआ बोला। जौहरी और रमाकांत बाहर गलियारे में ही खड़े रहे। तुम? बांसल उसे देखकर हैरानी से बोला, तुम यहां कैसे? यही तो मैं तुमसे पूछना चाहता हूं। मुझे तो मकतूल की शिनाख्त के सिलसिले में यहां भेजा गया था, तो समझ लो मैं भी इसी सिलसिले में यहां आया हूं। बांसल ने संदिग्ध भाव से उसे घूरा। तुम्हारी यहां मौजूदगी, सुनील बोला, साफ जाहिर कर रही है कि तुम्हें मालूम हो चुका है कि मरने वाली कुसुम नांगिया थी। हाँ, लेकिन तुम यहां, कमाल है। कोई कमाल नहीं है दोस्त, इन्वेस्टिगेशन के मामले में प्रेस रिपोर्टर की नौकरी भी पुलिस जैसी ही होती है। बांसल खामोश रहा।
क्या कुछ मिला? सुनील ने पूछा। नहीं, बांसल इंकार में सिर हिलाता हुआ बोला, ये दो कमरों का अपार्टमेंट है, हमने दोनों की तलाशी ली है, कहीं से भी कोई काम की चीज बरामद नहीं हुई। वैसे ज्यों ही मुझे पता लगा था कि मरने वाली प्राइवेट डिटेक्टिव थी, मुझे बड़ी उम्मीद हुई थी कि यहाँ की तलाशी से मालूम हो सकेगा कि वो राजनगर किस सिलसिले में गई थी। यहाँ कोई फाइल नहीं, रिपोर्टों का या खतों किताबत का कोई रिकॉर्ड नहीं, यहाँ तक कि पते या टेलीफोन नंबर लिखने के काम आने वाली कोई डायरी भी नहीं। कहीं ये सब यहाँ से पार तो नहीं कर दिया किसी ने? नहीं, ऐसा हुआ नहीं मालूम होता। लगता है अपने क्लाइंटों के लिए किए गए कामों की गोपनीयता बनाए रखने के लिए वो खुद ऐसा कोई रिकॉर्ड नहीं रखती थी। उधर टाइपराइटर के रोलर पर एक कागज चढ़ा हुआ है जिस पर कि वो कोई रिपोर्ट टाइप कर रही थी। उसमें यह बहुत गौर करने वाली बात है कि उसने उस रिपोर्ट की प्रतिलिपि बनाना जरूरी नहीं समझा है। सुनील ने कोने की एक मेज पर पड़े टाइपराइटर पर निगाह डाली। क्या मैं एक निगाह टाइपराइटर पर डाल सकता हूं? बांसल ने हिचकिचाते हुए सहमति में सिर हिलाया और बोला, लेकिन किसी चीज को हाथ मत लगाना। हरगिज नहीं लगाऊंगा। फिर टाइपराइटर की तरफ बढ़ने के स्थान पर पुलिस पहले सुनील पहले बाहर गलियारे में निकल गया। रमाकांत, वो धीरे से बोला, भीतर जो टेलीफोन है वो किसी स्विच बोर्ड की एक्सटेंशन मालूम होता है, जरा पता लगाओ वो स्विच बोर्ड इस इमारत में कहाँ है, और फिर ये जानने की कोशिश करो कि कुसुम नांगिया ने हाल ही में कहां कहां टेलीफोन किए थे। रमाकांत ने सहमति में सिर हिलाया। सुनील फिर अपार्टमेंट में दाखिल हुआ और टाइपराइटर के समीप पहुंचा। उसने देखा रोलर में लगे फुल स्केप कागज के ऊपर हेडिंग लिखा था, विकास गुप्ता के केस की फाइनल रिपोर्ट। सुनील ने आगे को झुककर जल्दी जल्दी उस टाइपशुदा कागज को पढ़ना आरंभ किया। लिखा था, मैंने तफ्तीश समाप्त कर ली है। मेरी धारणा है कि सब्जेक्ट की तीस हजार की जीत में वैसे किसी शरारत की संभावना नहीं है जिसका कि आपको शक था। उस रोज इत्तेफाक से सिलसिला बन ही ऐसा गया था कि लड़की की जीत की संभावनाएं बहुत बढ़ गई थी। उस रोज गेम में कांजीलाल देसाई नाम का एक वृद्ध शामिल था जो उस रोज पचास हजार रुपए हारा था। वो खेल में अनाड़ी था और केवल जुए के थ्रिल महसूस करने की खातिर जुए की टेबल पर जम गया था। उसका हारा रुपया किसी की जेब में तो जाना ही था, वो उस लड़की की जेब में चला गया।
लगता है कि लड़की कांजीलाल देसाई को जानती थी और ये भी जानती थी कि जुए के मामले में वो अनाड़ी था। ये मात्र संयोग नहीं हो सकता कि लड़की तभी तक जुआ खेली थी जब तक कांजीलाल देसाई जुआ खेला था। देसाई के उठते ही वो भी उठ गई थी। मुझे ये भी मालूम हुआ है कि आपके कैसीनो से वो दोनों इकट्ठे विदा हुए थे। इस बात से मुझे शक हो रहा है कि हो सकता है कि वो लड़की देसाई को जुआ खिलाने के लिए फंसाकर आपके कैसीनो में लाई हो। बहरहाल, आपके कैसीनो के किसी कर्मचारी पर आपका शक बेबुनियाद है। लड़की कैसीनो से रुपया जीतने के बाद इकबालपुर गई थी और ढेरों रुपया जीती होने के बावजूद न जाने कि उन लोगों से लिफ्ट मांग मांग कर वापस विश्वनगर लौटी थी। इकबालपुर में उसने नरेंद्र वर्मा नामक एक युवक से लिफ्ट मांगी थी, जो कि उसे केवल राजनगर तक ही ला पाया था। वहां से उसे फिर लिफ्ट मिल गई थी और वो विश्वनगर लौट आई थी। पीछे नरेंद्र वर्मा तारकपुर में हुए एक मोटर एक्सीडेंट के लिए जिम्मेदार ठहराया गया था और गिरफ्तार कर लिया गया था। लड़की कहती है कि वो जानती है कि नरेंद्र वर्मा ने कोई एक्सीडेंट नहीं किया था और ये कि उसकी गवाही नरेंद्र वर्मा को साफ बरी करवा सकती थी, लेकिन फिर भी न जाने क्यों वो सीधे आकर तारकपुर की पुलिस से बात नहीं करना चाहती। अलबत्ता वो नरेंद्र वर्मा के वकील से संपर्क में है, जो कि राजनगर में रहता है। लड़की इस वक्त राजनगर में है। अपने दूसरे केस के सिलसिले में मैंने भी वहीं जाना है। मेरा दूसरा क्लाइंट मुझे यहाँ लाने लेने आने वाला है। उसके आने से पहले मैं आपके केस की ये रिपोर्ट टाइप कर जाना चाहती हूँ। उम्मीद है कि उसके आने से पहले आप यहाँ पहुँच जाएंगे और ये रिपोर्ट मैं आपको सौंप सकूंगी। लेकिन अगर मेरा दूसरा क्लाइंट आपसे पहले यहाँ पहुँच गया तो वो रिपोर्ट मैं आपके होटल के रिसेप्शन पर छोड़ जाऊंगी और बाद में मौका लगने पर होटल में ही आपको फ़ोन करूंगी। दरअसल राजनगर में जिस दूसरे केस के सिलसिले में मैं जा रही हूँ वो इतना बड़ा। रिपोर्ट वहीं समाप्त हो गई थी। चालू फिक्रे के ऐन बीच में सुनील ने सिर उठाया तो देखा उसकी बगल में बांसल खड़ा था। पता नहीं कब वो वहां आ खड़ा हुआ था। इसमें जिस दूसरे क्लाइंट का जिक्र है, बांसल बोला, वो बहुत ही ज्यादा जल्दी में होगा। जो कुसुम नांगिया ये रिपोर्ट पूरी नहीं कर सकी। उसने रिपोर्ट विलास गुप्ता के होटल के रिसेप्शन पर पहुंचा कर आनी थी, लेकिन यहां लग रहा है कि उसे फिक्रा पूरा करने का मौका नहीं मिला था।
और लगता है कि राजनगर पहुंचते ही लड़की का कत्ल हो गया था, सुनील बोला। वो कैसे? जिस विलास गुप्ता का रिपोर्ट में जिक्र है उससे मेरी बात हुई थी। वो कुसुम नांगिया के बुलावे पर यहां आया था और अभी भी रिपोर्ट का इंतजार कर रहा है। राजनगर पहुंचकर कुसुम नांगिया को अगर इत्मीनान का मौका मिला होता तो उसने कम से कम फोन तो कर दिया होता विलास गुप्ता को। ये विलास गुप्ता कहाँ मिल गया तुम्हें? सुनील ने उसे विलास गुप्ता से मुलाकात की कहानी सुना दी और उसके होटल का पता भी बता दिया। सुनील, फिर बांसल ने खुद ही बताया, एक दिलचस्प चीज मिली है यहां। क्या? सुनील ने पूछा। कुसुम नांगिया का पर्स, जो कि राजनगर में उसकी लाश के पास मिलना चाहिए था, इसमें उसके रोजमर्रा के इस्तेमाल की वो तमाम चीजें मौजूद हैं जो हर वक्त उसके पास होनी चाहिए थी, जैसे उसका ड्राइविंग लाइसेंस, जैसे गृह मंत्रालय द्वारा उसे इशू किया गया उसका प्राइवेट डिटेक्टिव का लाइसेंस, जैसे उसकी चाबियों का गुच्छा। उसका ये पर्स यहां कैसे पहुंच गया? सुनील ने पूछा। पहुंचा नहीं, शायद वो उसे यहां से लेकर ही नहीं गई थी। यहां से रवाना होने की हड़बड़ी में शायद वो उसे यहां से ले जाना भूल गई थी। तुम कहते हो पर्स में उसकी चाबियों का गुच्छा भी था? हाँ। उसमें इस अपार्टमेंट के मुख्य द्वार की चाबी भी थी? हाँ थी। तो फिर तो अपार्टमेंट का मुख्य द्वार तुम्हें खुला मिला होगा, क्योंकि चाबियां भीतर थी। नहीं, अपार्टमेंट का मुख्य द्वार हमें बंद मिला था। मुख्य द्वार में जो ताला फिट है वो इस प्रकार का है कि द्वार भड़काए जाने पर अपने आप लॉक हो जाता है, लेकिन खोलना उसे चाबी लगाकर पड़ता है। आई सी। उसके बाद सुनील ने बांसल का धन्यवाद किया और वहां से बाहर निकल आया। वो ग्राउंड फ्लोर पर पहुंचा। जौहरी और रमाकांत इम्पाला में बैठे हुए थे। सुनील को देखकर रमाकांत ने कार का हॉर्न बजाया। सुनील सीधा कार की तरफ बढ़ गया और भीतर रमाकांत की बगल में जा बैठा। रमाकांत ने धीरे से कार आगे बढ़ा दी। सुनील ने अपना लकी स्ट्राइक का पैकेट निकालकर एक सिगरेट सुलगा लिया और फिर पूछा, स्विच बोर्ड से क्या पता लगा? प्राइवेट डिटेक्टिव साहिबा ने रमाकांत बोला, पिछले कुछ दिनों में जो पंद्रह बीस टेलीफोन कॉल की थी उनमें से आधी एक ही नंबर पर की गई थी। इस बात को उस नंबर के महत्व की तरफ संकेत मानकर मैंने मालूम किया है कि वो नंबर किसी भूला भाई देसाई का है। देसाई? हाँ, क्यों? क्या तुम जानते हो किसी देसाई को?
एक देसाई का जिक्र उस रिपोर्ट में था जो कुसुम नांगिया के टाइपराइटर में लगी हुई थी। रमाकांत, तुमने भूला भाई देसाई का पता मालूम किया क्या? हाँ, सत्रह सौ पिचासी संत नगर। तो संत नगर चलो। पहले से ही वहीं चल रहे हैं प्यारियों, मुझे मालूम था तुम वहां जाने की फरमाइश जरूर करोगे। Thank you. ये भी तुम किस रिपोर्ट का जिक्र कर रहे थे? सुनील ने सब बताया। हम्म, सारी बात सुनकर रमाकांत गंभीर स्वर में बोला। रमाकांत, सुनील गंभीर स्वर में बोला, अब सवाल ये पैदा होता है कि कुसुम नांगिया का वो क्लाइंट कौन था जो उसे अपने साथ राजनगर लेकर गया था। उसको राजनगर ले जाया जाना ये साबित करता है कि काम राजनगर से संबंधित था। राजनगर में ऐसा आदमी कौन हो सकता है जिसे नगर के बाहर के प्राइवेट डिटेक्टिव की, और वो भी लेडी प्राइवेट डिटेक्टिव की सेवाओं की जरूरत पड़ गई थी। बैरिस्टर मंगलदास महंत के बारे में क्या ख्याल है? ख्याल तो उस काइया वकील के बारे में बड़ा नेक है, लेकिन ऐसी कोई दूर दराज की बात भी तो सामने नहीं आ रही जो कुसुम नांगिया के साथ उसका रिश्ता जोड़ सकती हो। लेकिन होगी जरूर, रमाकांत ने कहा। ऐसा हम इसलिए सोचते हैं क्योंकि हम महंत के खिलाफ हैं। हकीकत में तो ऐसी कोई बात दिखाई नहीं दे रही ना। रमाकांत खामोश रहा। कार संत नगर पहुंची। वहां का सत्रह सौ पिचासी नंबर हर बड़े शहर में पाए जाने वाले सरकारी क्वार्टरों जैसा एक क्वार्टर निकला। भूला भाई देसाई एक लगभग साठ साल का कृशकाय वृद्ध निकला जो छड़ी टेक कर चलता था और उस क्वार्टर में अपने बेटों पोतों के साथ रहता था। सुनील ने उसे अपना परिचय दिया। वृद्ध ने सुनील, रमाकांत और जौहरी को बैठक में लाकर बिठाया। देसाई साहब, सुनील मीठे स्वर में बोला, हम एक कत्ल के सिलसिले में आपसे चंद सवाल पूछना चाहते हैं। कैसे सवाल? वो सहज भाव से बोला। पहले तो यही बताइए कि क्या आप कांजीलाल देसाई नाम के किन्हीं साहब को जानते हैं? बहुत अच्छी तरह से जानता हूं। कांजीलाल देसाई मेरा छोटा भाई है। आई सी। क्या आप कुसुम नांगिया को भी जानते हैं? वो जो प्राइवेट डिटेक्टिव है? जी हाँ, वही। उसे भी जानता हूं। उसे कैसे जानते हैं आप? बरखुरदार, पहले तुम मेरे एक सवाल का जवाब दो। पूछिए। कत्ल किसका हुआ है? कुसुम नांगिया का। कब, कहां? परसों रात राजनगर में। किसने किया? ये अभी मालूम नहीं हो सका। ओह, बहुत होशियार लड़की थी बेचारी।
आप कुसुम नांगिया को जाती तौर पर जानते थे क्या? नहीं, मैं उसे सिर्फ इसलिए जानता हूं क्योंकि हाल ही में मैंने उसकी व्यावसायिक सेवाएं प्राप्त की थी। आपने एक स्त्री प्राइवेट डिटेक्टिव को क्यों चुना? मैंने सोचा था कि उसके औरत होने की वजह से किसी को यह सूझेगा ही नहीं कि वो प्राइवेट डिटेक्टिव थी, इसलिए वो ज्यादा मुस्तैदी से काम कर सकती थी। काम क्या था? काम ये था कि मैं उन हालात की उससे तफ्तीश करवाना चाहता था जिनमें मेरे भाई की मौत हुई थी। आपका मतलब है कि कांजीलाल देसाई अब इस दुनिया में नहीं है? हाँ, यही मतलब है मेरा। उसकी मौत बड़ी रहस्यपूर्ण स्थिति में हुई थी। हकीकत जानने के लिए मैंने कुसुम नांगिया की सेवाएं प्राप्त की थी। किस्सा क्या है? मेरा भाई एक पैसे वाला आदमी था। वो पैसा उसने दिन रात मेहनत करके खुद कमाया था, क्योंकि हर वक्त उसको पैसे की धुन लगी रहती थी। इसलिए जिंदगी के आनंद से तो वो महरूम रहा ही। अपने कमाए पैसे का आनंद उठाना भी उसे कभी नहीं सूझा। फिर उसकी बीवी मर गई, औलाद उसके कोई हुई ही नहीं थी, अकेला रह गया बेचारा। तब जिंदगी की बाबत उसका नजरिया भी बदला। उसने महसूस किया कि पैसा कमाने की धुन में वो खामखा कोल्हू के बैल की तरह जुटा रहा। जो दौलत उसने कमाई थी वो किसके लिए थी? बीवी बेचारी मर गई, औलाद हुई नहीं। कहने का मतलब ये है कि उन हालात में उसे अपने पैसे का सुख भोगने का ख्याल आया। उसे बढ़ोती में ऐश करने की सूझी। कांजीलाल मुझसे दस साल छोटा था। मैंने उसे बहुत समझाया कि अब उसकी प्ले बॉय बनने की उम्र नहीं थी, लेकिन उसने मेरी एक नहीं मानी। ऐश के नाम पर करते क्या थे आपके भाई साहब? सब कुछ करता था वो। मैंने अपनी आंखों से तो उसे कुछ करते देखा नहीं था, लेकिन लोगों के मुंह से सुना था कि वो संदिग्ध चरित्र वाली स्त्रियों की सोहबत में देखा जाता था। पूरी पूरी रात नाइट क्लबों में गुजारता था, रेस के घोड़ों पर दाव लगाता था, जुआ खेलता था, क्या नहीं करता था वो। मौत कैसे हो गई थी उनकी? कांजीलाल तफरी के चक्कर में विशालगढ़ गया था। कहता था वहां एक कैसीनो था जो एकदम विलायती अंदाज से चलाया जाता था। फिर विशालगढ़ से ही उसकी मौत की खबर आई। मैं भागा भागा वहां गया। मालूम हुआ कि कांजीलाल का हार्ट फेल हो गया था। फिर जब मैंने उसके सामान का मुआयना किया तो मैंने पाया कि अपनी मौत से केवल एक दिन पहले उसने साठ हजार रुपए के ट्रेवलर चेक कैश करवाए थे।
कांजीलाल जी अपने पास रुपया ट्रेवलर चेक्स की सूरत में रखते थे क्या? हाँ, विशालगढ़ वो एक लाख रुपए के ट्रेवलर चेक लेकर गया था। चालीस हजार के चेक सलामत उसके पास मौजूद थे, बाकी के उसने कैश करा लिए थे और पैसा पता नहीं कहाँ उड़ा दिया था। यही कुछ जानने के लिए आपने कुसुम नांगिया की सेवाएं प्राप्त की थी? हाँ। आपको उनकी मौत संदिग्ध क्यों लगी? एक तो साठ हजार रुपए की रकम गायब होने की वजह से, और दूसरे मैंने तो कभी सुना नहीं था कि कांजीलाल का दिल कमजोर था। हार्ट फेल मजबूत दिलों वालों का भी हो जाता है। हो जाता होगा। बहरहाल मुझे कांजीलाल की मौत पर शक था, इसीलिए मैंने कुसुम नांगिया को तफ्तीश के लिए नियुक्त किया। कुसुम नांगिया समय समय पर आपको रिपोर्ट तो भेजती रहती रही होंगी? नहीं, रिपोर्ट वो कभी नहीं भेजती थी। मैंने पूछा था तो उसने कहा था कि रिपोर्ट भेजने का उसकी एजेंसी में रिवाज ही नहीं था। अपनी तफ्तीश का परिणाम वो खुद क्लाइंट के पास जाकर या टेलीफोन करके बताती थी। क्या कुसुम नांगिया का कोई ऐसा फोन आपके पास आया था या वो खुद आई थी? नहीं, लेकिन उसकी मंगलवार रात को साढ़े नौ बजे करीमाबाद से भेजी गई एक टेलीग्राम मुझे मिली थी। करीमाबाद राजनगर के समीप ही स्थित एक कस्बा था। क्या लिखा था उस टेलीग्राम में? सुनील ने पूछा। उसमें लिखा था, ठहरो, मैं तुम्हें टेलीग्राम दिखाता हूं। वृद्ध छड़ी टेकता हुआ दूसरे कमरे में गया और एक तय की हुई टेलीग्राम ले आया। उसने टेलीग्राम सुनील को सौंप दी और यथास्थान बैठ गया। सुनील ने टेलीग्राम खोलकर उसे उच्च स्वर में पढ़ा। लिखा था, मैंने विशालगढ़ में तफ्तीश समाप्त कर ली है। आपका भाई एक समझदार आदमी होते हुए भी बड़ी मूर्खतापूर्ण हरकतें करता रहा था। जिस रात वो मरा था उसी रात उसने कैसीनो में पचास हजार रुपए जुए में हारे थे। इससे पहले भी वो वहीं एक बार पंद्रह हजार रुपए हारा था और दस हजार रुपए उससे एक लड़की ने ये कहकर झटक लिए थे कि वो कर्जा था जो आपके भाई को बाद में लौटा देने वाली थी। लेकिन आपके भाई को प्रत्यक्षतः इन बातों से कोई ऐतराज नहीं था। प्रत्यक्षतः वो ऐश कर रहा था और खुश था, लेकिन इसी ऐश ने उसकी जान ली है। जाहिर है कि ऐसी हंगामा खेज जिंदगी का झटका उसका कमजोर दिल बर्दाश्त नहीं कर सका था। उसकी मौत में किसी फाउल प्ले की गुंजाइश नहीं। वो अपनी आई मौत मरा था। अभी मैं राजनगर जा रही हूं, जहां की एक अन्य केस के सिलसिले में मुझे एक आध दिन का काम है। विश्वनगर लौटकर विस्तृत वार्तालाप होगा। कुसुम नांगिया।
देसाई साहब, सुनील आशापूर्ण स्वर में बोला, ये टेलीग्राम अब आपके तो किसी काम की है नहीं। अगर आप इजाज़त दें तो इसे हम रख लें क्या? हाँ रख लो, भोला भाई देसाई ने संकोच बोला। शुक्रिया, अब एक आखिरी बात और। वो भी पूछो। आपके भाई साहब आपके कथनानुसार काफ़ी पैसे वाले आदमी थे। अपनी नए अंदाज की ज़िंदगी जीने के दौरान वो अपना सारा माल तो उड़ा नहीं गए होंगे। काफ़ी नावा पत्ता अभी भी बचा होगा ना? तुम कहना क्या चाहते हो बरखुरदार? वो माल विरासत में किसको मिला है? मुझे मिला है और किसे मिलता? मेरे अलावा कांजीलाल का कोई जीवित रिश्तेदार है ही नहीं। अपनी उस अय्याशी के दौर में अगर वो किसी नौजवान लड़की से शादी कर बैठते तो आपका तो बड़ा नुकसान हो जाता। क्या मतलब? कुछ नहीं, सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, देसाई साहब। सुनील रमाकांत और जौहरी देसाई के क्वार्टर से बाहर निकल आए। वे फिर रमाकांत की इम्पाला में आ सवार हुए। सुनील में हाथ में थमी टेलीग्राम फिर खोल ली और बोला, रमाकांत, ये टेलीग्राम ज़ाहिर करती है कि इसे भेजने के बड़ी हद दो घंटे बाद कुसुम नांगिया की राजनगर में हत्या हो गई थी। फिर रमाकांत बोला, इसका मतलब तो ये हुआ कि राजनगर में हत्यारा उसके आगमन की ताक में ही बैठा हुआ था। हाँ, ऐसा ही मालूम होता है। कुसुम नांगिया की ज़िंदगी के आखिरी लम्हों में हर काम आनन फानन हुआ मालूम होता है, सुनील बोला। वो यहाँ अपने ऑफ़िस में बैठी विलास गुप्ता की रिपोर्ट टाइप कर रही थी कि उसका क्लाइंट आ गया और उसे रिपोर्ट मुकम्मल करने का मौका दिए बिना उठाकर अपने साथ ले गया। रास्ते में वो बड़ी मुश्किल से टाइम निकालकर करीमाबाद से भूला भाई देसाई को ये टेलीग्राम भेज पाई। फिर वो राजनगर पहुँची और आनन फानन कत्ल कर दी गई। कहीं कोई घोटाला है प्यारे लाल? क्या घोटाला है? ये समझ आ जाए तो फिर मेला ही ना खत्म हो जाए। रमाकांत, इसकी मिस्ट्री इतनी गहरी नहीं है, लेकिन बिखराव ज़्यादा है। मिस्ट्री तो जैसे तुम्हारी समझ में आई रखी है। रमाकांत के स्वर में व्यंग्य का पुट था। बिखराव सिमट जाए तो मिस्ट्री अपने आप हल हो जाएगी। अभी तक जितनी बातें सामने आई हैं, वो अपने आप में तो मुकम्मल है, लेकिन उनका आपस में कोई रिश्ता नहीं स्थापित हो रहा। निश्चय ही सारी रहस्यपूर्ण घटनाओं का एक केंद्र बिंदु है और वही पल्ले नहीं पड़ रहा। रमाकांत खामोश रहा। उसने इंजन चालू किया और कार को सड़क पर डाल दिया।
मिसाल के तौर पर उस लड़की किरण भार्गव को लो। सुनील यूं बोला जैसे अपने आप से बात कर रहा हो। उसकी टांग हर जगह अड़ी मालूम होती है। उस लड़की के कैरेक्टर को जिस हद तक मैं समझा हूं, उसकी रूह में उसका क्रॉनिकल को दिया ये बयान गले से नहीं उतरता कि वो अपनी अंतरात्मा की पुकार से प्रेरित होकर नरेंद्र वर्मा के हक में गवाही देने के लिए राजनगर आई थी। और फिर महंत की उस टेलीग्राम का क्या मतलब है जो मैंने किरण भार्गव के पर्स में देखी थी और जिसमें महंत ने उसे राजनगर आने के लिए कहा था? महंत नरेंद्र वर्मा का वकील है। उसने महंत को किरण के बारे में बताया होगा। उसने महंत को यह बताया हो सकता है, सुनील बोला, कि उसने इकबालपुर से राजनगर तक एक नौजवान लड़की को लिफ्ट दी थी, लेकिन नरेंद्र वर्मा निश्चय ही उस लड़की का पता ठिकाना नहीं जानता था। जानता होता तो ये बात उसने गिरफ्तार होते ही पुलिस को बताई होती। हम्म रमाकांत, लड़की निश्चय ही महंत के बुलावे पर राजनगर आई है, इसीलिए आते ही उसने महंत की कोठी पर उसे फोन किया और इसीलिए वो आधी रात को इंपीरियल में उससे मिलने भी आया। लड़की को सिर्फ उसकी अंतरात्मा की पुकार राजनगर नहीं लाई, बल्कि कोई और बात लाई है। असली कहानी कोई और है। अब कहां चले? वापस घर, यहां अब कुछ नहीं रखा। रमाकांत ने कार हाईवे की ओर दौड़ा दी। सारे रास्ते सुनील यूं बड़बड़ाता रहा जैसे एक एक बात कई कई बार दोहराने से ही सारा रहस्य उसकी समझ में आ जाता। कार तारकपुर से गुजरने लगी तो एकाएक वो बोला, रोको। रमाकांत ने फौरन कार को ब्रेक लगाई और पूछा, की होया? तुमने कहा था कि नरेंद्र वर्मा तारकपुर में गिरफ्तार है। सुनील बोला, मैं उससे मिलना चाहता हूं। ये इस वक्त मुमकिन नहीं होगा, रात हो चुकी है सुनील, ये दिन में होने वाला काम है। तो फिर ऐसा करो, जौहरी को यहीं उतार दो। ये यहां रहकर नरेंद्र वर्मा के बारे में कोई जानकारी हासिल करने की और मेरी उससे मुलाकात का जुगाड़ करने की कोशिश करे। जब कोई बात बन जाए तो ये राजनगर फोन करके मुझे यहां बुला ले। जौहरी, सुन रहे हो? रमाकांत बोला। सुन रहा हूं, जौहरी ने कहा। तो फिर उतरो गाड़ी से। जौहरी तारकपुर में ही उतर गया। रमाकांत ने कार आगे भगा दी। वो यूथ क्लब पहुंचे। रमाकांत ने अपने ऑफिस में कदम रखने से पहले ही भीतर उसके डायरेक्ट लाइन वाले टेलीफोन की घंटी बज रही थी।
रमाकांत ने आगे बढ़कर फोन उठाया। वो कुछ क्षण फोन सुनता रहा और फिर माउथपीस पर हाथ रखकर सुनील से बोला, जौहरी का फोन है। कह रहा है कि नरेंद्र वर्मा आज ही शाम जमानत पर रिहा कर दिया गया है। इस वक्त कहाँ है वो? सुनील ने पूछा। ये नहीं मालूम। जौहरी को कहो वो वहीं रहे और मालूम करने की कोशिश करे कि नरेंद्र वर्मा कहाँ है। रमाकांत ने सहमति में सिर हिलाया। वो फिर टेलीफोन पर बात करने लगा। कुछ क्षण बाद उसने रिसीवर क्रेडल पर पटक दिया। फिर उसने एक वेटर को बुलाकर उसे चाय लाने के लिए कहा। रमाकांत ने एक चार मीनार का सिगरेट सुलगाया और अपनी कुर्सी में धसक कर बैठ गया। थक गए यार, वो बोला। ये बुढ़ापे की निशानी है, सुनील बोला। रमाकांत भड़क कर गाली देता हुआ बोला, बुढ़ापा आए तुझे, तेरी माँ को, तेरे बाप को। माँ बाप तो होते ही बूढ़े हैं। बको मत। विस्की कम पिया करो, उससे कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है और उसी की वजह से सांस चढ़ने लगता है। कैस्टर ऑयल बढ़ जाता है। कैस्टर ऑयल कौन कम वक्त पीता है? कैस्टर ऑयल नहीं रमाकांत, कोलेस्ट्रॉल। वो भी नहीं पीता मैं, सिर्फ एक विस्की पीता हूं, अमरीक सिंह काला बिल्ला उर्फ जॉनी वॉकर ब्लैक लेबल। छोड़ो, वो जमूरा जमानत पर कैसे रिहा हो गया? वैसे ही जैसे हुआ जाता है, किसी ने उसकी जमानत दे दी। किसने? उसके एक कथित दोस्त ने। वो दोस्त अब तक सोया हुआ था क्या? हाँ, सोया ही हुआ होगा। वैसे जोहरी ने एक बड़ी मजेदार बात बताई है। क्या? जेलर का दावा है कि नरेंद्र वर्मा ने अपने उस कथित दोस्त की जिंदगी में पहले कभी सूरत तक नहीं देखी थी, लेकिन दोनों ने ही ऐसा अभिनय किया था जैसे चौदह वर्ष के वनवास के बाद राम भरत मिलाप हो रहा हो। क्या मतलब? वो कथित दोस्त नरेंद्र वर्मा की जमानत पर रिहाई के कागजात लेकर जिस वक्त जेलर के कमरे में पहुंचा था, उस वक्त इत्तेफाक से वहां नरेंद्र वर्मा के अलावा दो और कैदी भी मौजूद थे। दोस्त ने उन तीनों को देखा था और मिट्टी के माधो की तरह खामोश खड़ा रहा था। फिर जेलर ने ही नरेंद्र वर्मा को बताया था कि उसका वो दोस्त उसको जमानत पर रिहा करवा कर अपने साथ ले जाने आया था। ये सुनने के बाद कहीं जाकर नरेंद्र वर्मा के चेहरे पर रौनक आई और वो लपक कर अपने उस कथित दोस्त के साथ बगलगीर हुआ। जेलर के बोलने से पहले दोनों के चेहरे सलेट की तरह साफ थे। उसके बाद वो दोस्त नरेंद्र वर्मा को अपनी कार पर बिठाकर वहां से ले गया था।
वो कथित दोस्त जरूर बैरिस्टर मंगलदास महंत का कोई पिट्ठू होगा, जिसने नरेंद्र वर्मा की खातिर नहीं, महंत की खातिर नरेंद्र वर्मा की जमानत दी होगी। कुछ भी हो, बहरहाल नरेंद्र वर्मा जेल से बाहर आ गया है। मेरा उससे मिलना निहायत जरूरी था रमाकांत। उससे वार्तालाप के बाद मैं कई रहस्यों से पर्दा उठने की उम्मीद कर रहा था। वो जमानत पर छूटा है, कहीं गायब नहीं हो सकता। जौहरी उसे जरूर खोज निकालेगा। उस आदमी का नाम पता तो अधिकारियों को मालूम ही होगा जिसने नरेंद्र वर्मा की जमानत दी है। क्यों नहीं मालूम होगा? नाम पता बताए बिना कहीं जमानत होती है क्या? तभी वेटर चाय ले आया। सुनील ने टेलीफोन अपनी ओर खींच लिया और रुक्मणी देवी की कोठी का नंबर डायल किया। दूसरी ओर से टेलीफोन किसी नौकर ने उठाया। सुनील ने रश्मि से बात करने की इच्छा व्यक्त की। साहब, वो तो घर पर नहीं है। कहाँ गई है? झेरी। अकेली या परिवार के बाकी लोग भी झेरी गए हैं? वो अकेली गई है साहब। कब गई? आज शाम को। क्या करने? वहां उनकी एक सहेली रहती है, उससे मिलने। क्या सहेली का कोई नाम पता मालूम है? जरा होल्ड कीजिए, मैं पूछकर बताता हूं। ठीक है। सुनील रिसीवर कान से लगाए बैठा रहा। वेटर चाय सर्व करके चला गया। हेलो, थोड़ी देर बाद फिर सुनील के कान में पहले वाली आवाज पड़ी। हाँ, वो मिसेस मोना चौधरी के यहां गई हैं। पता है सत्ताईस मेन बाजार, झेरी। ठीक है, शुक्रिया। सुनील ने रिसीवर रख दिया। अगले दिन ग्यारह बजे के करीब सुनील के कैबिन के टेलीफोन की घंटी बजी। उसने हाथ बढ़ाकर फोन उठा लिया। फोन रमाकांत का था। अभी अभी तारकपुर से जौहरी का फोन आया था। रमाकांत बोला, तुम्हारे लिए एक बड़ी दिलचस्प खबर है। क्या? सुनील ने उत्सुक भाव से पूछा। नरेंद्र वर्मा वापस जेल में पहुंच गया है। कैसे? उसके जिस कथित दोस्त ने कल उसकी जमानत दी थी, आज सुबह सवेरे अदालत में अर्जी देकर उसने अपनी जमानत रद्द करवा ली है। ऐसा क्यों किया उसने? पता नहीं, लेकिन जमानत रद्द करवाते समय उसने मैजिस्ट्रेट को कोई वजह तो बताई होगी। कहता है उसे पहले मालूम नहीं था कि जमानत देने वाले की जिम्मेदारी कितनी होती है। कहता है उसे अभी पता लगा है कि अगर मुजरिम भाग जाए तो जमानत देने वाला गिरफ्तार भी हो जाता है।
क्या ये बात उसे पहले मालूम नहीं थी? कहता है कि नहीं मालूम थी। बकवास। बकवासी सही, बहरहाल नरेंद्र वर्मा फिर वापस जेल में है। हम्म और जौहरी ने तुम्हें उसका कोई संबंधी बताकर तुम्हारी उससे मुलाकात के लिए पंद्रह मिनट का टाइम लिया है। अगर नरेंद्र वर्मा से मिलना चाहते हो तो एक बजे तारकपुर पहुंच जाना। जौहरी तुम्हें जेल के आगंतुक कक्ष में मिलेगा। और और वो जो मैं अनिल को चेक करवा रहा था, उसकी रिपोर्ट आई है। सुनील, नेकलेस की चोरी उस लड़के ने की हो, ये नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि वो एक बहुत सचरित्र और नेक नियत लड़का साबित हुआ है। वो कोई ऐब नहीं करता, ना ही वो बुरी सोबत में उठता बैठता है। कहने का मतलब है, उसको जिंदगी में ऐसी कोई समस्या या मजबूरी नहीं जिसकी वजह से उसे चोरी करनी पड़ती। उसकी कोई गर्लफ्रेंड भी नहीं जिसके बारे में ये सोचा जा सकता कि शायद वो नेकलेस लड़के ने उसके लिए चुराया हो। आई सी। और नौकरों पर शक करना बेकार है। जब नौकरों की नीयत खराब होती है तो वो एक नेकलेस चुराकर ही सब्र नहीं कर लेते। उनको तो सारे घर में झाड़ू फेर देने की सुविधा होती है। यानी कि चोरी का स्टंट माँ बेटी में से ही किसी का रचा हुआ है। माँ का भी नहीं हो सकता। माँ तो घर की मालकिन है और पैसे वाली औरत है। तो फिर ये सब किया धरा रश्मि का है। बशर्ते कि पुलिस की ही बात सच ना हो, कहीं कीर्ति ही चोर ना हो। नॉनसेंस। जो जी में आए कहो, मेरा काम तुम्हें खबर देना था, उससे तुम कोई भी नतीजा निकालने के लिए आजाद हो। मैं फोन रख रहा हूं रमाकांत, मुझे वक्त पर तारकपुर पहुंचना है। पहुंचो, लौटकर बताना क्या हुआ। ठीक है। सुनील ने रिसीवर रख दिया। उसने अपने मेज की दराज में से रश्मि की वो तस्वीर निकाली जिसमें वो नेकलेस पहने थी और जो उसने मंगलवार रात को रुक्मणी देवी से हासिल की थी। फिर कंपनी की नई एम्बेसडर पर सवार होकर वो जौहरी बाजार पहुंचा। उसने कार सेठ हीरामल जालान एंड सन्स के विशाल शोरूम के आगे रोकी। वो एक ज्वेलर्स एंड एंटीक डीलर्स की फर्म थी जिसका मालिक सेठ हीरामल जालान और उसके चारों लड़के सुनील के दोस्त थे। सेठ का बड़ा लड़का मुकुंद उसे शोरूम में ही मिल गया। उसने तपाक से सुनील से हाथ मिलाया और उसका हाथ थामे थामे उसे अपने छोटे से कैबिन में ले आया। सुनील खुश था कि खुद हीरामल जालान उसे नहीं मिला था। वो गांव तकियों के सहारे फर्श पर बिछे मोटे गद्दों पर बैठता था और उन पर बिछी सफेद चादर के लिहाज के तौर पर सुनील को जूते उतारने पड़ते थे।
सुनील एक कुर्सी पर बैठ गया। कोल्ड ड्रिंक की एक बोतल जैसे जादू के जोर से उसकी कोहनी के पास पहुंच गई। मेरे पास बहुत कम टाइम है। सुनील रश्मि की तस्वीर लिफाफे में से निकालकर मुकुंद के सामने रखता हुआ बोला, लड़की के गले में जो नेकलेस है, मुझे इसकी हूबहू नकल चाहिए। क्या फौरन? मुकुंद ने पूछा। फौरन से पेशतर। मुकुंद ने मेज पर ही पड़ा ज्वेलर्स ग्लास उठाया और उसकी सहायता से नेकलेस का मुआयना करने लगा। यह तो मलिका नूर जहां के फेमस नेकलेस की नकल है। कुछ क्षण बाद वो बोला, होगी, मुझे नकल की नकल चाहिए। बन जाएगी, शाम को ले जाना। जो चीज बनवाओगे वो तस्वीर जैसी ही लगेगी ना, कोई पहचान तो नहीं लेगा कि वो असली नकली माल नहीं। चिंता मत करो, जो नेकलेस हम तुम्हें देंगे वो हूबहू तस्वीर वाले नेकलेस जैसा होगा, मक्खी पर मक्खी मारी हुई होगी। ठीक है, सुनील उठता हुआ बोला, मैं शाम को आऊंगा। कहो तो हम भिजवा दें। ये तो और भी अच्छी बात है, नेकलेस तैयार हो जाए तो मेरे ऑफिस में भिजवा देना। ठीक है, मैं चला। अरे अरे, ठंडा तो पीते जाओ। सुनील ने कोल्ड ड्रिंक की बोतल उठाई और एक ही सांस में खाली कर दी। बड़े सेठ जी को मेरी नमस्ते कह देना, वो बोला। हाँ जरूर। और सुनील वहां से विदा हो गया। निर्धारित समय से पांच मिनट पहले ही वो तारकपुर पहुंच गया। जौहरी उसे जेल के दरवाजे पर ही मिल गया और पांच मिनट बाद कैदियों से मुलाकात के लिए विशेष रूप से निर्मित एक कक्ष में सुनील नरेंद्र वर्मा के सामने बैठा था। नरेंद्र वर्मा एक नौजवान और काफी हद तक खूबसूरत आदमी था, लेकिन उस वक्त उसके चेहरे पर मुर्दनी छाई हुई थी और आंखों के नीचे काले दायरे दिखाई दे रहे थे। मेरा नाम सुनील है, सुनील सावधान स्वर में बोला। मैं एक प्रेस रिपोर्टर हूं। तुम्हारे केस को मैंने स्टडी किया है और मैंने महसूस किया है कि तुम बेगुनाह हो और खामखा की जहमत में फंसे हुए हो। अपने अखबार के माध्यम से मैं तुम्हारी बेगुनाही का ऐसा ढोल पीट सकता हूं कि संबंधित अधिकारियों के कानों की मैल पिघल जाएगी और वो अपनी हठधर्मी और पूर्वाग्रह की भावना को त्याग कर तुम्हारे बारे में दोबारा सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। लेकिन दोस्त, इस मामले में मुझे तुम्हारी मदद दरकार है। कैसी मदद? सबसे पहले तो मैं तुमसे चंद सवालों के सीधे और सच्चे जवाब चाहता हूं। सवाल पूछो। कल तुम्हें किसी ने जमानत पर छुड़वाया था? हाँ, लेकिन आज उसने वो जमानत रद्द करवा दी और तुम वापस जेल में पहुंच गए। जाहिर है।
ऐसा क्यों कर हुआ? मुझे नहीं मालूम। जिस आदमी ने तुम्हारी जमानत दी थी, वो तुम्हारा बहुत पक्का और पुराना दोस्त था। हाँ। तो फिर एक बार जमानत दे चुकने के बाद उसने जमानत रद्द क्यों करवाई? उसकी कोई मजबूरी रही होगी। तुम उसके जिगरी दोस्त हो, वो मजबूरी उसने तुम्हें क्यों नहीं बताई? अब नहीं बताई तो मैं क्या करूँ? तुम्हें यहाँ से छुड़वाकर वो कहाँ ले गया था? एक होटल में। कौन से होटल में? प्रिंस होटल में। वो कहाँ है? पता मुझे मालूम नहीं, मैं इस जगह बिल्कुल अजनबी हूँ। क्या होटल में तुमसे मिलने कोई आया था? हाँ, मेरा वकील आया था। क्या वकील के अलावा कोई और भी तुमसे मिलने आया था? भाई साहब, इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि मुझसे कौन मिला था और कौन नहीं मिला था? तुम बताओ कि कोई फ़र्क पड़ता है कि नहीं? मेरे ख्याल से तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता तो तुम्हें जवाब देने में क्या ऐतराज है? वो खामोश रहा। ठीक है, मत बताओ, मेरे पास वक्त बहुत कम है। मैं उसे तुमसे बहस करने में बर्बाद नहीं करना चाहता। तुम्हारा जी चाहे तो किसी सवाल का जवाब दो, जी ना चाहे तो मत दो। उसने बेचैनी से पहलू बदला। ये बात तुम्हें कैसे मालूम हुई थी कि तुम्हारी जमानत रद्द हो गई थी? मेरे वकील ने बताया था मुझे। क्या तुम्हारा वकील बैरिस्टर मंगलदास महंत है? हाँ। तुम उसके संपर्क में कैसे आए? क्या तुम पहले से जानते थे उसे? मैं पहले से नहीं जानता था उसे। तो तुम्हें सूझा कैसे उसका नाम? किसी ने सुझाया था। किसने? याद नहीं। वो तो बहुत बड़ा वकील है, बहुत मोटी फ़ीस चार्ज करता है। क्या तुम उसकी फ़ीस अदा करने की क्षमता रखते हो? जब वो मेरा वकील है तो फ़ीस तो उसे मिल ही रही होगी। तुम गोलमोल जवाब दे रहे हो। साफ़ बताओ, क्या तुम उसकी फ़ीस अदा कर रहे हो? उसे उसकी फ़ीस मिल रही है, वरना वो मुझे अपनी शक्ल न दिखाता। चलो छोड़ो, अब जरा एक्सीडेंट की बात करो। क्या बात करूँ? मैं तो सिर्फ़ इतना जानता हूँ कि मैंने कोई एक्सीडेंट नहीं किया था। कोई आदमी मेरी कार के नीचे आकर नहीं कुचला किया था। लेकिन तुम्हारी कार की बॉडी में टक्कर से बनने वाला डेंट था और उसकी टूटी हुई हेडलाइट के टुकड़े घटनास्थल पर पड़े पाए गए थे। पुलिस ने मुझे यही बताया है, लेकिन मुझे पक्का मालूम है कि राजनगर पहुँचने तक मेरी कार की हेडलाइट सही सलामत थी और उसकी बॉडी में कोई डेंट नहीं था।
उस लड़की के बारे में बताओ जिसको तुमने इकबालपुर से राजनगर तक लिफ्ट दी थी। पहले मैं उस लड़की के बारे में कुछ नहीं जानता था, लेकिन अब अखबार पढ़कर मुझे मालूम हुआ है कि लड़की का नाम किरण भार्गव था। क्या पहले उसने अपना नाम नहीं बताया था तुम्हें? शायद नहीं बताया था। अगर बताया था तो मुझे याद नहीं रहा था। उस लड़की ने अपने बयान में कहा है कि लंबी ड्राइव ने तुम्हें इतना थका दिया था कि तुम्हारी आंखें अपने आप बंद हुए जा रही थी। कहीं ऐसा तो नहीं कि गाड़ी चलाते वक्त कभी तुम्हें ऊँघ आ गई हो, तुमने उस साइकिल सवार के ऊपर कार बढ़ा दी हो और तुम्हें खबर ही ना लगी हो। ऐसा कैसे हो सकता है? मैं जब तक कार चला रहा था पूरी चौकसी से कार चला रहा था। जब मुझे कार चलाना असंभव लगने लगा था तो मैंने सफर मुलतवी कर दिया था। और फिर साइकिल सवार कोई मुर्गी का चूजा थोड़े ही था जिसके कार की चपेट में आ जाने के बाद भी मुझे उसकी खबर नहीं लगी। फिर भी फर्ज कर लिया जाए कि मुझे खबर नहीं लगी, लेकिन क्या मेरे साथ बैठी लड़की को भी खबर नहीं लगी? उसने क्या मुझे तभी नहीं बताया होता कि मैंने किसी को अपनी कार के नीचे कुचल दिया था? तुम ठीक कह रहे हो। अब जरा पिछली रात की फिर से बात करो। कल रात होटल में तुम्हारा दोस्त भी तुम्हारे साथ ठहरा था क्या? नहीं। वो तुम्हें होटल में छोड़कर चला गया था? हाँ। अब कहाँ है तुम्हारा दोस्त? मुझे मालूम नहीं। होटल में तुम अपने वकील के अलावा और किससे मिले थे? वो खामोश रहा। इतना तो बता दो कि किसी से मिले थे या नहीं। वो परे देखने लगा। अपने केस के बारे में तुम्हारा अपना ख्याल क्या है? यही कि मुझे फंसाया जा रहा है। कौन फंसा रहा है तुम्हें? मालूम नहीं। तुम्हारे वकील को तुम्हारी निर्दोषिता पर विश्वास है क्या? बिल्कुल विश्वास है, क्यों नहीं होगा? उसने तुम्हें यह तो बताया होगा कि उसने तुम्हारे बचाव की क्या योजना बनाई है। बताया था, लेकिन साथ ही उसने मुझे इस बारे में किसी से बात करने से भी मना किया है। तभी दरवाजे पर खड़ा हवलदार बोला, मुलाकात का वक्त खत्म हो गया है। देखो, सुनील उठता हुआ बोला, तुम्हारे इस रवैये से इतना तो मुझे साफ मालूम हो रहा है कि कल बैरिस्टर महंत के अलावा कोई और भी तुमसे मिला था। उस मिलने वाले का नाम मुझसे छुपाकर और उसके जिक्र को टालकर तुम अच्छा नहीं कर रहे हो। मैं और किसी से नहीं मिला था।
इतना मामूली इनकार बड़ी मुश्किल से तुम्हारे मुंह से निकला। वो खामोश रहा। मेरा जाती अंदाजा ये है कि तुम बुनियादी तौर पर एक शरीफ आदमी हो और झूठ बोलने का तुम्हें कतई तजुर्बा नहीं है। झूठ तुम्हारे मुंह से मुश्किल से निकलता है, इसीलिए तुम पर उस बात को टालने की या उसका कोई गोल मोल जवाब देने की कोशिश करते हो जिसके लिए तुम्हें झूठ बोलना जरूरी दिखाई देता हो। मुझे नहीं पता तुम क्या कह रहे हो। तुम्हें खूब पता है मैं क्या कह रहा हूं। इतना मैं तुम्हारे बताए बिना भी समझ सकता हूं कि कल रात तुम्हें किसी खास उद्देश्य की खातिर जेल से निकलवाया गया था। अपना वो उद्देश्य पूरा होते ही उन्होंने तुम्हें वापस जेल में पहुंचवा दिया। लेकिन सुनो सुनो, सुनील बोला, तुम बैरिस्टर महंत को उतना नहीं जानते जितना मैं जानता हूं। वो एक नंबर का कमीना आदमी है और जैसी मोटी फीस की एवज में वो काम करने का आदी है, उसे अदा कर पाने की हैसियत मुझे तुम्हारी नहीं दिखाई दे रही। फिर भी वो तुम्हारा वकील है तो इसमें जरूर उसका कोई स्वार्थ होगा। अगर वो बिना फीस तुम्हारा केस देख रहा है तो वो फीस के बदले में जरूर तुमसे कोई खास सेवा चाहता होगा और महंत की वो खास सेवा निश्चय ही ऐसी होगी जो तुम्हारी हालत बलि के बकरे जैसी बना देगी। वो मुझसे कोई खास सेवा नहीं चाहता, नरेंद्र बोला। चाहता होता तो अब तक उसने मुझे बताया होता। तो फिर निश्चय जानो, सुनील बोला, कि तुम्हें बिना बताए ही उसकी तुम्हारी वजह से अपने आप कोई खास सेवा हो रही होगी। जरूर तुम्हारे केस में ऐसी कोई बात है जिसकी वजह से तुम्हारी ये छोटी सेवा करके उसे अपनी या अपने किसी और क्लाइंट की कोई और बड़ी सेवा होती दिखाई दे रही होगी। वो खामोश रहा। मेरे ख्याल से कल तुम्हें जमानत पर केवल इसलिए छुड़वाया गया था क्योंकि महंत किसी व्यक्ति विशेष से तुम्हारी मुलाकात करवाना चाहता था। वो मुलाकात मुकम्मल होते ही उसने जानबूझकर तुम्हारी जमानत रद्द करवाकर तुम्हें वापस जेल में पहुंचवा दिया। नरेंद्र वर्मा, जरा सोचो, अगर वो तुम्हारा हित चिंतक होता तो क्या वो तुम्हें आजाद नहीं रख सकता था? नरेंद्र वर्मा ने अपने सूखे होंठों पर जुबान फेरी। अब बताते हो क्या? सुनील आशापूर्ण स्वर में बोला कि कल रात उसने तुम्हारी मुलाकात किससे करवाई थी? किसी से नहीं, वो खोखले स्वर में बोला।
अच्छी बात है, मैं जाता हूँ। मैं तुम्हारे लिए प्रार्थना करूंगा कि भगवान तुम्हें बैरिस्टर महंत के चंगुल से निजात दिलवाए। सुनील वहां से बाहर निकल आया। जौहरी उसके समीप पहुंचा। जौहरी, सुनील बोला, यहां से सीधे झेरी चले जाओ। वहां मेन बाजार की सत्ताईस नंबर इमारत में कोई मिसेस मोना चौधरी रहती हैं। तुम्हें वहां से ये मालूम करना है कि क्या रश्मि वाकई कल रात झेरी में मिसेस मोना चौधरी के यहां थी। ओके। जिस रहस्यपूर्ण व्यक्ति की कल रात बैरिस्टर महंत में यहां पर नरेंद्र वर्मा से मीटिंग करवाई थी, मुझे डर है कहीं वो रश्मि ही ना हो। रश्मि का बैरिस्टर महंत से क्या वास्ता? शायद हो, लेकिन भाई साहब ये बेबुनियाद बात है, जौहरी ने कहा। अगर महंत ने नरेंद्र वर्मा की वाकई किसी से मुलाकात करवाई थी तो वो मुलाकाती कोई भी हो सकती है। मैं जानता हूं, मैं मानता हूं, लेकिन मैं इस केस से संबंधित केवल एक शख्स को जानता हूं जो कल रात अपने घर पर नहीं था, और वो शख्स है रश्मि। भाई साहब, आपकी अपनी जुबान में कहूं तो ये तो बटन को मैच करता हुआ कोट तलाश करने वाली बात है। अगर रश्मि झेरी ना भी गई हुई तो इससे ये साबित कैसे हो जाएगा कि कल रात वो यहां थी? नहीं होगा, सुनील ने स्वीकार किया। फिर भी प्यारेलाल, तुम झेरी का एक चक्कर लगा ही आओ। ठीक है। जौहरी वहीं उससे अलग हो गया। शाम छह बजे जौहरी सुनील के कैबिन में पहुंचा। मैं सीधा झेरी से आ रहा हूं, वो धम से एक कुर्सी पर बैठता हुआ बोला। क्या मुलाकात हुई मिसेस मोना चौधरी से? सुनील ने पूछा। जी हाँ हुई, बड़ी मुश्किल से हुई। उस पर रौब गालिब करने के लिए मैंने उनके घर के नौकर को अपना परिचय राजनगर से आए एक CID ऑफिसर के रूप में दिया, जो कि उसकी सहेली रश्मि के बारे में कुछ पूछताछ करने आया था। भाई साहब, मिसेस मोना चौधरी के तो छक्के ही छूट गए। पहले तो उसने मुझसे मिलने से ही इनकार कर दिया, मिली तो बड़ी बदहवास हालत में। बात उसके मुंह से निकलकर नहीं दे रही थी। रश्मि के जिक्र से ही यूं वो यूं आतंकित हो उठी जैसे फांसी पर चढ़ाई जाने वाली हो। फिर किसी तरह वो इतना तो कह पाई कि रश्मि पिछली रात को उन्हीं के घर में थी, लेकिन वो साफ झूठ बोलती मालूम हो रही थी।
यानी कि रश्मि ने ये एलिबाई घड़ी थी अपने लिए। उसने राजनगर से ही झेरी फ़ोन करके मिसेस मोना चौधरी को कह दिया होगा कि अगर कोई पूछे तो वो कह दे कि पिछली रात रश्मि झेरी में उनके यहाँ थी और वास्तव में वो बैरिस्टर महंत के साथ तारकपुर गई होगी। पहली बात में दम है, लेकिन दूसरी बात ज़रूरी नहीं कि ठीक हो। अगर वो झेरी नहीं गई थी तो कहीं तो गई थी। करेक्ट, लेकिन वो जगह तारकपुर ही हो, ये कैसे ज़रूरी है? हो सकता है उसका कोई बॉयफ्रेंड हो, जिसके साथ उसका रात भर गुलछर्रे उड़ाने का प्रोग्राम रहा हो। आजकल की नौजवान लड़कियाँ ऐसी हरकतें आम करती हैं। ऑल राइट, मैं रश्मि से ही पूछूँगा कि कल रात वो कहाँ थी और वो जैसे आपको बता देगी। हाँ। कैसे? मैं उसे मजबूर कर दूँगा। मैं उसके सिर पर एक जादू का डंडा फिराऊँगा और उसके भीतर लगा वो टेप रिकॉर्डर चालू हो जाएगा, जिस पर केवल सच रिकॉर्ड होता है। आपकी माया आप ही जाने, जौहरी उठता हुआ बोला, मैं चला। उसने सुनील से हाथ मिलाया और वहाँ से विदा हो गया। उसके जाते ही सेठ हीरामल जालान का एक आदमी एक मखमली डिब्बा और एक खाली लिफाफा सुनील को दे गया। लिफाफे में रश्मि की नेकलेस वाली तस्वीर थी। डिब्बे में से नेकलेस निकालकर अपने कोट की भीतरी जेब में रख लिया और कैबिन से बाहर निकल आया। वो आदर्श नगर पहुँचा। इत्तेफाक से दरवाज़ा खुद रश्मि ने खोला। वो उसे ड्राइंग रूम में ले आई। कैसे आना हुआ? उसने औपचारिक स्वर में पूछा। मैं आपकी एक चीज़ लौटाने आया था, सुनील मीठे स्वर में बोला। कौन सी चीज़? ये। उसने तस्वीर रश्मि को सौंप दी। देख लीजिए, सही सलामत है। Thank you, वो भावहीन स्वर में बोली। और ये भी, सुनील ने जेब से नेकलेस निकालकर बड़े नाटकीय अंदाज से उसके सामने बैठी रश्मि की गोद में डाल दिया। रश्मि यूँ चिमकी जैसे उसकी गोद में सांप आकर गिरा हो। नेकलेस पर निगाह पड़ते ही उसके चेहरे का रंग उड़ गया। ये ये, वो हकलाती हुई बोली, आपके पास कहाँ से आ गया? वहीं से आया है जहाँ आपने इसे भेजा था। लेकिन बैरिस्टर महा, उसने होंठ काट लिए। हाँ हाँ, सुनील उसे प्रोत्साहन देता हुआ बोला, आप बैरिस्टर महंत के बारे में कुछ कहने जा रही थी ना? वो खामोश रही। जानती तो है ना आप बैरिस्टर महंत को? मैं किसी बैरिस्टर महंत को नहीं जानती। झूठ मत बोलिए। इस नेकलेस के संदर्भ में बैरिस्टर महंत का नाम आपके मुँह से अभी निकलते निकलते रह गया था। आप मिस्टर सुनील, वो उछलकर खड़ी हो गई। नेकलेस उसकी गोद में से छिटक कर ज़मीन पर जा गिरा। आप जा सकते हैं। सुनील ने नेकलेस उठा लिया और बोला, ना सिर्फ़ जा सकता हूँ, बल्कि मैं ये भी जानता हूँ कि मैं कहाँ जा सकता हूँ। क्या मतलब? पुलिस को यह जानकर बहुत खुशी होगी कि मंगलवार रात को यहाँ कोई चोरी नहीं हुई थी। नेकलेस आपने अपनी राज़ी से बैरिस्टर महंत को दिया था, क्योंकि आपकी माँ ने आपको वो नेकलेस कीर्ति को दिखाने को कहा था और नेकलेस आपके पास था नहीं, इसलिए मंगलवार रात आपने चोरी का वो ड्रामा रचा। आप पर चोरी की झूठी रिपोर्ट लिखवाने का चार्ज लग सकता है मेम साहब। नॉनसेंस। और मैं ये भी जानता हूँ कि मंगलवार रात को कीर्ति की कार पर आप ही सेंट्रल पार्क गई थी। झूठ। क्या यह भी झूठ है कि कल रात आप बैरिस्टर महंत के साथ तारकपुर गई थी? सुनील अंधेरे में तीर छोड़ता हुआ बोला, नरेंद्र वर्मा नाम के उस आदमी से मिलने, जिसको खास तौर से आपसे मिलवाने के लिए जेल से छुड़वाया गया था। और ये मत कहिएगा कि कल रात आप झेरी में थी। आपकी सहेली मिसेस मोना चौधरी ने जरा सा दबाव पड़ते ही कबूल कर लिया था कि आप कल रात उनके यहाँ नहीं थी। उसने आपके कहने पर आपको एलिबाई देने के लिए ये झूठ बोला था। रश्मि के छक्के छूट गए। आपका ये नेकलेस मेरे पास है, इसी से आपको सोचना चाहिए कि मैं बहुत कुछ जानता हूँ और आपकी जानकारी के लिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि बैरिस्टर महंत गिरफ़्तार हो चुका है। गिरफ्तारी के बाद अपनी सलामती उसने उसी बात में पाई थी कि वो सब कुछ सच सच उगल दे। रश्मि के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी और अब बंदा चला, सुनील बोला, पुलिस को जानकर खुशी होगी कि जो नेकलेस मंगलवार रात को चोरी गया बताया गया था, वो मंगलवार से बहुत पहले आपने, सुनील ने खंजर की तरह एक उंगली रश्मि की दिशा में भौंकी, अपनी मर्ज़ी से बैरिस्टर महंत की फ़ीस के तौर पर उसे दिया था। आप मुझे मत बताइए कि बैरिस्टर महंत को आपने वो फ़ीस क्या करवाने के लिए दी थी, लेकिन पुलिस को आप जवाब दिए बिना नहीं रह सकेंगी। और सुनील दरवाजे की तरफ़ घूमा। सुनो सुनो, रश्मि बदहवास स्वर में बोली। सुनील ठिठका, वापस घूमा। उसने प्रश्न सूचक नेत्रों से रश्मि की तरफ़ देखा। रश्मि ने एक व्याकुल निगाह पहली मंजिल को जाती सीढ़ियों की तरफ़ डाली और फिर धीरे से बोली, मेरे साथ आओ।
वो ड्राइंग रूम से बाहर निकली और गलियारे में आगे बढ़ी। उसके पीछे पीछे चलता हुआ सुनील उसके बेडरूम में पहुँच गया। रश्मि ने दरवाज़ा भीतर से बंद कर लिया और बिजली के दो तीन स्विच ऑन किए। बैठो, वो सुनील से बोली। सुनील एक कुर्सी पर बैठ गया। रश्मि नर्वस भाव से पहलू बदलती उसके सामने खड़ी रही। तुम भी बैठो ना, सुनील बोला। रश्मि उसके पलंग पर बैठ गई। क्या तुम कुछ कहना चाहती हो? सुनील मीठे स्वर में बोला। रश्मि कुछ क्षण खामोश रही और फिर एकाएक फट पड़ी। सुनील, मैंने कुछ नहीं किया है, मैंने कोई अपराध नहीं किया है, लेकिन उस बैरिस्टर महंत के बच्चे के फेर में मेरे दुर्भाग्य ने मुझे ऐसा फंसाया है कि एक के बाद एक गड़बड़ी होती चली गई और मैं उन पर काबू नहीं पा सकी। किस्सा क्या है, आराम से बताइए, सुनील ने पूछा। किस्सा यह है कि मैं महेश तलवार नाम के एक लड़के से प्यार करती थी। मेरी माँ मेरी शादी क्योंकि रिश्तेदारी में कहीं और करना चाहती है, इसलिए उसे महेश और मेरे रिश्ते से सख्त ऐतराज था। वो तो मुझे उससे मिलने भी नहीं देना चाहती थी, लेकिन हम किसी न किसी तरह छुप छुप कर मिलते रहते थे। फिर जुलाई के महीने की बात है कि हम दोनों ने घर से भाग जाने का और कहीं और जाकर लव मैरिज करने का फैसला कर लिया। मुझे क्योंकि घर से निकलने के लिए कोई बहाना चाहिए था, इसलिए मैंने अपनी सहेली मोना चौधरी को फोन करके कहा कि वो मेरी माँ को कहे कि वो मुझे एक आध दिन के लिए झेरी भेज दे। मेरे कहे मुताबिक मोना ने मेरी माँ को फोन कर दिया और मुझे झेरी जाने की इजाजत मिल गई। मैं झेरी जाने के स्थान पर महेश के साथ उसकी कार में सवार हुई और हम बंबई के लिए रवाना हो गए। हमारा बंबई जाकर शादी कर लेने का इरादा था। शादी हो जाने के बाद मैं अपनी माँ को खबर कर सकती थी कि मैं अब मिसेस महेश तलवार बन चुकी थी और मेरी शादी रिश्तेदारी में कहीं करने के मामले में अब वो कुछ नहीं कर सकती थी। लेकिन महेश से मेरी शादी की नौबत नहीं आई। क्यों? सुनील ने पूछा। रास्ते में बातों बातों में उस कमीने ने मुझे बताया कि वो पहले से ही विवाहित था। उसकी शादी तो उसके बचपन में ही हो गई थी। उसने मुझे ये पट्टी पढ़ाने की कोशिश की कि वो शादी नहीं, गुड्डे गुड़ियों का खेल था। अगर फिर भी मुझे वो शादी लगती थी तो वो अपनी पहली बीवी को, जो कि गांव में रहती थी, तलाक दे सकता था। लेकिन तब तक मेरी आंखों से इश्क का पर्दा उतर चुका था, इसलिए मैं उसकी बातों में नहीं आई। मैंने उसे कहा कि वो फौरन मुझे वापस घर लेकर चले।
तब तक रात हो चुकी थी और हम इकबालपुर पहुंच चुके थे। वो कहने लगा कि रात हम होटल में ठहर कर सुबह वापस चलेंगे। उसकी असलियत जाहिर हो जाने के बाद मैं उसके साथ हरगिज नहीं रहना चाहती थी। एक अजनबी जगह में, एक होटल में उसके साथ रहने का नतीजा बहुत बुरा हो सकता था, लेकिन वो मेरी सुन नहीं रहा था। फिर मैंने प्रत्यक्षतः उसकी हाँ में हाँ मिला दी। उसने कार को एक होटल के सामने ले जाकर रोका। वो भीतर कमरे के बारे में पूछताछ करने गया तो मैं चुपचाप कार से निकली और वहां से खिसक गई। फिर आगे फिर मेरी समस्या ये थी कि मैं राजनगर वापस कैसे पहुंचती। बस स्टॉप पर या रेलवे स्टेशन पर मैं जाना नहीं चाहती थी, क्योंकि मुझे मालूम था कि जो ही महेश को मालूम होता कि मैं उसे डॉश दे गई थी, वो सबसे पहले उन्हीं दो जगहों पर मुझे मुझे तलाश करता। मैं उसे मिल जाती तो वो निश्चय ही मेरे साथ जोर जबरदस्ती करता और मेरा तमाशा बन जाता। उस वक्त हाईवे पर से कई कारें गुजर रही थी। तब मैंने हिम्मत करके किसी से लिफ्ट मांगने का फैसला किया। लिफ्ट मुझे मिल गई। एक बहुत ही भले मानस युवक के साथ मैं उसकी कार पर सवार हो गई। वो युवक नरेंद्र वर्मा था। आई सी। पीछे महेश को जब पता चला कि मैं उसे धोखा देकर खिसक गई थी तो वो आग बबूला हो उठा। उसने जैसा कि मुझे मालूम था कि वो करेगा, बस अड्डे और रेलवे स्टेशन के चक्कर लगाए। मुझे उन दोनों जगह पर ना पाकर वो समझ गया कि शायद मैंने किसी से लिफ्ट मांग ली थी। उसने फिर भी मेरी तलाश नहीं छोड़ी और वो वापस राजनगर के रास्ते पर अपनी कार भगाने लगा। सुनील, दरअसल उस वक्त उसकी आंखों पर तो वासना का पर्दा पड़ा हुआ था। वो मुझसे शादी का इतना तलबगार नहीं था जितना वो मेरे साथ हनीमून मनाने के लिए मरा जा रहा था। लेकिन तुम्हें कैसे मालूम है कि वो भी तुम्हारे पीछे पड़ा हुआ था? तुम तो नरेंद्र वर्मा के साथ उसकी कार में सवार होकर इकबालपुर से रवाना हो चुकी थी। हाँ, लेकिन हाईवे पर मैंने महेश की कार को धुआंधार रफ्तार से नरेंद्र वर्मा की कार की बगल से गुजरते देखा था। मैंने उसकी कार फौरन पहचान ली थी। वो कम से कम नब्बे किलोमीटर की रफ्तार से कार चला रहा था। इसी से लगता था कि वो मुझे तलाश करने की दिशा में कोई कोशिश उठा नहीं रखना चाहता था। फिर फिर राजनगर से बाहर हाईवे पर जो चुंगी नाका है, वहां महेश हमसे पहले पहुंचा हुआ था और मेरे आगमन की प्रतीक्षा कर रहा था। वहीं एक टैक्सी स्टैंड भी था, इसलिए मैंने नरेंद्र की कार में से वहीं उतर जाने का फैसला किया। मैंने उससे हाथ मिलाया, उसका धन्यवाद किया और कार से उतर गई। महेश, जो कि मुझे उससे हंस हंस कर बोलते और उससे हाथ मिलाते देख रहा था, उसने इन बातों का बड़ा गलत मतलब लगाया। वो ईर्ष्या से जल उठा। उसने समझा कि नरेंद्र वर्मा भी मेरा कोई दोस्त था जो उसकी कार का पीछा करते करते इकबालपुर पहुंच गया था और उसी की वजह से मैंने महेश से शादी करने से इनकार किया था। मेरे टैक्सी स्टैंड पर पहुंचते ही महेश भी वहां पहुंच गया और लगा मुझसे झगड़ा करने। वो साफ साफ मुझ पर इल्जाम लगाने लगा कि नरेंद्र वर्मा मेरा कोई यार था। मुझे गुस्सा आ गया। मैंने उसे एक झापड़ रसीद किया और उसे गाल सहलाता छोड़कर टैक्सी पर सवार होकर वहां से चली आई। उस वक्त भी नरेंद्र वर्मा की कार अभी नाके पर ही खड़ी थी। मुझे डर तो था कि कहीं वो जाकर नरेंद्र वर्मा से भी झगड़ा ना करे, लेकिन मैं वहां रुक नहीं सकती थी। महेश का तो दिमाग खराब हो गया था, वो तमाशा कर सकता था। मैं घर पहुंच गई। मैंने मां से कह दिया कि झेरी में मेरी तबीयत एकाएक बहुत खराब हो गई थी, इसलिए मैंने घर लौट चलना ही मुनासिब समझा था। फिर मैंने चुपचाप झेरी फोन करके मोना चौधरी को भी बता दिया कि महेश के साथ भागने का मेरा प्रोग्राम बैकफायर कर गया था और मैं घर वापस लौट आई थी। बैरिस्टर महंत इस तस्वीर में कहाँ फिट होता है? सुनील ने पूछा। सुनते रहो, मैं वहीं पहुंच रही हूं। ओके। फिर मैंने अखबार में पढ़ा कि नरेंद्र वर्मा नाम का वही नौजवान जिसने उस रात मुझे लिफ्ट दी थी, तारकपुर के पास किसी साइकिल वाले को अपनी कार द्वारा रौंद देने के इल्जाम में गिरफ्तार हो गया था। मैं तो जानती थी कि उस पर हिट एंड रन का जो चार्ज लगाया जा रहा था वो बेजा था, गलत था। वो शख्स सरासर बेगुनाह था। मैं उसकी बेगुनाही का सबूत थी। मैं इस बात की गवाह थी कि तारकपुर में या रास्ते में कहीं भी उसने कोई एक्सीडेंट नहीं किया था। मैं नहीं चाहती थी कि नरेंद्र वर्मा बेगुनाह मारा जाता, लेकिन मेरी भी मजबूरी थी। उस रात में घर से भागी हुई लड़की थी। नरेंद्र वर्मा की हिमायत में मैं सामने आती तो मेरी अपनी पोल खुल जाती और मेरी अंतरात्मा पुकार पुकार कर कह रही थी कि नरेंद्र वर्मा की जान बचाना मेरा फर्ज था। उस नाजुक घड़ी में मैं बैरिस्टर महंत के पास गई। उसने क्या कहा?
सबसे पहले तो उसने अपनी फीस के ही बारे में कहा। वो बड़ा वकील था और मोटी फीस चाहता था। उसने मेरी बात सुनकर इस बात की गारंटी की थी कि वो मेरा नाम केस में घसीटे बिना नरेंद्र वर्मा को बचा सकता था। उसने कहा कि मुझे कहीं भी, कभी भी, कैसी भी कोई स्टेटमेंट नहीं देनी पड़ेगी। अपनी सेवाओं के बदले में उसने मुझसे फीस के तौर पर पांच हजार रुपयों की मांग की। इतने रुपए मेरे पास तो थे नहीं, ना ही उनको मुहैया करने का मेरा कोई साधन था। अंत में इस समस्या का यही हल निकला कि मैंने उसे अपना नेकलेस दे दिया। बाद में मैं उसे पांच हजार रुपए देकर अपना नेकलेस वापस हासिल कर सकती थी। बाद में पांच हजार रुपए कहां से आते तुम्हारे पास? बाद में जब नरेंद्र वर्मा छूट जाता तो मुझे उम्मीद थी कि वो पांच हजार रुपए वो सहर्ष अदा कर देता, लेकिन वो नौबत आई ही नहीं। उससे पहले ही घर में मेरे रईस अंकल की बेटी कीर्ति आ गई और मेरी माँ ने उस पर अपनी संपन्नता का रौब गालिब करने के लिए मुझे हुक्म दंदना दिया कि मैं उसे मलिका नूर जहां के नेकलेस जैसा अपना नेकलेस दिखाऊं। मैं नेकलेस कहां से दिखाती उसे? उसे तो मैं उसकी फीस के तौर पर बैरिस्टर महंत को सौंप चुकी थी। अपनी उसी मजबूरी को छुपाने के लिए मंगलवार रात को मुझे अपने बेडरूम में चोरी की स्टेज करनी पड़ी। चोरी का वो आइडिया तुम्हारा अपना था या वो तरकीब भी तुम्हें बैरिस्टर महंत ने सुझाई थी? महंत से इस बारे में तो मेरी बात तक नहीं हुई थी। मैंने जो कुछ किया था खुद किया था। यानी कि उस झूठी चोरी से महंत का कोई रिश्ता नहीं? नहीं। आगे नरेंद्र वर्मा के केस के सिलसिले में बैरिस्टर महंत वक्त वक्त पर मुझसे बात करता रहता था, लेकिन वो बातचीत टेलीफोन पर ही होती थी। दरअसल मैं ही नहीं चाहती थी कि किसी को पता लगे कि मैं किसी वकील को कंसल्ट कर रही थी। केस के बारे में वो कहता क्या था? वो तो हमेशा यही कहता था कि वो पूरी कोशिश कर रहा था कि मेरे बीच में पड़े बिना नरेंद्र वर्मा बरी हो जाए, लेकिन साफ साफ वो कुछ बताता भी नहीं था कि हकीकतन ऐसा कैसे होने वाला था। उसकी यही हील हुज्जत वाली बातें बार बार सुनने पर मुझे शक होने लगा कि कहीं वो मुझे बेवकूफ तो नहीं बना रहा था। मैंने उसे ये बात कही भी, लेकिन जवाब में उसने यही कहा कि अपनी तरफ से वो कोई कोशिश उठा नहीं रख रहा था। फिर अंत में मंगलवार को महंत ने फोन करके मुझे बताया कि अब बात किसी किनारे लग रही थी। उसने मुझे बताया कि उसने एक और लड़की को मेरे स्थान पर यह कहने के लिए तैयार कर लिया था कि वास्तव में उसने इकबालपुर में नरेंद्र वर्मा से लिफ्ट हासिल की थी और वो उसके साथ उसकी कार में राजनगर तक आई थी।
कौन थी वो लड़की? सुनील ने पूछा। वो लड़की थी किरण भार्गव। उसे महंत ने खास तौर से मुझसे मिलवाने के लिए विशालगढ़ से बुलवाया था और मंगलवार रात को महंत ने सेंट्रल पार्क में उससे मेरी मुलाकात निर्धारित की थी, जिसमें मुझे उस लड़की को बारीकी से अपने इकबालपुर से राजनगर तक के सफर के बारे में बताना था। ये मुलाकात रात को ही होनी क्यों जरूरी समझी गई? मुलाकात रात को होनी जरूरी नहीं थी, लेकिन कीर्ति के एकाएक हमारे यहाँ पहुंच जाने की वजह से मेरी ही ऐसी मजबूरी आ गई थी कि मैं रात से पहले घर से नहीं निकल सकती थी। अपनी ये मजबूरी मैंने महंत को बताई थी। महंत ने कहा था कि उसने किरण भार्गव को हमारी कोठी का नंबर बता दिया था और ये कि वो रात को फोन करके मुझसे पूछ लेगी कि मैं किस वक्त उससे मिलने आ सकती थी। मैंने उसे कह दिया कि मैं सवा ग्यारह बजे सेंट्रल पार्क में पहुंच जाऊंगी, लेकिन घर में सबके सो जाने के बाद मैं घर से बाहर निकली तो एक नई समस्या मेरे सामने आन खड़ी हुई। कीर्ति की कार गैरेज के ऐन सामने इस प्रकार खड़ी थी कि उसको हटाए बिना मैं गैरेज का दरवाजा खोलकर अपनी कार नहीं निकाल सकती थी। अगर मैं उसकी कार अपनी जगह से हटाती, फिर गैरेज का दरवाजा खोलकर अपनी कार निकालती और उसकी कार वापस यथास्थान खड़ी करती, तो परिणाम स्वरूप जो आवाजें होती उनको सुनकर घर में किसी न किसी की नींद जरूर खुल जाती। और फिर कीर्ति का बेडरूम तो ड्राइववे के ऐन सामने था। अपनी उस समस्या का हल मैंने यही निकाला कि मैंने कीर्ति की ही कार ले जाने का फैसला कर लिया। इत्तेफाक से उसकी कार की चाबियां भी इग्निशन में ही मौजूद थी। मैं कीर्ति की कार में सवार हुई और सेंट्रल पार्क पहुंची। किरण भार्गव मुझे पार्क के मुख्य द्वार पर मिली। उसने मुझे बताया कि महंत का पार्क के भीतर एक जगह पर हमारे इंतजार में मौजूद होना अपेक्षित था। वो मेरे साथ कार में सवार हो गई और मैं उसके निर्देश पर कार चलाती हुई पार्क के भीतर दाखिल हुई। उसी के कहने पर एक स्थान पर मैंने कार रोकी। मैंने कार का इंजन बंद कर दिया और हम प्रतीक्षा करने लगे। तभी किरण भार्गव एकाएक बोली कि परे झाड़ियों के पास कोई था। क्या कोई था वहां? मुझे तो वहां कोई भी नहीं दिखाई दिया था, लेकिन किरण कहती थी कि वो शायद महंत था। फिर वो कार से उतरी और ये देखने के लिए झाड़ियों की ओर बढ़ी कि वो महंत था या नहीं था।
हालांकि मैंने उसे रोका था कि वो यूं अंधेरे में वहां ना जाए, क्योंकि अगर वहां महंत था तो वो खुद ही कार के पास आ सकता था, लेकिन उसने खुद ही वहां जाना मुनासिब समझा। वो कहती थी कि महंत बड़ा रहस्यपूर्ण आदमी था और शायद वो कार के पास नहीं आना चाहता था। बहरहाल वो झाड़ियों के पास गई और मेरी निगाहों से ओझल हो गई। फिर थोड़ी देर बाद एकाएक वो भागती हुई कार के पास वापस लौटी और आते ही घबराए स्वर में बोली, रश्मि, बहुत गड़बड़ हो गई है, तुम फौरन वापस घर चली जाओ और कभी किसी को ये मत कहना कि तुम पार्क में मुझसे मिलने आई थी या कि तुम मुझे जानती थी। मैंने उससे बहुत पूछा कि बात क्या थी, लेकिन उसने मुझे कुछ नहीं बताया। उसने मुझे यही कहा कि बाद में फोन करके वो मुझे सब कुछ बताएगी। मैंने उसे ये भी कहा कि मैं उसे कार पर कहीं छोड़ आऊं, लेकिन उसने यही जिद की कि मैं एक ही बात की तरफ ध्यान दूं और वो ये कि मैं गोली की तरह वापस घर पहुंच जाऊं। तो क्या फिर तुम वापस आ गई? हाँ, मैंने कार की सड़क से नीचे कच्चे रास्ते में उतार कर यू टर्न दिया और जितनी तेज कार चलाने की मैं हिम्मत कर सकती थी उतनी तेज कार चलाती हुई मैं अपनी कोठी पर वापस लौट आई। मैंने कीर्ति की कार को यथास्थान खड़ा किया और अपने कमरे में आ गई। तुमने ये नहीं देखा था कि कार की अगली सीट पर किरण भार्गव का पर्स रह गया था? नहीं, पर्स की तरफ मेरा ध्यान कतई नहीं गया था। फिर फिर मैं अपने बेडरूम में पहुंची। वहां मैंने कपड़े बदले और खिड़की के जाली वाले दरवाजे की जाली एक स्थान से काटी और खिड़की खुली छोड़ दी। मेज का दराज उसके स्थान से निकालकर भीतर रखे सामान समेत नीचे फर्श पर फेंका और फिर चोर चोर चिल्लाने लगी। बाद में किरण भार्गव ने तुमसे संपर्क स्थापित किया था क्या? सुनील ने पूछा। हाँ, कल उसका फोन आया था। उसने मुझे कहा था कि मैं किसी प्रकार की चिंता न करूं। बैरिस्टर महंत के होते मुझे किसी प्रकार की चिंता करने की जरूरत नहीं थी। उसने तुमसे पर्स के बारे में नहीं पूछा था क्या? नहीं, शायद उसे सूझा ही नहीं था कि उसका पर्स कार में रह गया था। शायद वो उसे कहीं और खोया समझ रही थी। कल रात उन्होंने तुम्हें तारकपुर बुलवाया था क्या? वो हिचकिचाई। क्या फायदा, सुनील सहज भाव से बोला। हाथी तो निकल गया है, अब दुम पर हिचकिचाहट किस लिए? उसने सहमति में सिर हिलाया। नरेंद्र वर्मा से मिलने के लिए? हाँ। कहाँ?
वहाँ के प्रिंस होटल में। वहाँ नरेंद्र वर्मा के अलावा और कौन कौन था? किरण भार्गव थी, बैरिस्टर महंत था और एक वो आदमी था जिसने नरेंद्र वर्मा की जमानत दी थी। उस कॉन्फ्रेंस का उद्देश्य क्या था? किरण को मेरे स्थान पर विटनेस के तौर पर तैयार करना। मैंने और नरेंद्र वर्मा ने इकबालपुर से लेकर राजनगर तक के सफ़र की उसे इतनी बारीकी से जानकारी देनी थी कि वो उसके आधार पर एक इतनी विश्वसनीय कहानी तैयार कर पाती कि किसी को हरगिज शक नहीं हो पाता कि उस रात नरेंद्र वर्मा की कार में उसके साथ वो सवार नहीं थी। वहाँ उसको हर ज़रूरी बात का गोटा लगवाकर विटनेस के तौर पर पूरी तरह तैयार कर दिया गया था। उस झूठी गवाही का सारा रिहर्सल महंत की अध्यक्षता में हुआ था। नहीं, महंत केवल शुरू में हम लोगों के साथ था। ज्यों ही झूठी गवाही वाली कॉन्फ्रेंस शुरू होने लगी थी, वो वहाँ से उठकर चला गया था। अलबत्ता होटल में वो तब भी मौजूद था। आई सी। रश्मि, तुम्हारी बातों से तो लगता है कि पार्क में कुसुम नांगिया की हत्या किरण भार्गव ने की थी। मुझे इस बारे में कुछ नहीं मालूम। मैंने वहाँ किसी को नहीं देखा था। लेकिन किरण ने तो किसी को देखा था। उसने कहा था कि झाड़ियों में कोई था, जिसे उसने बैरिस्टर महंत समझा था। वो ज़रूर कुसुम नांगिया रही होगी। क्या वो हत्या कर देने के लिए पर्याप्त अरसा झाड़ियों में रही थी? किसी के पेट में चाकू घोंपने में वक्त ही कितना लगता है? बहरहाल, जितना वक्त इस काम के लिए दरकार होता है, उतना वक्त वो वहाँ थी क्या? हाँ, कम से कम तीन मिनट तो वो मेरी निगाहों से ज़रूर ओझल रही थी। रश्मि, एक बात बताओ। पूछो। तुम्हारी अंतरात्मा ने नरेंद्र वर्मा को बेगुनाह साबित करने की खातिर कुछ करने के लिए तो तुम्हें प्रेरित किया, लेकिन उसी अंतरात्मा को कीर्ति का, तुम्हारी अपनी बहन का अहित करना क्यों कर गवारा हुआ? वो खामोश रही। उसने धीरे से सिर झुका लिया। उस पर तुम्हारे उस नेकलेस की चोरी का इल्ज़ाम है, जो कि कभी चोरी हुआ ही नहीं। उस पर कुसुम नांगिया की हत्या का इल्ज़ाम है, जबकि हालात पुकार पुकार कर कह रहे हैं कि वो हत्या किरण ने की थी। उस पर इल्ज़ाम है कि मंगलवार रात को वो अपनी कार पर सेंट्रल पार्क गई थी, जबकि वास्तव में ये हरकत तुमने की थी। मैं शर्मिंदा हूँ, वो धीरे से बोली। सिर्फ़ शर्मिंदा होने से कुछ नहीं बनेगा रश्मि। जब तुम इतनी कॉन्शियस लड़की हो कि तुमने नरेंद्र वर्मा नाम के अजनबी के लिए इतना कुछ करना चाहा तो क्या तुम अपनी बहन के लिए कुछ नहीं करोगी?
मैं क्या करूं? रश्मि, जो कुछ तुमने मुझे बताया है वो सब सब तुम्हें अक्षरश पुलिस को बताना होगा। नहीं रश्मि, ये जरूरी है। पुलिस मुझे गिरफ्तार कर लेगी। पुलिस तुम्हें कुछ नहीं कहेगी। अगर तुम्हारे बयान के दम पर पुलिस कुसुम नांगिया की हत्या का केस हल करने में कामयाब हो गई तो उल्टे तुम्हें शाबाशी मिलेगी। लेकिन मैंने पुलिस को नेकलेस की चोरी की झूठी रिपोर्ट लिखवाई है। हाँ, ये एक अपराध तुमने जरूर किया है, लेकिन तुम्हारी बाकी सहयोगपूर्ण बातों की वजह से मुझे पूरी उम्मीद है कि पुलिस इस बात को खातिर में नहीं लाएगी। पुलिस जरूर उसे नजरअंदाज कर देगी। मुझे पुलिस के पास जाने से डर लगता है। तुम बिल्कुल मत डरो रश्मि, मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। कुसुम नांगिया के केस की तफ्तीश जो पुलिस अधिकारी कर रहा है वो मेरा परिचित है। मैं इस बात की पूरी कोशिश करूंगा कि वो तुम्हारे साथ हमदर्दी से पेश आए। अच्छी बात है। अंत में रश्मि हथियार डालती हुई बोली, जैसा तुम कहो। That's a good girl. कब जाना होगा? अभी चलो, अब सारा केस मेरी समझ में आ गया है। इसका जब जितनी जल्दी निपटारा हो उतना ही अच्छा है। तुम्हारी समझ में ये भी आ गया है कि नरेंद्र वर्मा उस एक्सीडेंट के केस में बेगुनाह कैसे फंस गया है। हाँ, एकदम। तुम्हारी बातों से साफ जाहिर हो रहा है कि एक्सीडेंट वास्तव में महेश तलवार ने किया था। दीवानगी की हालत से वही इतनी धुआंधार रफ्तार से कार चला रहा था कि उसने तारकपुर में उस साइकिल वाले को अपनी चपेट में ले लिया था। उसने शायद गाड़ी रोककर ये देखा था कि साइकिल सवार मर चुका था। फिर राजनगर चुंगी नाके पर जब उसने तुम्हें नरेंद्र वर्मा से हाथ मिलाते और हंस हंस कर बातें करते देखा तो वो ईर्ष्या से जल उठा। उसने नरेंद्र वर्मा को तुम्हारा कोई यार समझा और उसने तुम पर ये इल्जाम लगाया भी था। फिर जब तुमने उसे एक झापड़ रसीद कर दिया तो वो गुस्से से और भी आग बबूला हो उठा। तुम तो तब वहां से टैक्सी में सवार होकर चली आई थी, लेकिन नरेंद्र वर्मा की कार तब भी नाके पर खड़ी थी। उसने नरेंद्र वर्मा की कार का पीछा किया और उस होटल तक पहुंच गया जिसमें नरेंद्र वर्मा ठहरा था। नरेंद्र वर्मा होटल पहुंचते ही घोड़े बेचकर सो गया था। तब क्रोध और ईर्ष्या से भन्नाए हुए महेश तलवार ने साइकिल सवार के साथ हुए एक्सीडेंट में नरेंद्र वर्मा को फंसाने का फैसला किया। इस प्रकार वो तुम्हारे प्यार में अपने कथित प्रतिद्वंदी को जेल भिजवा सकता था और खुद एक्सीडेंट के इल्जाम से साफ बच सकता था।
तुम इस बारे में मजबूर थी, क्योंकि तुम अपने घर से भागी होने की बात ज़ुबान पर लाए बिना नरेंद्र वर्मा की कोई मदद नहीं कर सकती थी। किया क्या महेश ने? रश्मि ने व्यग्र स्वर में पूछा। उसने होटल की पार्किंग में खड़ी नरेंद्र वर्मा की कार पर किसी भारी चीज़ का प्रहार करके उसमें एक डेंट डाल दिया और उसकी हेडलाइट तोड़ दी। फिर उसने हेडलाइट के शीशे बड़ी सावधानी से इकट्ठे किए और उन्हें तारकपुर ले जाकर उस साइकिल सवार की कार के पास लाकर डाल दिया, जो वास्तव में उसकी कार के नीचे आकर मरा था। हे भगवान, मुझे नहीं मालूम था कि महेश इतना जलील आदमी निकलेगा। मेरे साथ जो उसने किया, सो किया, लेकिन उस निर्दोष आदमी ने उसका क्या बिगाड़ा था, जो उसने उसे फांसी पर चढ़वाने का सामान कर दिया। क्या अब तुम चलने के लिए तैयार हो रश्मि? हाँ, वो बोली और उठकर खड़ी हो गई। लेकिन उस रोज सुनील इंस्पेक्टर प्रभु दयाल को तलाश नहीं कर पाया। पूछताछ पर उसे मालूम हुआ कि वो किसी केस के सिलसिले में राजनगर से बाहर गया हुआ था और पता नहीं कब लौटने वाला था। अगली सुबह रश्मि के साथ सुनील फिर पुलिस हेडक्वार्टर पहुँचा। प्रभुदयाल वहाँ मौजूद था। आओ, प्रभुदयाल व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला, आओ शर्लक होम्स साहब। प्रभु, सुनील विनयशील स्वर में बोला, मुझे मालूम है तुम मुझसे खफा हो, लेकिन मैं भी तुम्हारी सारी शिकायतें दूर करने आया हूँ। प्रभुदयाल ने एक उत्सुक निगाह बेचैनी से पहलू बदलती रश्मि पर डाली और नम्र स्वर में बोला, क्या बात है? सुनील ने प्रभुदयाल से रश्मि का परिचय करवाया और फिर रश्मि ने धीरे धीरे सारी कहानी प्रभुदयाल को कह सुनाई। यानी कि नरेंद्र वर्मा सच बोल रहा था। अंत में प्रभुदयाल चिंतित भाव से बोला, वो वाकई निर्दोष है। अब तो ये बात साफ़ ज़ाहिर है, सुनील बोला। महेश तलवार का पता बोलो, प्रभुदयाल रश्मि से बोला। रश्मि ने उसे धर्मपुरे का पता बता दिया। प्रभुदयाल ने घंटी बजाकर अपने मातहत सब इंस्पेक्टर बांसल को बुलाया। उसने एक कागज़ पर महेश तलवार का नाम और पता घसीटा और उसे बांसल को सौंपता हुआ आदेशपूर्ण स्वर में बोला, इस आदमी को गिरफ़्तार करके लाओ, अभी, फौरन। यस सर, बांसल तत्पर स्वर में बोला और फौरन वहाँ से कूच कर गया। बांसल ने मुझे बताया है, प्रभुदयाल सुनील से संबोधित हुआ कि हज़रत विश्वनगर भी पहुँचे हुए थे। इत्तेफाक की बात है, सुनील दार्शनिकतापूर्ण स्वर में बोला। और ये भी इत्तेफाक की बात थी कि तुम मुझसे छुपकर चोरों की तरह सेंट्रल पार्क गए थे और बांसल को मस्का मारकर न केवल वहाँ मिली लाश के पास पहुँच गए थे, बल्कि उसका मुआयना भी कर आए थे।
उसकी सजा तो माई बाप मुझे पहले ही मिल चुकी है। बड़ा तेज मार्का बनकर मैंने मकतूल के बारे में जो नतीजा निकाला था, वो तो पहले ही गलत साबित हो चुका था। उस चक्कर में तो मुझे नौकरी निकाले जाने तक की धमकी मिल चुकी है। मुझे अफसोस है, प्रभु दयाल ने कहा। इस बात का कि मुझे ऐसी धमकी मिली? नहीं, इस बात का कि तुम्हें सिर्फ़ धमकी ही मिली। सचमुच नौकरी से निकाल नहीं दिया गया तुम्हें। सुनील बड़े संकोचपूर्ण ढंग से हंसा। प्रभुदयाल विचारपूर्ण मुद्रा बनाए, खामोशी से मेज पर पड़े एक पेपर वेट के साथ खिलवाड़ करता रहा। बैरिस्टर महंत के बारे में क्या कहते हो? एकाएक सुनील बोला, ये कमीना वकील अपनी आदतों से बाज नहीं आता। जब भी इसका नाम मेरे सामने आता है, किसी न किसी फसादी काम में इसकी टांग अटकी होती है। पिछली बार इसके फंसने का सिलसिला बना था तो कमबख्त ने मेरी विटनेस से शादी करके अपने लिए निकासी का रास्ता निकाल लिया था। इस बार गहरा तो शायद वो नहीं फंसेगा प्रभु, लेकिन तुम चाहो तो एक और सबक उसे दे सकते हो। कैसे? रश्मि ने अपने नेकलेस के चोरी की रिपोर्ट पुलिस को लिखवाई है। वास्तव में वो नेकलेस इसने बैरिस्टर महंत को दिया था। अगर वो नेकलेस महंत के घर से बरामद हो जाए तो चोरी का माल अपने अधिकार में होने की सफ़ाई देने में उसे काफ़ी तकलीफ़ होगी। वो बचाव की कोई ना कोई सूरत निकाल लेगा सुनील। वो सूरत यही है कि रश्मि अपनी पुलिस को लिखवाई रिपोर्ट वापस ले लेगी। वास्तव में चोरी तो हुई नहीं है। रश्मि ने अपनी मर्ज़ी से वो नेकलेस महंत की फ़ीस के तौर पर उसे सौंपा है। वो ये बात साबित कर सकता है। ये सब बात की बातें हैं प्रभु। एक बार तो पट्टे का पुलंदा बंद ही जाएगा। एक बार तो उसके घर से चोरी का माल बरामद हो ही जाएगा। इसके लिए सर्च वारंट इशू करवाना होगा मुझे। तो करवा लो। रश्मि के बयान के आधार पर ऐसा सर्च वारंट इशू करवाना क्या मुश्किल बात है? मैं अभी आया। एकाएक प्रभुदयाल अपने स्थान से उठता हुआ बोला। वो लंबे डग भरता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। कोई आधे घंटे बाद वो वापस लौटा। मैंने सर्च वारंट इशू करवा लिया है, उसने बताया, और मैंने कीर्ति की फौरन रिहाई का भी इंतज़ाम करवा दिया है। वेरी गुड, सुनील संतुष्टिपूर्ण स्वर में बोला। तभी एक हवलदार के साथ एक आदमी ने कमरे में कदम रखा। सुनील ने देखा, वो वकीलों वाला काला कोट पहने हुए था। हवलदार उसे प्रभुदयाल के पास छोड़कर कमरे से बाहर निकल गया।
मेरा नाम पुजारी है, आगंतुक ने अपना परिचय दिया। मैं बैरिस्टर मंगलदास महंत का मातहत हूँ। सुनील और प्रभु दयाल की निगाहें मिली। तशरीफ़ रखिए, प्रभु दयाल बोला। शुक्रिया। वो सुनील की बगल में पड़ी एक खाली कुर्सी पर बैठ गया। कैसे पधारे? मुझे बैरिस्टर साहब ने भेजा है, पुजारी बोला। उन्हें मालूम हुआ है कि ये नेकलेस, उसने अपनी जेब से एक नेकलेस निकालकर प्रभुदयाल के सामने मेज पर रख दिया। चोरी का समझा जा रहा है और पुलिस को इसकी तलाश है, क्योंकि बैरिस्टर साहब को मालूम है कि चोरी का माल अनजाने में भी अपने अधिकार में रखना अपराध होता है, इसलिए ये नेकलेस उन्होंने आपके पास भिजवाया है। प्रभुदयाल और सुनील अवाक एक दूसरे का मुंह देखने लगे। उन्हें मालूम कैसे हुआ? फिर प्रभुदयाल ने पूछा कि ये नेकलेस चोरी का था? अखबार में छपा है साहब, पुजारी बोला। ब्लास्ट में तो नेकलेस की तस्वीर भी छपी है। और तुम्हारे साहब के पास ये नेकलेस आया कहां से? उन्हें ये नेकलेस उनके एक क्लाइंट ने उनकी फीस की एवज में दिया था। ठीक है, प्रभुदयाल कई क्षण खामोश रहने के बाद बोला, अब आप जा सकते हैं। मुझे इस नेकलेस की रसीद हासिल करने का हुक्म हुआ है। प्रभुदयाल ने एक कागज पर रसीद घसीटकर उसे सौंप दी। पुजारी वहां से विदा हो गया। देखा, सुनील खिन्न स्वर में बोला, कैसा काइया आदमी है। लेकिन उसे बात मालूम कैसे हुई? उसने रश्मि से संपर्क स्थापित करने की कोशिश की होगी, तब उसे मालूम हुआ होगा कि वो पुलिस हेडक्वार्टर गई है। वो समझ गया होगा कि नेकलेस की खबर पुलिस को लगने ही वाली थी, इसलिए उसने नेकलेस पहले ही यहां भिजवा दिया। प्रभुदयाल ने एक वितृष्णापूर्ण निगाह मेज पर अपने सामने पड़े सर्च वारंट पर डाली। फिर उसने उसे उठाया और उसके टुकड़े टुकड़े करके उसे रद्दी की टोकरी में डाल दिया। तभी सब इंस्पेक्टर बांसल एक नौजवान के साथ वहां पहुंचा। ये महेश तलवार है, बांसल ने बताया। सुनील ने देखा, देखने में वो एक सीधा साधा खूबसूरत नौजवान था। उस वक्त उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी। उसने केवल एक बार रश्मि की दिशा में देखा और फिर उसके बाद उसने उससे निगाह मिलाने की कोशिश नहीं की। इसे हथकड़ियां क्यों नहीं पहनाई गई? प्रभुदयाल गरज कर बोला। जी, बांसल बौखलाई स्वर में बोला, जी गलती हो गई। महेश के कतई छक्के छूट गए। सुनील जानता था कि वो उसे पस्त करने के लिए पुलिसियों द्वारा किया जा रहा एक ड्रामा था। बैठो, प्रभुदयाल कठोर स्वर में बोला। महेश पुजारी द्वारा खाली की गई कुर्सी पर बैठ गया। उसकी बगल में बांसल भी बैठ गया।
क्या तुम अपना अपराध कबूल करते हो? प्रभुदयाल गरजा। जी, महेश अकलाया। जी क, क, कौन सा अपराध? यानी कि तुमने कई अपराध किए हैं। ज जी मम मेरा मतलब न नहीं था। तो फिर क्या मतलब था तुम्हारा? मम मैंने क, कोई अपराध नहीं किया। देखो, हिट एंड रन एक गंभीर गंभीर अपराध है। 19 जुलाई की रात को तुमने एक आदमी को अपनी कार के नीचे कुचलकर उसकी जान ली है। ऊपर से तुमने जानबूझकर षड्यंत्र रचकर एक बेगुनाह आदमी के सिर अपनी करतूत थोपने की कोशिश की है। और भी ऊपर से तुम कहते हो कि तुमने कोई अपराध नहीं किया। तुम क्या पुलिस वालों को बेवकूफ समझते हो? उसने अपने सूखे होंठों पर जुबान फेरी। देखो, मुझे सख्ती करने पर मजबूर मत करो। अभी एक मिनट में कबूल करो कि तुमने अपनी गाड़ी के नीचे एक साइकिल सवार को कुचला था और अपना अपराध नरेंद्र वर्मा के सिर पर थोपने की कोशिश की थी। वो खामोश रहा। ये ऐसे नहीं मानेगा। प्रभुदयाल एकाएक उठकर खड़ा हो गया और अपनी आस्तीनें चढ़ाने लगा। बांसल, दरवाजा बंद करो। बांसल दरवाजे की ओर बढ़ा। प्रभुदयाल आस्तीनें चढ़ाता हुआ आंखों में कहर लिए अपनी मेज के पीछे से निकला और महेश की तरफ बढ़ा। आतंक से महेश के नेत्र फट पड़े। सुनील जानता था वो सब ड्रामा था, लेकिन महेश तो नहीं जानता था। ऊपर से जाहिर था कि वो कम से कम रश्मि के सामने अपनी कोई दुर्गति नहीं करवाना चाहता था। मैं, वो बदहवास स्वर में बोला, अपना अपराध कबूल करता हूं। बांसल दरवाजे की ओर बढ़ता बढ़ता रुक गया। प्रभुदयाल ने भी अपनी बाहें नीचे गिरा दी और प्रशंसात्मक स्वर में बोला, दैट्स अ गुड बॉय. वो महेश के सामने मेज पर ही एक पहलू टिकाकर बैठ गया और बोला, अब सारी कहानी शुरू से शुरू करो। महेश ने यूं बोलना शुरू किया जैसे टेप रिकॉर्डर का स्विच ऑन कर दिया गया हो। अंत में जब उसने बोलना बंद किया तो प्रभुदयाल बांसल से बोला, इसे बगल के कमरे में ले जाओ, इसका बयान रिकॉर्ड करो, उसकी चार कॉपियों पर इसके साइन करवाओ और फिर इसे बुक कर दो। यस सर, बांसल बोला। और तारकपुर फोन करो, वहां की पुलिस को खबर कर दो कि हमें ऐसा पक्का सबूत मिला है कि नरेंद्र वर्मा निर्दोष है। उन्हें कहो कि वो अपना प्रतिनिधि यहां भेज दें जिसे कि हम केस समझा सकें, और उन्हें कहो कि इंसानियत के नाते वो नरेंद्र वर्मा को भी खबर कर दें कि ये साबित हो चुका है कि वो निर्दोष है और ये कि अब बहुत जल्द वो जेल से छूट जाएगा।
Yes sir. जाओ। महेश तलवार को साथ लेकर बांसल वहां से चला गया। तुम विश्वनगर कैसे पहुंच गए थे? एकाएक प्रभु दयाल ने पूछा। वैसे ही जैसे पुलिस पहुंच गई थी, सुनील बोला, मकतूल के शिनाख्त के सिलसिले में। वहां और क्या जाना तुमने? सुनील ने बड़ी शराफत से उसे भूला भाई देसाई से हुई अपनी मुलाकात की कहानी कह सुनाई। फिर उसने वो टेलीग्राम भी प्रभुदयाल के सामने रख दी, जो कुसुम नांगिया ने मंगलवार रात साढ़े नौ बजे करीमाबाद से भूला भाई देसाई को भेजी थी। प्रभु, सुनील गंभीर स्वर में बोला, अपनी मौत से पहले कुसुम नांगिया दो केसों की तफ्तीश कर रही थी। एक केस विलास गुप्ता का था, जिसमें उसने ये मालूम करना था कि उसके कैसीनो का कोई कर्मचारी उसे डबल क्रॉस तो नहीं कर रहा था। कुसुम नांगिया की अपने टाइपराइटर में छोड़ी रिपोर्ट साबित करती है कि ये विलास गुप्ता का वहम था कि कोई उसे डबल क्रॉस कर रहा था। दूसरा केस भूला भाई देसाई का था, जो ये जानना चाहता था कि कहीं उसके भाई की हत्या तो नहीं हुई थी। उसके भी टेलीग्राम की सूरत में कुसुम नांगिया ने जो रिपोर्ट भूलाभाई देसाई को भेजी थी, वो कहती थी कि कांजीलाल देसाई अपनी आई मौत मरा था। कहने का मतलब ये है कि ये दोनों केस क्लोज हो चुके थे, लेकिन फिर भी कोई तीसरा केस था जिसका उसने टेलीग्राम में जिक्र किया था और जिसके चक्कर में वो राजनगर आई थी। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो तीसरा केस क्या था। ये तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन जो भी केस वो था उसका बैरिस्टर महंत में शर्तिया बड़ा गहरा संबंध था। और फिर हमें ये कैसे मालूम है कि जिन दो केसों पर कुसुम नांगिया काम कर रही थी वो क्लोज हो चुके थे? उसके दोनों क्लाइंट कहते हैं। उन्हीं को कैसे मालूम है? उन्हें रिपोर्ट मिली है। एक की रिपोर्ट वो अपने टाइपराइटर में छोड़कर गई थी और दूसरे को उसने टेलीग्राम भेजी थी। लेकिन हमें कैसे मालूम है कि ये दोनों काम कुसुम नांगिया ने किए थे? टाइपराइटर में लगी रिपोर्ट पर उसके हस्ताक्षर थे नहीं और टेलीग्राम पर हस्ताक्षर होते नहीं। प्रभु दयाल सोच में पड़ गया। और भूला भाई देसाई ने मुझे बताया था कि लिखित रिपोर्ट वो कभी नहीं भेजती थी। भूला भाई देसाई के पूछने पर उसने कहा था कि लिखित रिपोर्ट भेजने का उसकी एजेंसी में रिवाज ही नहीं था। अपनी तफ्तीश का परिणाम वो खुद क्लाइंट के पास जाकर या उसे टेलीग्राम करके बताती थी। फिर भी उसने विलास गुप्ता की रिपोर्ट टाइप क्यों की और भूला भाई देसाई को टेलीग्राम क्यों भेजी?
रिपोर्ट किसी और ने टाइप की हो सकती है, प्रभुदयाल धीरे से बोला, और टेलीग्राम किसी और ने भेजी हो सकती है। एग्जैक्टली प्रभु, अब टेलीग्राम तो करीमाबाद जाकर कोई भी भेज सकता था, लेकिन अगर रिपोर्ट किसी और ने टाइप की होती तो उसके पास कुसुम नांगिया के अपार्टमेंट की चाबी होनी चाहिए थी। अब जरा इस बात पर गौर करो कि कुसुम नांगिया की लाश के पास उसका पर्स नहीं मिला था। उसका पर्स उसके अपार्टमेंट से बरामद हुआ था। अब ये तो मानने लायक बात नहीं कि पर्स वो वहां से लेकर ही नहीं गई थी। उसमें उसका ड्राइविंग लाइसेंस था, उसमें उसका गृह मंत्रालय द्वारा इशू किया प्राइवेट डिटेक्टिव का लाइसेंस था और भी ऐसी कई चीजें थी जो असूलन हर क्षण कुसुम नांगिया के पास होनी चाहिए थी। इससे साफ जाहिर होता है कि हत्या के बाद हत्यारे ने ही उसका पर्स हत्याया, उसे लेकर वो विश्वनगर पहुंचा। उसमें से चाबियां निकालकर उसने उसके अपार्टमेंट का ताला खोला और सबकी आंखों में धूल झोंकने के लिए उसने वो रिपोर्ट टाइप की, जिससे ये लगे कि उस केस में कुसुम नांगिया ने अपनी तफ्तीश मुकम्मल कर ली थी और ये स्थापित हो सके कि किरण भार्गव उस रोज राजनगर चली गई थी, जहां की वो नरेंद्र वर्मा के हक में ये गवाही देना चाहती थी कि वो निर्दोष था। अब जरा सोचो कि इस प्रकार गढ़ी हुई रिपोर्ट में दिलचस्पी किसकी हो सकती है? किसकी हो सकती है? प्रभुदयाल ने पूछा। उस गढ़ी हुई रिपोर्ट में दो ही जनों की दिलचस्पी हो सकती है, या तो उस आदमी की जिसे कि रिपोर्ट मिलने वाली थी, और या उसकी जिसका रिपोर्ट में जिक्र था और जिसके बारे में रिपोर्ट ये स्थापित करती थी कि एक खास तारीख को वो राजनगर में थी और एक खास घटना ही वो चश्मदीद गवाह थी। क्या तुम्हारा इशारा विलास गुप्ता और किरण भार्गव की ओर है? हाँ, और हालात पुकार पुकार कर कह रहे हैं कि कुसुम नांगिया का कत्ल इन दोनों में से ही किसी ने किया है। तुम ठीक कह रहे हो। अगर मैं ठीक कह रहा हूं तो तुम्हें फौरन करीमाबाद जाना चाहिए, जहां से कि वो कथित टेलीग्राम भोला भाई देसाई को भेजी गई थी। अपनी अथॉरिटी इस्तेमाल करके तुम उस टेलीग्राम का ओरिजिनल फॉर्म निकलवा सकते हो और फिर उस फॉर्म से हो सकता है मालूम हो जाए कि वास्तव में कुसुम नांगिया की जगह वो टेलीग्राम किसने भेजी थी। तभी बांसल ने भीतर कदम रखा। मेरी तारकपुर बात हुई है साहब, वो बोला। मालूम हुआ कि नरेंद्र वर्मा अभी कोई एक घंटा पहले जमानत पर रिहा कर दिया गया है।
फिर सुनील हैरानी से बोला, हाँ, और इस बार जमानत खुद बैरिस्टर मंगलदास महंत ने दी है, नकद। आई सी, प्रभु दयाल बोला, और नरेंद्र वर्मा है कहाँ इस वक्त? ये किसी को नहीं मालूम सर। और बैरिस्टर महंत? वो थोड़ी देर पहले तक वहीं था, लेकिन अब वो भी वहां से जा चुका है। वो कहाँ जाएगा? सुनील बोला, वापिस ही आ रहा होगा। बांसल, प्रभु दयाल बोला, तुम मुझे कुसुम नांगिया के चेहरे की उसकी लाश से बनवाई गई तस्वीर लाकर दो और एक जीप निकलवाओ, मैंने फौरन करीमाबाद जाना है। यस सर। बांसल वहां से चला गया। मैं फिलहाल आपको हिरासत में नहीं ले रहा हूं, प्रभुदयाल रश्मि से बोला। फिलहाल आप घर जा सकती हैं, लेकिन भगवान के लिए आप पुलिस को उपलब्ध रहिएगा। अगर आपने कहीं गायब होने की कोशिश की तो ये बहुत बुरा होगा। वो एक क्षण ठिठका और फिर बोला, आपके लिए। मैं कहीं नहीं जाऊंगी, रश्मि धीरे से बोली। गुड। रश्मि उठ खड़ी हुई। उसने प्रश्न सूचक नेत्रों से सुनील की तरफ देखा। तुम जाओ, सुनील सहज भाव से बोला। मैं इंस्पेक्टर साहब के साथ करीमाबाद जा रहा हूं। कौन कहता है? प्रभुदयाल आंखें निकाल कर बोला। अभी तो मैं ही कह रहा हूं माई बाप, सुनील विनयशील स्वर में बोला, लेकिन इस गरीब अखबार नवीस पर तरस खाकर आप भी कहने लगे तो आनंद आ जाए। प्रभुदयाल हिचकिचाया। और गरीब परवर, ये मत भूलिए कि ये टेलीग्राम मेरी ही वजह से आपकी जानकारी में आई है, वरना आपका मातहत बांसल तो विश्वनगर से बेरंग वापस लौट ही चुका था। और भी बहुत सी बातों में आपके ज्ञान चक्षु मेरी ही वजह से खुले हैं। हुक्म हो तो गिन कर बताऊं? जरूरत नहीं, तुम मेरे साथ चल सकते हो, प्रभुदयाल निर्णयात्मक स्वर में बोला, लेकिन किसी मामले में अपनी टांग अड़ाने की कोशिश मत करना। हरगिज नहीं करूंगा। तभी बांसल कुसुम नांगिया की तस्वीर के साथ वहां पहुंचा। पुलिस की जीप करीमाबाद के छोटे से टेलीग्राम ऑफिस के सामने आकर रुकी। जीप एक वर्दीधारी पुलिसिया चला रहा था और उसके अतिरिक्त जीप में केवल इंस्पेक्टर प्रभुदयाल और सुनील मौजूद थे। दोनों जीप से निकलकर टेलीग्राफ ऑफिस में दाखिल हुए। प्रभुदयाल ने उसे टेलीग्राम खोलकर दिखाई और बोला, ये टेलीग्राम मंगलवार रात को साढ़े नौ बजे के करीब यहां से बुक की गई थी। इसका ओरिजिनल फॉर्म निकाल कर मुझे दिखाओ। क्लर्क ने रिकॉर्ड में से वो फॉर्म तलाश किया और उसे प्रभुदयाल के सामने पेश कर दिया। सुनील ने देखा फॉर्म पर इबारत टाइप की हुई थी, लेकिन डाक खाने के नियम के अनुसार नीचे कुसुम नांगिया के हस्ताक्षर मौजूद थे।
क्या इस टेलीग्राम की कुछ याद है तुम्हें? प्रभुदयाल ने पूछा। जी हाँ, क्लर्क बोला। लंबी टेलीग्राम थी और इसको बुक कराने यहाँ आई लड़की बहुत ही खूबसूरत थी, इसलिए मुझे इस टेलीग्राम की खूब याद है। क्या लड़की का हुलिया बयान कर सकते हो? वो कोई पच्चीस छब्बीस साल की लंबी ऊंची कद्यावर लड़की थी। रंग गोरा था उसका, बाल भूरे थे और कटे हुए थे। और और तो मुझे कुछ याद नहीं। उसे दोबारा देखो तो पहचान लोगे क्या? उम्मीद तो है। ये तस्वीर देखो, प्रभुदयाल ने उसे कुसुम नांगिया की तस्वीर दिखाई। क्या यही थी वो लड़की? क्लर्क ने गौर से तस्वीर देखी और फिर अनिश्चयपूर्ण स्वर में बोला, लगती तो वही है, लेकिन तस्वीर से कुछ कहना मुश्किल होता है। मेरे ख्याल से यही थी वो लड़की। सुनील का दिल निराशा से भर उठा। अगर टेलीग्राम खुद कुसुम नांगिया ने दी थी तो उसकी थ्योरी की तो वही टांग टूट गई थी। तुम्हारा ख्याल क्या है? प्रभुदयाल कह रहा था, तुम दावे के साथ नहीं कह सकते कि यही वो लड़की थी। साहब, लग तो ये वही रही है, लेकिन लेकिन ये तस्वीर भी तो कुछ अजीब सी है। ये तस्वीर लाश की तस्वीर है, रिटच करके बनाई गई है। तभी तो मुझे फर्क महसूस हो रहा था। फिर तो यही थी वो लड़की। ओ, एकाएक सुनील को क्लर्क के पीछे पड़ी एक मेज पर कई अखबार पड़े दिखाई दिए। उनमें सबसे ऊपर क्रॉनिकल का दो दिन पुराना अंक पड़ा था। सुनील को याद आया कि उसमें किरण भार्गव की तस्वीर छपी थी। उसने आगे बढ़कर वो अखबार उठा लिया और उसे उस स्थान से खोला जहां किरण भार्गव की तस्वीर थी। जरा इस तस्वीर को देखो, सुनील अखबार क्लर्क के सामने करता हुआ बोला, कहीं उस रात वाली लड़की। इंस्पेक्टर साहब, क्लर्क एका एक उत्तेजित स्वर में बोला, यही थी वो लड़की। इसी ने मंगलवार रात को यहां से ये टेलीग्राम भेजी थी। आपकी तस्वीर वाली लड़की की इससे शक्ल जरूर मिलती है, लेकिन मुझे खूब अच्छी तरह से याद है कि टेलीग्राम देने यही अखबार वाली लड़की आई थी। मैं भी तो कहूं कि आप वाली तस्वीर मुझे कुछ अपरिचित क्यों लग रही थी। सुनील ने संतुष्टिपूर्ण ढंग से सिर हिलाया। क्या पक्की बात? प्रभुदयाल ने क्लर्क से पूछा। सौ फीसदी पक्की बात साहब, क्लर्क बोला। प्रभु, सुनील बोला, ये मत भूलो कि बुनियादी तौर पर तो दोनों लड़कियों के हुलिये में समानता है ही। उसी समानता की वजह से तो मैंने शुरू से धोखा खाया था और बेवकूफ बना था।
तुम ठीक कह रहे हो, प्रभुदयाल गंभीरता से बोला। फिर ये दोबारा क्लर्क से संबोधित हुआ। टेलीग्राम का ये ओरिजिनल फॉर्म एविडेंस है, इसे मैं अपने पास रख रहा हूँ। शौक से रखिए, क्लर्क बोला, लेकिन ये रिकॉर्ड की चीज है, इसलिए मुझे इसकी रसीद दे दीजिए। प्रभुदयाल ने बिना हुज्जत किए उसे रसीद लिख दी। फिर उसने वहीं से राजनगर बांसल को टेलीफोन करके उसे किरण भार्गव को हिरासत में ले लेने का आदेश दिया। वो वापस जीप में आज सवार हुए। जीप राजनगर की ओर दौड़ पड़ी। प्रभु, रास्ते में सुनील बोला, कुसुम नांगिया की हत्या से केवल दो घंटे पहले किरण भार्गव का यहाँ से ये टेलीग्राम भेजना एक ही बात साबित करता है कि कुसुम नांगिया की हत्या की योजना पहले ही बन चुकी थी, इसलिए ये टेलीग्राम टाइप करके एडवांस में तैयार रखी हुई थी। किरण भार्गव को पकड़ में आने दो, प्रभु दयाल बोला। इस टेलीग्राम की कथा तो अपने आप सामने आ जाएगी। वो हमें ये भी बताएगी कि टेलीग्राम टाइप किसने की थी और ये भी बताएगी कि उस पर हस्ताक्षर किसने किए थे और ये भी कि कत्ल उसने किया था या विलास गुप्ता ने। यकीनन हम विलास गुप्ता की गिरफ्तारी का सम्मन भी। प्रभु, क्या हुआ? प्रभुदयाल हड़बड़ाकर बोला। उस वक्त जीप करीमाबाद वाली सड़क छोड़कर राजनगर हाईवे पर दाखिल हो रही थी। वो कार, सुनील विपरीत दिशा में आती एक कार की ओर संकेत करता हुआ बोला, बैरिस्टर महंत की है। अच्छा, प्रभुदयाल बोला। फिर उसने ड्राइवर को जीप रोकने का संकेत किया। ड्राइवर ने जीप रोकी तो प्रभुदयाल जीप से बाहर निकल आया। कार और समीप आई तो एकाएक सुनील बोला, साथ में किरण भार्गव भी है। प्रभुदयाल ने सहमति में सिर हिलाया। फिर वो दोनों हाथ हिलाकर समीप आती कार को रुकने का संकेत करने लगे, लेकिन कार जरा भी रफ्तार खोए बिना जीप की बगल से बगोले की तरह गुजर गई। प्रभुदयाल लपक कर जीप में सवार हुआ और चिल्लाकर ड्राइवर से बोला, पीछे चलो उसके। ड्राइवर ने जीप को फिर चालू किया, उसे यू टर्न दिया और तेजी से महंत की कार के पीछे लगा दिया। तेज चलाओ, प्रभुदयाल चिल्लाया, तेज और तेज। प्रभुदयाल का चेहरा क्रोध से आग भभूका हो उठा था। रह रहकर उसका हाथ बेल्ट के साथ लगे होलेस्टर में रखी रिवॉल्वर की मूठ पर चला जाता था।
अरे, जीप चला रहे हो या बैलगाड़ी हाँक रहे हो? प्रभु दयाल झल्लाकर चिल्लाया। ड्राइवर ने घबराकर एक्सीलेटर के पैडल पर और दबाव डाला। सुनील ने देखा, महंत की कार उनसे दूर होती जा रही थी। हटो, एकाएक प्रभु दयाल ने स्टीयरिंग खुद थाम लिया और वो ड्राइवर को परे धकेलने लगा। ड्राइवर ने डरते डरते स्टीयरिंग छोड़ दिया और सीट को फांद कर जीप के पृष्ठ भाग में पहुँच गया। जीप एक बार सड़क पर ज़ोर से डगमगाई, लेकिन फिर प्रभु दयाल के ड्राइवर वाली सीट पर आते ही तत्काल संभल गई। लगभग फ़ौरन वो तोप से छूटे गोले की तरह सड़क पर भागी। उस रोज सुनील को पहली बार मालूम हुआ कि प्रभु दयाल कितना दक्ष ड्राइवर था। हाईवे पर ट्रकों, बसों और अन्य कारों की बाकायदा भीड़ थी, लेकिन प्रभु दयाल बड़ी नफासत से उन्हें पीछे छोड़ता जा रहा था। केवल दो मिनट बाद जीप महंत की कार की बगल में भाग रही थी। प्रभु दयाल ने जीप का हॉर्न बजाया तो महंत ने उसकी दिशा में निगाह डाली। गाड़ी रोको, प्रभु दयाल गला फाड़ कर चिल्लाया। लेकिन महंत ने गाड़ी रोकने के स्थान पर अपनी कार की रफ्तार बढ़ाकर उसे जीप से आगे निकाल ले जाने की कोशिश की। प्रभु दयाल ने भी जीप की रफ्तार बढ़ाई। दोनों गाड़ियाँ फिर साथ साथ भागती दिखाई देने लगी। तभी सामने से एक ट्रक आ गया, जिसकी वजह से महंत को अपनी कार की रफ्तार घटानी पड़ी। ट्रक के पार होते ही प्रभुदयाल ने जीप को सड़क पर तनिक तिरछा करके खड़ा कर दिया और अपनी रिवॉल्वर निकालकर अपने हाथ में ले ली। वो पीछे रह गई महंत को महंत की कार के समीप पहुँचने की प्रतीक्षा करने लगा। लेकिन महंत ने कार को पीछे ही रोक दिया। ये कार को घुमाने की फिराक में लगता है, सुनील धीरे से बोला। जरा घुमाई तो सही, प्रभु दयाल कहर भरे स्वर में बोला। मैंने इसे ना घुमा दिया तो कहना। फिर प्रभु दयाल ने जीप को बैक किया और उसे महंत की स्थिर खड़ी कार के समीप ले आया। वो जीप से बाहर निकलकर महंत की कार के पास पहुँचा। वेल वेल वेल, महंत यूँ सहज भाव से बोला, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। ये तो इंस्पेक्टर साहब हैं। Fancy meeting you here, inspector. Engine बंद करो, प्रभुदयाल ने आदेश दिया। इंस्पेक्टर साहब, दरअसल वो जरा जल्दी है। सुना नहीं, प्रभुदयाल कहर भरे स्वर में बोला। महंत ने इग्निशन ऑफ़ कर दिया और नाराज़गी भरे स्वर में बोला, मैं इस धांधली का मतलब जान सकता हूँ। मैंने रास्ते में आपको रुकने का इशारा किया था। मैंने आपका कोई इशारा नहीं देखा था। दरअसल मेरा ध्यान गाड़ी चलाने की तरफ़ था। वैसे भी मैंने अर्ज़ किया है, मैं जरा जल्दी में हूँ। मुझे फ़ौरन कहीं पहुँचना है, इसलिए आप कहीं नहीं जा रहे हैं। महंत ने एक निगाह अभी भी प्रभुदयाल के हाथ में थमी रिवॉल्वर पर डाली और हतप्रभ स्वर में बोला, क्या मैं अपने आप को गिरफ्तार समझूं? प्रभुदयाल ने उसके सवाल की ओर कोई ध्यान नहीं दिया। वो महंत की बगल में बैठी किरण भार्गव से संबोधित हुआ, तुम गाड़ी से बाहर निकलो, मैंने तुमसे बात करनी है। क्या बात करनी है? सवाल महंत ने किया। पहले तो यही बताइए कि ये लड़की आपके साथ कहां जा रही है? किरण भार्गव मेरी क्लाइंट है और मैं अपने क्लाइंट से संबंधित बातें किसी तीसरे आदमी को बताना जरूरी नहीं समझता। मैं जानता हूं आप किस फिराक में हैं। किस फिराक में हूं मैं इंस्पेक्टर साहब? आप इस लड़की को गायब कर देने की फिराक में हैं, वैसे ही जैसे आपने नरेंद्र वर्मा को जमानत पर छुड़वाकर गायब कर दिया है। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है इंस्पेक्टर साहब। तो फिर बताइए नरेंद्र वर्मा कहाँ है? मुझे नहीं मालूम, मैं हर क्षण उसकी पूंछ के साथ नहीं बंधा रह सकता। लेकिन आपने उसे जमानत पर छुड़वाया है, इसलिए आपकी जिम्मेदारी है कि। मुझे मेरी जिम्मेदारी मालूम है इंस्पेक्टर साहब। मेरी जिम्मेदारी है अदालत का बुलावा आने पर उसे अदालत में पेश करने की। और अगर आप उसे ना पेश कर पाते तो? तो मेरी जमानत जब्त हो जाएगी। It's as simple as that. Prabhudayal की सूरत से साफ जाहिर हो रहा था कि वो बैरिस्टर महंत से पार नहीं पा सकता था। वो फिर किरण भार्गव से संबोधित हुआ, तुम बोलो, क्या तुम इस बात से इनकार करती हो कि मंगलवार रात साढ़े नौ बजे तुमने कुसुम नांगिया के नाम से विश्वनगर के भूला भाई देसाई को एक टेलीग्राम भेजी थी? एकाएक किरण भार्गव के चेहरे का रंग उड़ गया। किरण, महंत पिता तुल्य स्वर में बोला, तुम इन साहब के किसी सवाल का जवाब देने को बाध्य नहीं हो। अगर ये मेरे सवाल का जवाब नहीं देगी तो मैं इसे गिरफ्तार कर लूंगा। किस इल्जाम में? कुसुम नांगिया के कत्ल के इल्जाम में और जालसाजी के इल्जाम में। कत्ल? जालसाजी? महंत हैरानी से आंखें फैलाकर बोला, ओ माय गॉड, इतनी धांधली, एक बेगुनाह को फंसाने के लिए इतने बड़े बड़े इल्जाम। ड्रामा मत करो, प्रभुदयाल चिढ़कर बोला, तुम स्टेज पर नहीं हो। फिर वो किरण भार्गव से संबोधित हुआ, तुम कार से बाहर निकल रही हो या मैं तुम्हें घसीट कर बाहर निकालूं? लड़की ने व्याकुल भाव से महंत की ओर देखा। तुम घबराओ नहीं, महंत सांत्वनापूर्ण स्वर में बोला, ये गिरफ्तारी सरासर बेजा और गैर कानूनी है और गिरफ्तारी के बाद भी तुम पुलिस के किसी भी सवाल का जवाब देने के लिए बाध्य नहीं हो।
लेकिन लड़की ने कहना चाहा। मैंने कहा ना, तुम बिल्कुल घबराओ मत। मैं यूँ महंत ने चुटकी बजाई, तुम्हारी जमानत करवा दूँगा। किरण भार्गव कार से बाहर निकली और प्रभु दयाल के संकेत पर जीप में जा बैठी। बाय the way inspector, महंत बोला, मैंने एक नेकलेस भिजवाया था आपके पास, वो आपको मिल गया है ना? मिल गया है, प्रभुदयाल व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला, शुक्रिया। नहीं नहीं, शुक्रिया की कोई बात नहीं। एक नेक शहरी होने के नाते पुलिस को हर मुमकिन मदद करना मेरा फ़र्ज़ है। नेक शहरी और आप? सी you inspector. महंत ने फ़ौरन अपनी कार आगे बढ़ा दी। प्रभुदयाल ने उसे रोकने की कोशिश नहीं की। कार के जीप के समीप से गुजरते समय एक क्षण के लिए महंत की निगाह सुनील की निगाह से मिली। महंत की निगाह में उस क्षण कुछ ऐसा कहर था कि अगर केवल निगाह से किसी का कत्ल कर पाना संभव होता तो सुनील कब का मर चुका होता। प्रभुदयाल जीप में आ सवार हुआ। इस बार वो ड्राइविंग सीट पर नहीं बैठा। उसने ड्राइविंग सीट पर अपने हवलदार को बैठने का संकेत किया और बोला, वापस करीमाबाद, टेलीग्राफ ऑफ़िस चलो। हवलदार ने जीप को यू टर्न देकर उसे वापस भगा दिया। ये टेलीग्राम प्रभुदयाल ने किरण भार्गव को टेलीग्राम का ओरिजिनल फॉर्म दिखाया। कुसुम नांगिया के नाम से तुमने बुक करवाई थी? किरण भार्गव ने जवाब नहीं दिया। मत दो जवाब, अभी मैं टेलीग्राफ ऑफ़िस के क्लर्क से तुम्हारा आमना सामना करवाता हूँ, फिर सारी असलियत सामने आ जाएगी। वो करीमाबाद पहुँचे। टेलीग्राफ ऑफ़िस के क्लर्क ने किरण भार्गव को देखते ही पहचान लिया। यही है वो लड़की, वो फौरन बोला, जो मंगलवार रात को यहाँ वो टेलीग्राम देने आई थी। वेरी गुड, प्रभुदयाल लड़की की तरफ़ घूमा। अब क्या कहती हो तुम? लड़की के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी। उसके मुँह से बोल नहीं फूटा। प्रभु, सुनील धीरे से बोला। प्रभु दयाल सुनील की तरफ़ घूमा। तुम्हें यह बात अजीब नहीं लगती? सुनील बोला कि बैरिस्टर महंत ने हमारे पीछे आने की कोशिश नहीं की। क्या मतलब? वो लड़की को फ़ौरन जमानत पर छुड़ा लेने का आश्वासन दे रहा था। उसकी फितरत के मुताबिक तो उससे हर क्षण पुलिस की जेब के साथ ही चिपका रहना अपेक्षित था, लेकिन हमारे पीछे आना तो दूर, उसने तो राजनगर की ओर का रुख तक नहीं किया।
प्रभु दयाल सोच में पड़ गया। प्रभु, सुनील बोला, विलास गुप्ता आजकल विश्वनगर में है, मुझसे लिखवा लो कि महंत विश्वनगर गया है। किस लिए? विलास गुप्ता को इस बात से सावधान करने कि किरण पकड़ी गई है। देख लेना, इस लड़की के माध्यम से जब तक तुम विलास गुप्ता के फेर में पड़ोगे, तब तक वो गधे के सिर से सींग की तरह गायब हो चुका होगा। मैं ऐसा नहीं होने दूंगा, प्रभुदयाल जोश भरे स्वर में बोला। अगर उस वकील के बच्चे ने कुछ किया तो मैं उसकी ऐसी तैसी कर दूंगा। तुम उसका कुछ नहीं कर सकोगे। इस वक्त करने लायक सिर्फ एक ही काम है कि इससे पहले कि महंत विलास गुप्ता तक पहुंच सके, तुम विश्वनगर पुलिस को फोन कर दो और उन्हें कहो कि वो कुसुम नांगिया और कांजीलाल देसाई के कत्ल के इल्जाम में विलास गुप्ता को फौरन गिरफ्तार कर लें और गिरफ्तारी के बाद कम से कम बैरिस्टर महंत को हरगिज हरगिज उसके पास ना फटकने दे। अगर वो फिर भी बास ना आए तो उन्हें कहो कि विलास गुप्ता के साथ साथ वो बैरिस्टर महंत को भी गिरफ्तार कर लें। प्रभुदयाल कुछ क्षण सोचता रहा, फिर वो फौरन टेलीफोन की तरफ झपटा। अब तुम क्या करोगी? सुनील किरण से संबोधित हुआ। तुम्हारा पुलंदा तो बंद गया, बलमा तो निकल गए। किरण ने अपने सूखे होंठों पर जुबान फेरी। तुम्हारे चुप रहने से अब कोई फर्क नहीं पड़ने वाला बहन जी। सारी कहानी वैसे भी मेरी समझ में आ गई है। क्या समझ में आ गया है तुम्हारे? किरण फंसे स्वर में बोली। तुम विलास गुप्ता के कैसीनो की होस्टेस हो। तुम्हारा काम कैसीनो में आने वाले लोगों को जुए के बड़े बड़े दाव लगाने के लिए प्रेरित करना था और ये काम अपनी नौजवानी और खूबसूरती के दम पर तुम बखूबी कर सकती थी। कांजीलाल देसाई को जुए में बड़े बड़े दाव लगाने के लिए तुम्ही ने प्रेरित किया था, लेकिन तुम लोगों का दुर्भाग्य कि कांजीलाल देसाई उतना बेवकूफ नहीं निकला जितना तुम लोग उसे समझ रहे थे। उसे शक हो गया कि उसे जुए में ठगा जा रहा था। उसे ये मालूम होते ही ऐसा बवाल खड़ा कर दिया कि तुम लोगों के लिए उसकी जुबान हमेशा के लिए बंद कर देना जरूरी हो गया। तुम लोगों ने उसका काम तमाम कर दिया और जाहिर है और जाहिर ये किया कि वो दिल के दौरे से मरा था। लेकिन तुम लोगों का दुर्भाग्य कि कांजीलाल के भाई भोलाबाई देसाई को शक हो गया कि उसका भाई अपनी आई मौत नहीं मरा था।
तफ्तीश के लिए उसने कुसुम नांगिया नामक प्राइवेट डिटेक्टिव की सेवाएं प्राप्त की। कुसुम नांगिया को कांजीलाल देसाई की मौत की तफ्तीश करते पाकर तुम लोग घबरा गए। उस संकट की घड़ी में तुम लोगों ने बैरिस्टर मंगलदास महंत से संपर्क स्थापित किया। विलास गुप्ता महंत को पहले से जानता रहा होगा, क्यों, यही है ना? हाँ, वो धीरे से बोली। जब भी कोई कानूनी अड़चन सामने आती थी तब विलास गुप्ता महंत की ही शरण में आ जाता था। कांजीलाल देसाई को मारा असल में तुमने था क्या? वो खामोश रही। ठीक है, मत बताओ, लेकिन हालात पुकार पुकार कर कह रहे हैं कि उसकी मौत के लिए तुम जिम्मेदार थी, क्योंकि एरीबाई की जरूरत तुम्हें थी। कांजीलाल की मौत 19 जुलाई को हुई थी। अगर तुम ये साबित कर सकती कि उस तारीख को तुम विशालगढ़ में नहीं बल्कि वहां से बहुत दूर कहीं और थी, तो तुम कांजीलाल के कत्ल के इल्जाम से बच सकती थी। उसने उत्तर नहीं दिया। यहां एक बहुत बड़े इत्तेफाक ने तुम्हारा साथ दिया, सुनील आगे बढ़ा। इत्तेफाक से 19 जुलाई को ही तारकपुर में उस साइकिल सवार की मौत हुई थी जो नरेंद्र वर्मा की कार के नीचे कुचल गया बताया जाता था। रश्मि जानती थी कि नरेंद्र वर्मा निर्दोष था, लेकिन उसके हक में गवाही देने के लिए वो सामने नहीं आ सकती थी। लेकिन वो ये भी नहीं चाहती थी कि उसके खामोश रहने की वजह से नरेंद्र वर्मा बेगुनाह मारा जाए। इसी सिलसिले में वो बैरिस्टर महंत से मिली। बैरिस्टर महंत के खुराफाती दिमाग को फौरन वो तरकीब सूझी जिससे वो एक तीर से दो शिकार कर सकता था। उसने ये स्थापित करने का फैसला किया कि 19 जुलाई को इकबालपुर में नरेंद्र वर्मा ने जिस लड़की को लिफ्ट दी थी वो रश्मि नहीं, तुम थी। इसमें हर किसी का फायदा था। इससे रश्मि को सामने नहीं आना पड़ता, लेकिन नरेंद्र वर्मा का काम फिर भी बन जाता और तुम पर कांजीलाल की हत्या करने का इल्जाम इसलिए नहीं लग पाता क्योंकि तब हत्या के समय तुम्हारी मौजूदगी विशालगढ़ से बहुत दूर इकबालपुर में सिद्ध हो चुकी होती। महंत ने अपनी ये स्कीम रश्मि को बताई और अपनी सेवाओं के बदले में उसने उसका नेकलेस हासिल किया। वैसे महंत उसकी ये सेवा मुफ्त में भी कर सकता था, क्योंकि वास्तव में वो सेवा रश्मि की नहीं, तुम्हारी और विलास गुप्ता की थी। लेकिन उसने ऐसा इसलिए नहीं किया कि कहीं रश्मि को शक ना हो जाए कि महंत जो कुछ कर रहा था उसके लिए नहीं बल्कि अपने किसी स्वार्थ के लिए कर रहा था।
उसके सामने प्रमुख बात न नरेंद्र वर्मा का हित था और न रश्मि की अंतरात्मा की पुकार। उसके सामने प्रमुख बात थी कांजीलाल के कत्ल के इल्जाम से तुम्हारी रक्षा और ये कि विलास गुप्ता के कैसीनो के धंधे पर किसी प्रकार की आंच न आए। इसलिए उसने खुद नरेंद्र वर्मा से संपर्क स्थापित किया था और उसके वकील के तौर पर अपने आप को उस पर थोपा था, वरना नरेंद्र वर्मा महंत जैसे महंगे वकील का ना तो ख्याल कर सकता था और ना उसकी फीस भरना अफोर्ड कर सकता था। इसीलिए महंत ने रश्मि के सामने अपनी फीस के स्थान पर उसका नेकलेस कबूल करने का ड्रामा किया। कहो कि मैं गलत कह रहा हूं। किरण खामोश रही। उसके चेहरे पर परेशानी के भाव और गहरे हो गए। अब तुम बताओ, सुनील फिर बोला, तुमने सेंट्रल पार्क में कुसुम नांगिया की हत्या क्यों की? मैंने कुसुम नांगिया की हत्या नहीं की, वो एकदम हड़बड़ाकर बोली। वो तो हाँ हाँ बोलो। कुछ नहीं। देखो, इस वक्त तुम गिरफ्तार हो और अपने हिमायतियों से बहुत दूर हो। इस वक्त तुम्हारे हिमायत के लिए ना तो विलास गुप्ता आ सकता है और ना ही बैरिस्टर महंत। अगर तुम निर्दोष हो तो तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम सब कुछ सच सच बता दो। इंस्पेक्टर प्रभु दयाल बहुत भला मानस और नरम दिल आदमी है। मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूँ, वो तुम्हारे साथ किसी तरह की ज्यादती नहीं होने देगा। अगर तुम बेकसूर हो तो वो तुम्हें वादा माफ गवाह बनाकर बरी करवा देगा। बोलो, क्या कहती हो? तभी प्रभु दयाल वहां वापस लौट गया। मैंने विश्वनगर पुलिस को फोन कर दिया है, वो बोला। अच्छा किया, सुनील बोला। अब ये लड़की क्या कहती है? अभी कुछ नहीं कहती, लेकिन कहने लगेगी। मैंने इसे कहा है कि अगर ये बेगुनाह है तो इसका बाल भी बांका नहीं होगा और अपराधियों से इसके गठजोड़ से तुम इसे वादा माफ गवाह बनाकर बरी करा दोगे। एकदम ठीक कहा तुमने, लेकिन इसके लिए इसे जरा फुर्ती दिखानी होगी, क्योंकि गिरफ्तार हो जाने के बाद विलास गुप्ता भी वादा माफ गवाह बनने की कोशिश करेगा। वो सारे इल्जाम इस पर थोप कर इसे फंसवा देगा और खुद साफ बच जाएगा। इसे फांसी नहीं तो उम्र कैद जरूर हो जाएगी। और एकाएक किरण जोर जोर से रोने लगी। क्या हुआ? प्रभुदयाल नकली हैरानी जाहिर करता हुआ बोला। मैं बेकसूर हूं, वो रोती हुई बोली, मैंने कुछ नहीं किया है।
क्या तुमने कांजीलाल देसाई का कत्ल नहीं किया था? सुनील ने पूछा। नहीं, मुझे तो बाद में पता लगा था कि उसकी ड्रिंक में कोई ऐसी चीज डाली गई थी जो दिल की धड़कन रोक सकती थी। लेकिन ड्रिंक सर्व तुमने की थी ना? हाँ, लेकिन होस्टेस के तौर पर वो तो मेरा काम था। ड्रिंक में वो जानलेवा चीज तो विलास गुप्ता ने डाली थी। बाद में जब कांजीलाल मर गया और कुसुम नांगिया उसकी मौत की तफ्तीश करने पहुंच गई तो विलास गुप्ता अपना अपराध मेरे सिर थोपने लगा। वो कहने लगा कि वो जानलेवा चीज मैंने कांजीलाल को पिलाई थी और इसलिए उसके कत्ल के इल्जाम में पकड़ी मैं जाऊंगी। फिर उसी ने मुझे बताया कि बैरिस्टर महंत उसका दोस्त था और इस मुसीबत से वही मुझे निकाल सकता था। उसने महंत को सारी स्थिति की सूचना भिजवाई और उससे पूछा कि इस सिलसिले में वो क्या कर सकता था। उत्तर में महंत ने मुझे एक टेलीग्राम भेजी और मुझे फौरन राजनगर पहुंचकर उससे संपर्क स्थापित करने के लिए कहा। मैं राजनगर पहुंची और महंत के निर्देशानुसार इंपीरियल में ठहरी, जहां से महंत के घर फोन करके मैंने उसके लिए अपने आगमन की सूचना छोड़ दी। महंत ने मुझे फोन किया और कहा कि उसने ऐसा इंतजाम किया था जिससे ये सिद्ध हो सके कि जिस वक्त कांजीलाल की हत्या हुई थी उस रात मैं उससे सैकड़ों मील दूर इकबालपुर में थी। उसी संदर्भ में उसने मुझे कहा कि मैं रश्मि को फोन करूं और एक निश्चित समय पर सेंट्रल पार्क में उससे मिलूं। क्या तुम मिली थी? प्रभुदयाल ने पूछा। हाँ, लेकिन वही मुझे कुसुम नांगिया की लाश भी मिली। उसका कत्ल तुमने नहीं किया था? नहीं, लेकिन लाश की हालत बता रही थी कि मेरे वहां पहुंचने से कुछ ही क्षण पहले उसका कत्ल हुआ था। तो फिर कत्ल किसने किया था? कत्ल निश्चय ही विलास गुप्ता ने किया था, उसके सिवाय और कोई कातिल हो ही नहीं सकता था। कुसुम नांगिया उसके और उसके कैसीनो के अस्तित्व के लिए खतरा थी। लेकिन विलास गुप्ता को यह कैसे मालूम था कि कुसुम नांगिया कहाँ थी? ये क्या मुश्किल काम था, वो मेरे पीछे लगी हुई थी, इसलिए ये बात साफ थी कि जहां मैं होती वहीं कुसुम नांगिया होती। तुमने पार्क में विलास गुप्ता को देखा था क्या? नहीं, लेकिन राजनगर में तो वो था। उसी ने तो मुझे वो पहले से ही टाइप की हुई टेलीग्राम भूला भाई देसाई के नाम बुक कराने के लिए यहां भेजा था।
प्रभु, सुनील बोला, ये ठीक कहती है। अगर विश्वनगर में कुसुम नांगिया के टाइपराइटर में लगी रिपोर्ट विलास गुप्ता ने टाइप की थी तो कुसुम नांगिया का कत्ल भी निश्चय ही उसी ने किया था और कत्ल से पहले ही उस टेलीग्राम की इबारत का उसके पास तैयार होना ये साबित करता है कि वो राजनगर आया ही कुसुम नांगिया के कत्ल के इरादे से था। बाद में कत्ल के बाद उसी ने उसका पर्स उठाया था और उसमें मौजूद चाबियों की सहायता से विश्वनगर में उसके अपार्टमेंट का ताला खोला था और वो भ्रामक रिपोर्ट टाइप करके टाइपराइटर में छोड़ी थी, जो कैसीनो के जुए के धंधे को कैसी भी गड़बड़ और बेईमानी से परे बताती थी और जो कांचीलाल के कत्ल के मामले में इस लड़की की बेगुनाही की ओर स्पष्ट संकेत करती थी। सुनील एक क्षण ठिठका और फिर बोला, प्रभु, टाइपराइटर में लगी रिपोर्ट के बारे में एक दिलचस्प बात यह भी है कि कहने को वो रिपोर्ट अधूरी थी और इसलिए टाइपराइटर में लगी हुई थी, लेकिन जो कुछ उसमें लिखा था उसके लिहाज से वो रिपोर्ट मुकम्मल थी। उसमें से कहने लायक कोई बात छूटी तो थी ही नहीं। ये बात भी अपने आप में एक सबूत है कि वो रिपोर्ट वहां प्लांट की गई थी। इस बोगस टेलीग्राम की तरह ही उस रिपोर्ट से भी कुसुम नांगिया का कोई वास्ता नहीं था। इन दोनों हरकतों से वास्ता उन्हीं लोगों का हो सकता था जिनको उनसे फायदा था, और वो लोग हैं विलास गुप्ता और किरण भार्गव। प्रभुदयाल ने गंभीरता से सहमति में सिर हिलाया। हत्या की रात को जब इंपीरियल में मेरी बैरिस्टर महंत से मुलाकात हुई थी और मैंने उसे पार्क में मिली लाश के बारे में बताया था, तो उसने ये बात मुझसे खास तौर से पूछी थी कि क्या घटना स्थल पर हथप्राण का पर्स मिला था। इससे जाहिर होता है कि बाद में पर्स में मौजूद चाबियों की सहायता से हथप्राण का अपार्टमेंट खोलकर वहां टाइपराइटर में वो रिपोर्ट प्लांट करने का आइडिया या तो था ही बैरिस्टर महंत का और या फिर उसे इस प्रोग्राम की खबर थी। इस लिहाज से महंत को यह भी जरूर मालूम रहा होगा कि विलास गुप्ता कुसुम नांगिया की हत्या करने वाला था। इस बार नहीं छोड़ूंगा मैं इस वकील के बच्चे को, प्रभुदयाल दांत पीस कर बोला। उसके खिलाफ कुछ साबित करना बहुत कठिन होगा प्रभु। देखा जाएगा। प्रभुदयाल एक क्षण ठिठका और फिर बोला, वो चाकू जिससे कुसुम नांगिया की हत्या हुई थी रुक्मणी देवी की कोठी की झाड़ियों में कैसे पहुंच गया? उसे जरूर वहां बाद में विलास गुप्ता फेंक कर आया होगा, सुनील बोला। अगले दिन तक उसे ये मालूम हो गया होगा कि पुलिस हत्या का संदेह कीर्ति पर कर रही थी। उसने सोचा होगा कि चाकू की वहां बरामदी कीर्ति के खिलाफ केस को और मजबूत कर देगी।
यानी कि हत्या के अगले दिन तक भी विलास गुप्ता राजनगर में था। जाहिर है, जौहरी ने उसे विश्वनगर में कुसुम नांगिया के फ्लैट के चक्कर काटते देखा था। उससे जाहिर होता है कि वो यहां से सीधा विश्वनगर ही गया था। वो कुसुम नांगिया के टाइपराइटर में वो रिपोर्ट प्लांट करके वहां से खिसक क्यों नहीं गया? वो वहीं क्यों मंडराता रहा? क्योंकि कुसुम नांगिया का पर्स वो उठा लाया था, इसलिए लाश की शिनाख्त नहीं हो सकी थी। उसके असाधारण प्रकार के जूतों की वजह से लाश की शिनाख्त जल्दी हो गई, वरना इस काम में कई दिन लग सकते थे। विलास गुप्ता चाहता था कि पुलिस का ध्यान जल्दी कुसुम नांगिया की ओर आकर्षित हो और केस खत्म हो, इसलिए वो किसी की निगाह में आने की खातिर जानबूझकर वहां चक्कर काटता रहा। यही बात आखिर उसकी बेगुनाही का भी सबूत थी। आखिर वो कुसुम नांगिया के बुलावे पर अपने केस की रिपोर्ट हासिल करने वहां आया था और कुसुम नांगिया से मुलाकात ना हो पाने की वजह से व्याकुल हो रहा था, जबकि वास्तव में ऐसा कोई केस था ही नहीं। करेक्ट, ये उसके लिए फायदे की बात थी कि कुसुम नांगिया अपने क्लाइंटों का कोई रिकॉर्ड नहीं रखती थी, इसलिए उसने बड़े इत्मीनान से कह दिया कि वो भी कुसुम नांगिया का क्लाइंट था और ये स्थापित कर दिया कि कुसुम नांगिया बीच में उसकी रिपोर्ट टाइप करने राजनगर आई थी और अपने किसी अन्य और क्लाइंट के साथ बड़ी हड़बड़ी में वहां से चली गई थी। इतनी हड़बड़ी में कि उसे रिपोर्ट पूरी करके उस पर साइन करने का अवसर ही नहीं मिला था। वास्तव में ना ऐसा कोई क्लाइंट था और ना वो बीच में वापस लौटी थी। वास्तव में वो सब एक आडंबर था जो रिपोर्ट अधूरी और हस्ताक्षर रहित होने को न्यायोचित ठहराने के लिए फैलाया गया था। कुसुम नांगिया के पास केवल भोला भाई देसाई का ही केस था और कोई केस नहीं था उसके पास। प्रभुदयाल एक क्षण खामोश रहा और फिर किरण भार्गव से बोला, मैं तुम्हें राजनगर ले चल रहा हूं, वहां मुझे तुम्हारा बयान रिकॉर्ड करना होगा। अब तक ये समझ तुम्हें अच्छी तरह आ गई होगी कि तुम्हारी जान बख्शिश सिर्फ सरकारी गवाह बनकर ही हो सकती है। बोलो, क्या कहती हो? जैसा आप कहें, वो धीरे से बोली। गुड, प्रभुदयाल बोला। जीप फिर राजनगर की ओर उड़ चली। विलास गुप्ता विश्वनगर में गिरफ्तार हो गया। शुरू में उसने बहुत हील हुज्जत की, लेकिन बाद में उसने अपना अपराध स्वीकार कर लिया। किरण भार्गव के उसके खिलाफ बयान की मौजूदगी में उसका इनकार करते रहना संभव भी नहीं था। ऊपर से बैरिस्टर महंत ने उसकी गिरफ्तारी के बाद से ही उससे यूं करनी कतराई कि जैसे वो उसे चोट की बीमारी हो।
करीमाबाद से भेजी गई टेलीग्राम तफ्तीश पर मालूम हुआ कि विलास गुप्ता के कैसीनो के ऑफिस में मौजूद टाइपराइटर पर टाइप की गई थी। विलास गुप्ता को फांसी की सजा हुई। किरण भार्गव वादा माफ गवाह बनकर बरी हो गई। नरेंद्र वर्मा बरी कर दिया गया। महेश तलवार पर हिट एंड रन का केस चला, जिसमें उसे तीन साल की सजा हुई। उस सिलसिले में रश्मि का नाम सामने आए बिना नहीं रह सका, जिस पर कि रुक्मणी देवी बहुत भुन भुनाई। कीर्ति के पिता जब राजनगर वापस लौटे और उन्हें सारी बात की खबर लगी तो वो अपनी भाभी पर बहुत खफा हुए। उन्होंने इस बात को बड़ी अफसोसनाक घटना बताया कि उनकी बेटी खामखा पुलिस द्वारा हिरासत में ले ली गई और रुक्मणी देवी ने उंगली तब हिलाना जरूरी नहीं समझा। जिस रोज वो राजनगर पहुंचे, उसी रोज वे अपनी बेटी सहित रुक्मणी देवी की कोठी से कूच कर गए। उन्होंने अपनी बेटी के साथ ब्लास के ऑफिस में आकर तहे दिल से सुनील का शुक्रिया अदा किया। सारे सिलसिले में सुनील को एक ही बात का अफसोस रहा कि बैरिस्टर महंत का पुलंदा नहीं बन सका। वो इस बात से साफ मुकर गया कि उसे कुसुम नांगिया के कत्ल की कोई वाकफियत थी या वो किरण भार्गव को झूठी गवाही के रूप में तैयार कर रहा था। यहाँ उसकी ये होशियारी बहुत काम आई थी कि जब उसने किरण भार्गव को झूठी गवाही की बाबत रश्मि से बात करने को कहा था, वो तब भी वहां मौजूद नहीं था। लेकिन जब पहली बार जमानत के बाद तारकपुर में नरेंद्र वर्मा, किरण भार्गव और रश्मि की इस बाबत कॉन्फ्रेंस हुई थी, तब वो भी कॉन्फ्रेंस में शामिल नहीं था। उस पर परजूरी का केस नहीं बन सका। रश्मि का नेकलेस पुलिस ने उसे वापस सौंप दिया और उसको वार्निंग देकर उसके लिखवाई चोरी की झूठी रिपोर्ट उन्होंने खारिज कर दी। किरण भार्गव का सफेद पर्स जो कीर्ति की कार में रह गया था, उसके माल समेत उसे वापस मिल गया। जो नकली नेकलेस सुनील ने रश्मि से सच कुबलवाने की खातिर बनवाया था, वो सुनील सधन्यवाद मुकुंद जालान को वापस कराया।
दोस्तों, इसी के साथ ये कहानी यहीं कंप्लीट होती है। आपको कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, एक कंप्लीट Audiobook बनाने में बहुत मेहनत लगती है। ऐसे में आपका वीडियो पर एक लाइक और कमेंट बहुत मैटर करता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहें, मुस्कुराते रहें, अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें। Thank you for watching.